हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Vidhikari में। दोस्तों यह वीडियो जो है Jurisprudence के हिसाब लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण वीडियो है। इसमें हम लगभग साढ़े तीन सौ प्रश्नों को हल करेंगे। सभी प्रश्नों को उनकी प्रॉपर व्याख्या के साथ हल करेंगे और कोशिश ये रहेगी कि इसमें न के बराबर कोई त्रुटि हो, ताकि आपको किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन न रहे। और Jurisprudence को लेके जितनी भी कन्फ्यूजन है आपके दिमाग में या रहती हैं अमूमन, तो हम कोशिश करेंगे कि इससे वो सारी ख़त्म हो जाए और आप आसानी से अपने प्रश्नों को हल करके आएँ। तो यह एक master video है, इसमें लगभग सभी प्रश्नों को जो बनाए जा सकते हैं, लगभग जितने भी टॉपिक हैं जहां से प्रश्न बनाए जा सकते हैं वहां सारे प्रश्नों को हमने हल किया है। और पूरी उम्मीद है कि यह जो वीडियो है अकेले आपकी तैयारी के लिए बहुत पर्याप्त होगा। Jurisprudence के सब्जेक्ट के लिए आपको और इधर उधर भटकने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो आप हमारे चैनल Vidhikari को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो हम देखते हैं प्रश्न को। तो पहला है, विधि शास्त्र दैवीय और मानवीय विधियों का ज्ञान सही और गलत का विज्ञान है। तो यह कथन किसका है, किस विधिशास्त्री ने यह कथन किया था? तो ऐसा कथन है अल्पियन का। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि विधिशास्त्र विधि का नेत्र है? तो विधिशास्त्र विधि का नेत्र है, यह जो कथन है यह लास्की का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन विधिशास्त्र को नियमों की एक व्यवस्था के रूप में देखते हैं? अर्थात उनका कहना है कि जो विधिशास्त्र है वह नियमों की एक व्यवस्था है। तो यह जो कथन है हार्ट महोदय का है। नेक्स्ट, विधि दर्शन में कैटेगरी कैटेगोरिकल इंपरेटिव अर्थात सुनिश्चित आदेश का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो यह सिद्धांत जो है बहुत बार पूछा गया है, कैटेगोरिकल इंपरेटिव। तो यह सिद्धांत इनका कांट का है, इमैनुअल कांट का है। नेक्स्ट, किसने विधिशास्त्र को अधिवक्ताओं की बहिर्मुखता कहा है? तो यह कथन जो है जूलियस स्टोन का है, इन्होंने। नेक्स्ट, किसने विधिशास्त्र को अधिवक्ताओं की बहिर्मुखता कहा है? तो यह जो कथन है यह जूलियस स्टोन के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट, वकीलों का कार्य शब्दों से है और ये अर्थात ये जो विधिशास्त्र है उनकी कला के लिए कच्चे माल हैं। तो यह कथन भी जूलियस स्टोन का ही है, जिन्होंने कहा है कि विधिशास्त्र अधिवक्ताओं की बहिर्मुखता है। तो यह जो है अधिवक्ताओं के संबंध में जो विधिशास्त्र को कोरिलेट करते हैं ये जूलियस स्टोन है। तो आप इस आधार पे भी अगर दिमाग में ये बातें फिट कर सकते हैं। नेक्स्ट है, सामाजिक संविदा के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो सामाजिक संविदा का जो सिद्धांत है Jurisprudence में, उसका प्रतिपादन किया था ह्यूगो ग्रोसस ने, अर्थात ग्रोसियस ने।
और ह्यूगो ग्रोसस जो है यह अंतर्राष्ट्रीय विधि के जन्मदाता भी हैं। ये हॉलैंड के निवासी थे। इन्होंने इस सिद्धांत का प्रतिपादन तब किया था जब राज्य के बीच अर्थात सम्राट के बीच और जनता के बीच विरोध अत्यधिक बढ़ गया था। उस विरोध को शांत करने के लिए सामाजिक संविदा का जो है प्रतिपादन ह्यूगो ग्रोसस ने किया और इसके माध्यम से यह व्यवस्था की गई कि जो समाज है, समाज के लोग हैं, उन्होंने एक समझौता किया कि हम अर्थात हम जो जनता है राजा को अपनी शक्तियां प्रदान करते हैं कि आप हमारे ऊपर समझौता, आप हमारे ऊपर शासन कीजिए। तो इसे ही सामाजिक समझौता का सिद्धांत कहा जाता है, जिसके प्रतिपादक ह्यूगो ग्रोसस हैं और ह्यूगो ग्रोसस ही अंतर्राष्ट्रीय विधि के भी जनक माने जाते हैं। तो इसको भी ध्यान में रखना आवश्यक है। नेक्स्ट, राजनीतिक समाज का आधार सामाजिक संविदा है, यह कथन किसका है? तो यह कथन भी ह्यूगो ग्रोसस का ही है। यह ग्रोसेस है, ग्रोसियस, इसमें मिसप्रिंट हो गया है, तो यह कथन इन्हीं का है। नेक्स्ट है, नैसर्गिक विधि का विचार सबसे पहले प्रकट हुआ था। तो नैसर्गिक विधि का जो विचार है यह सर्वप्रथम यूनानी या ग्रीक विचारधारा में प्रकट हुआ था। नेक्स्ट, नैसर्गिक विधि की आधारशिला किसके द्वारा रखी गई थी? तो नैसर्गिक विधि की आधारशिला यूनानी दार्शनिक हेराक्लिटस के द्वारा रखी गई थी और इन्होंने प्रकृति के तीन लक्षण बताए थे कि जो प्रकृति जो प्रकृति है उसके तीन लक्षण हैं। तो उसमें से पहला है सांसारिक नियत, सांसारिक नियति या जिसे डेस्टिनी कहा जाता है, और दूसरा था इनकी व्यवस्था या आर्डर, और तीसरा जो इन्होंने लक्षण बताया था वो था विवेक। तो यह तीन इन्होंने लक्षण बताए थे जिससे यह पता चलता है कि प्रकृति क्या है, उसको समझने के लिए, अर्थात जो प्राकृतिक विधि है वह क्या है, तो उससे समझने के लिए इन्होंने तीन लक्षण बताए थे कि ये जो तीन लक्षण अगर पाए जाते हैं तो यह माना जाएगा कि वह प्राकृतिक विधि है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत नैसर्गिक विधि की विचारधारा से संबंधित नहीं है? तो इसमें से जो है सम्यक प्रक्रिया का सिद्धांत, यह जो है नेचुरल लॉ से संबंधित है, और पक्षपात का सिद्धांत ये भी नेचुरल लॉ से संबंधित है, अर्थात पक्षपात नहीं होना चाहिए, तो कोई विधि ऐसी हो तो उसमें पक्षपात नहीं होना चाहिए, तो उसे नेचुरल लॉ कहा जाएगा। युक्तियुक्त होना चाहिए कोई भी विधि, लेकिन इसमें प्रतिस्थापित प्रतिभूति का सिद्धांत यह जो है नेचुरल लॉ का कोई लक्षण नहीं है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन विधिशास्त्री नैसर्गिक विधि से संबंधित नहीं है? तो इसमें से ये पूछा है कि कौन नैसर्गिक विधि से संबंधित नहीं है। तो रूसो हैं, एक्विनास हैं, स्टोइक हैं, लेकिन इसमें केल्सन जो है यह नेचुरल लॉ से संबंधित नहीं है, बल्कि यह जो है विश्लेषणात्मक विचारधारा से संबंधित है, विश्लेषणात्मक विचारधारा। और केल्सन की एक बहुत प्रसिद्ध थ्योरी है विशुद्ध सिद्धांत, विधि का विशुद्ध सिद्धांत, अर्थात प्योर लॉ थ्योरी जो है इनकी भी बहुत फेमस है, बहुत बार ये पूछी भी जाती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा विधिशास्त्र विधिशास्त्री नैसर्गिक विधि विचारधारा का विरोधी था? तो इसमें से नैसर्गिक जो विधि की विचारधारा है इसके प्रबल विरोधी थे जेरेमी बेंथम। बाकी ये कांट जो हैं और स्टेमलर और जॉन रॉल्स यह जो है नैसर्गिक विधि के समर्थक थे, लेकिन इमैनुअल ये जेरेमी बेंथम जो है यह नेचुरल लॉ के विरोधी थे और उपयोगितावाद का सिद्धांत ये मानते थे, जिसमें ये जिसका नियम है कि अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। नेक्स्ट, प्राकृतिक विधि के संबंध में यूनानी दर्शन का जन्मदाता कौन है? तो प्राकृतिक विधि के संबंध में यूनानी दर्शन के जन्मदाता सुकरात थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित विधिशास्त्रियों में से कौन प्राकृतिक विधि विचारधारा के प्राचीन सिद्धांत से संबंधित हैं? तो यह जो है सुकरात हैं। नेक्स्ट है, नैसर्गिक विधि का धार्मिक चरित्र किसके द्वारा दिया गया था? तो नैसर्गिक विधि का जो धार्मिक चरित्र जो है यह संत ऑगस्टाइन के द्वारा दिया गया था। और संत ऑगस्टाइन के अनुसार जो नेचुरल लॉ है या नैसर्गिक विधि है तो यह जो है मनुष्यों पर लागू किया जाने वाला एक ईश्वरीय आदेश है, अर्थात यह कोई जो नैसर्गिक विधि है वह ईश्वर का एक आदेश है जिसे मनुष्यों के ऊपर लागू किया जाता है। तो ऐसा मानना था संत ऑगस्टाइन का। नेक्स्ट, अंधकार युग में नैसर्गिक विधि को एक नया विवेचन दिया गया। तो किसके द्वारा यह नया विवेचन दिया गया? तो इसमें जो है यह संत ऑगस्टाइन के द्वारा दिया गया था। तो माना यह जाता है कि जो अंधकार युग था अर्थात जिसे डार्क एज कहते हैं, उसमें संत ऑगस्टाइन, एम्ब्रोस तथा ग्रेगोरी जैसे ईसाई पादरी थे। तो इन्होंने नैसर्गिक विधि को एक नया निर्वचन किया या नया उसका विवेचना किया। और इसके बाद इन्होंने यह बताया या इनका यह मानना था कि ईश्वर जो है उसकी जो विधि बनाई जाती है और उसके ऊपर इंसान के ऊपर उसे लागू किया जाता है। तो ये ये जो है नैसर्गिक विधि या प्राकृतिक विधि को मानने वाले थे। नेक्स्ट, प्राकृतिक विधि मनुष्य की प्रकृति तथा समाज में रहने की उसकी आंतरिक आवश्यकता पर आधारित है। तो ऐसा जो कथन है वह किसके द्वारा किया गया था? तो यह कथन ह्यूगो ग्रोसस के द्वारा किया गया था, जो कि सामाजिक संविदा जो सिद्धांत है उसके प्रतिपादक थे और अंतर्राष्ट्रीय विधि के जनक हैं।
नेक्स्ट, उन्नीसवीं शताब्दी में प्राकृतिक विधि के उद्धार के का जो श्रेय है वह किसे दिया जाता है? तो उन्नीसवीं शताब्दी में प्राकृतिक विधि के उद्धार का जो श्रेय है यह स्टेमलर को दिया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक विधि नहीं है? तो इसमें जो सजीव विधि है यह प्राकृतिक विधि नहीं है, और दैवी विधि जिसे डिवाइन लॉ कहा जाता है, सार्वलौकिक विधि और नैतिक विधि, तो यह सब प्राकृतिक विधियां हैं और प्राकृतिक विधियों को ही डिवाइन लॉ अर्थात दैवी विधि कहा जाता है। नेक्स्ट, टेकिंग राइट्स सीरियसली पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके जो लेखक हैं वह हैं ड्वार्किन। तो इसमें गलत ड्यार्किन लिखा गया है, जबकि यह ड्वार्किन है इस पुस्तक के लेखक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन नैसर्गिक विधि का आलोचक रहा है? अर्थात जो नेचुरल लॉ है उसका आलोचना किसने किया या उसके आलोचक कौन माने जाते हैं? तो इसमें जो है इस है वो बेंथम को माना जाता है। जो जेरेमी बेंथम थे यह उपयोगितावादी या विचारधारक थे और यह विश्लेषणात्मक विचारधारा के विधिशास्त्री हैं। तो इनका जो मानना था कि यह नैसर्गिक विधि जो है कोई विधि नहीं है, बल्कि उपयोगितावादी विधि को जो है इनका समर्थन था। और इसका तात्पर्य है कि कोई विधि या कोई सुख जो है उतना तभी माना जाएगा जबकि उससे अधिकतम लोगों का कल्याण हो सके। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वाद में यह निर्धारित किया गया कि नैसर्गिक न्याय के नियमों का उद्देश्य न्याय को सुनिश्चित करना या उसे नकारात्मक रूप में प्रस्तुत करते हुए न्याय की हत्या को रोकना है? तो यह जो निर्णय था यह एक एक क्रैपक बनाम भारत संघ के केस में दिया गया था। और इस केस का जो निर्णय था उसके अनुसार जो है नैसर्गिक न्याय का जो नियम है, नेचुरल जस्टिस का जो रूल है, उसके नियमों का उद्देश्य है कि न्याय को सुनिश्चित करना अर्थात न्याय प्रदान करना या नकारात्मक रूप से उसे प्रस्तुत करते हुए न्याय की हत्या को रोकना। तो यही जो है नैसर्गिक न्याय का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट, विधिशास्त्र की शाखाओं में से किसमें स्टोइक दर्शन ने अपनी अभिव्यक्ति पाई है? तो इसका तात्पर्य यह है कि किस विचारधारा में स्टोइक दर्शन जो है समाहित है। तो यह विचारधारा है नैसर्गिक विधि ला विधि शाखा अर्थात नेचुरल जो लॉ स्कूल है उसमें जो है स्टोइक दर्शन ने अपनी अभिव्यक्ति शामिल है, अर्थात ये विचारधारा इससे मेल खाती है। नेक्स्ट है, व्यक्ति को राज्य की विधि माननी चाहिए। यदि उसे किसी राज्य की विधि अच्छी नहीं लगती है तो उसे अन्य राज्य में चला जाना चाहिए। तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है वह सुकरात का है।
और सुकरात ने कहा था कि राज्य की विधि तथा व्यक्ति के संबंध का विवेचना उन्होंने इस प्रकार से करते हुए कहा कि व्यक्ति को राज्य की विधि माननी ही चाहिए और उसे अगर राज्य की विधि अच्छी नहीं लगती है तो उसे उस राज्य को छोड़कर कहीं और चला जाना चाहिए। और जो नेक्स्ट, मानवाधिकारों की संकल्पना को निम्न में से किस शाखा ने जन्म दिया है? तो मानवाधिकारों की जो शाखा का जन्म हुआ है यह नैसर्गिक लॉ के तहत हुआ है, अर्थात जो प्राकृतिक विधि विचारधारा है इसी विचारधारा से जो है यह मानवाधिकारों का जन्म हुआ है। नेक्स्ट, परवर्ती अंतर्वस्तु की नैसर्गिक विधि का प्रवर्तक कौन था? तो परवर्ती अंतर्वस्तु की नैसर्गिक विधि के जो प्रवर्तक थे वह स्टेमलर थे। स्टेमलर को इसका प्रवर्तक माना जाता है। और स्टेमलर के अनुसार कोई भी आदर्श नहीं होता है, अर्थात कोई भी चीज़ एब्सोल्यूट नहीं होती है और वह समय और परिस्थितियों के अनुसार बदलती रहती है। तो इसी कारण जो है स्टेमलर को परवर्ती अंतर्वस्तु की नैसर्गिक विधि का प्रवर्तक माना जाता है। तो इसका ही यही तात्पर्य है कि कोई भी चीज़ जो है वह सदा ही नहीं रहती, वह समय और परिस्थितियों के अनुसार बदलती रहती है। नेक्स्ट, स्टेमलर ने विधि को दो भागों में विभाजित किया था। तो ये दो भाग कौन से थे, अर्थात ये दो प्रकार की विधियां कौन सी थी? तो इन्होंने जो है दो प्रकार की जो विधियों का विभाजन किया था, तो इसके अनुसार विधि जो है विधि के विचार और विधि की संकल्पना, यह दो प्रकार की विधियां ये होती हैं। तो इसके अनुसार विधि का विचार और विधि की संकल्पना जो है उन्होंने अपनी एक पुस्तक इनकी थी थ्योरी ऑफ जस्टिस में इन्होंने इसे समाहित किया था। नेक्स्ट, किसी भी समाज के अस्तित्व के लिए कुछ साझी नैतिकता आवश्यक है। तो यह कथन जो है या यह दावा किसका है? तो यह कथन हार्ट का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित विधिशास्त्री को परिवर्तनीय अंतर्वस्तु की नैसर्गिक विधि अर्थात natural law with variable content के सिद्धांत का प्रवर्तक माना जाता है। तो अभी हमने बताया कि स्टेमलर जो है इन्होंने इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और इसके अनुसार कोई भी जो चीज़ें हैं वह शाश्वत नहीं है और वह समय और बदलती रहती हैं। नेक्स्ट, न्याय सामाजिक संस्थाओं का प्रथम गुण है। तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है यह जॉन रॉल्स का है। तो जॉन रॉल्स ने यह कहा था कि न्याय जो है सामाजिक संस्थाओं का पहला गुण है। नेक्स्ट, सभी प्रमाणवादी विधि एक न्यायोचित विधि के प्राप्त करने का प्रयास हैं और न्याय सामाजिक जीवन ढांचे के भीतर इच्छाओं और प्रयोजनों का समन्वय है। इच्छाओं और प्रयोजनों का समन्वय काल तथा स्थान के साथ परिवर्तनशील है। यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है वह रूसो का है।
नेक्स्ट, किसने प्रमाणवाद की आधुनिक अर्थ में नींव रखी है? तो प्रमाणवाद की आधुनिक अर्थ में नींव रखने वाले जो विधिशास्त्री हैं वे थे बेंथम। और इस बेंथम के अनुसार विधि और नैतिकता में भिन्नताएं विद्यमान होती हैं और विधि का आधार तर्क, साक्ष्य और परीक्षण होते हैं और इसके विपरीत आदर्श में जो है नैतिकता के नियम होते हैं। तो इसलिए उन्होंने प्रमाणवाद की आधुनिक अर्थ में नींव रखी है और हमेशा इन्होंने विधि को नैतिकता से अलग माना है। नेक्स्ट, जब तक विश्व में अन्याय महसूस होगा नैसर्गिक विधि की खोज जारी रहेगी। तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है वह लॉर्ड लॉयड और ऑफ हैम्पस्टीज का है। नेक्स्ट, निम्न में से किसको उपयोगितावाद का प्रतिपादक माना जाता है? तो उप उपयोगितावाद का जो प्रतिपादक है वह जेरेमी बेंथम को माना जाता है। और बेंथम के बारे में हमने बताया कि इनका जो इस सिद्धांत का तात्पर्य है कि अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, और ये बेंथम जो है यह विश्लेषणात्मक विश्लेषणात्मक विचारधारा के प्रवर्त जो है विधिशास्त्री हैं। और उपयोगितावाद का जो तात्पर्य है वह है अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। तो और सुख के आधार पे ही कोई विधि अच्छी है कि खराब है तो उसका निर्धारण ये सुख के आधार पर करते हैं कि उस विधि के द्वारा कितने अधिक लोगों का भला हो पाता है, सुख उनको प्राप्त हो सकता है। Next, the limits of jurisprudence defined नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? The limits of jurisprudence defined पुस्तक के लेखक जो है यह जेरेमी बेंथम हैं। और इसी से मिलता जुला एक नाम और है, उसका नाम है the province the province of jurisprudence determined. तो the province of jurisprudence determined जो है यह पुस्तक है ऑस्टिन की। तो आप इस जो लास्ट वाला अक्षर है इससे आप जो है इसको याद रख सकते हैं। जो डिफाइन है तो वो बेंथम के द्वारा किया गया है और डिटरमाइंड जो है यह ऑस्टिन के द्वारा किया गया है। तो डिटरमाइंड और डिफाइंड, तो ये दो सेम थोड़ा सा मिलते जुलते नाम हैं, तो आप इन्हें इस तरह से याद रख सकते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। नेक्स्ट है, विधिशास्त्र के विषय को किसने व्याख्यात्मक विधिशास्त्र तथा निश्चयात्मक विधिशास्त्र के रूप में वर्गीकृत किया था? तो ऐसा जो वर्गीकरण है यह बेंथम के द्वारा किया गया था। बाद में व्याख्यात्मक विधिशास्त्र को भी प्राधिकार प्राधिकारिक और अप्राधिकारिक के रूप में बेंथम के द्वारा इसे विभाजित किया गया था। लेकिन यहाँ जो है व्याख्यात्मक विधिशास्त्र और निश्चयात्मक विधिशास्त्र, ये दो प्रकार के विधिशास्त्र में वर्गीकरण किया गया था बेंथम के द्वारा।
नेक्स्ट, व्यक्तिवादी उपयोगितावाद का सिद्धांत किस विधिशास्त्री के द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो व्यक्तिवादी उपयोगितावाद का सिद्धांत भी बेंथम के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। फिर से वही क्वेश्चन है कि किसके विधिक दर्शन को व्यक्तिवादी उपयोगितावादी व्यक्तिवाद या व्यक्तिवादी उपयोगितावाद कहा जाता है? तो यह थे बेंथम। मिसप्रिंट हो गया है यहाँ पे, इसको बेंथम पढ़िएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसको उपयोगितावाद के सिद्धांत अर्थात बहुजन हिताय, अधिक से अधिक लोगों का अधिक से अधिक कल्याण, तो इसी को ही जो है उपयोगितावाद कहा जाता है और इसके प्रवर्तक थे बेंथम। नेक्स्ट, किसे आंग्ल विधि का जनक कहा जाता है? तो आंग्ल विधि का जनक जो है यह ऑस्टिन को कहा जाता है और आंग्ल विधि को ही जो है विश्लेषणात्मक विधि कहा जाता है। आंग्ल विधि या विश्लेषणात्मक जो विचारधारा है इसे ही आंग्ल विधि कहा जाता है और इसे आंग्ल विधि इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो है ऑस्टिन के नाम के आधार पर उन्हें कहा जाता है आंग्ल विधि का प्रणेता। और ऑस्टिन की एक पुस्तक है जो अभी हमने बताया कि the province of jurisprudence determined, इसमें जो है इन्होंने विधि के आज्ञात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और कहा था कि विधि जो है वह एक संप्रभु का समादेश है। तो संप्रभु का तात्पर्य है जो सम्राट है, तो तो इसका जो आदेश है वही विधि है। तो इसे जो है ऑस्टिन के अनुसार विधि क्या है, संप्रभु का समादेश है। नेक्स्ट, निम्नलिखित विधिशास्त्रियों में से कौन विश्लेषणात्मक विचारधारा का मुख्य प्रवर्तक है? तो वही क्वेश्चन फिर से है, तो विश्लेषणात्मक विचारधारा का जो प्रवर्तक है वह ऑस्टिन है, जॉन ऑस्टिन। नेक्स्ट है, आधुनिक अर्थ में प्रत्यक्षवाद की नींव किसने रखी थी? तो आधुनिक अर्थ में प्रत्यक्षवाद की नींव जो है यह ऑस्टिन के द्वारा माना जाता है और ऑस्टिन जो है यह विश्लेषणात्मक विचारधारा के विधिशास्त्री हैं और ऑस्टिन का जो दर्शन है इसको वास्तविक विधि का दर्शन कहा जाता है और ये जो है विधि को संप्रभु का समादेश मानते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन विधिशास्त्र की विश्लेषणात्मक विचारधारा से संबंधित है? तो यहाँ पे ऑस्टिन दिया है तो यही है, बाकी रास्को पाउंड जो है यह समाजशास्त्री से हैं और सैविनी जो है ऐतिहासिक से हैं। नेक्स्ट, ऑस्टिन को निम्नलिखित में से किस विचारधारा का प्रवर्तक माना जाता है? तो विश्लेषणात्मक विचारधारा का माना जाता है।
नेक्स्ट, विश्लेषणात्मक प्रमाणवाद यह नहीं मानता है कि, तो इसमें से जो चार ऑप्शन है वह विश्लेषण जो विश्लेषणात्मक प्रमाणवाद है उस वह जो है किसे नहीं मानता। तो यह नहीं मानता है कि जो सुनिश्चित अंतर्निहित नैतिकता है वह विशेषता विधि का एक तात्विक लक्षण है। तो विश्लेषणात्मक विचारधारा को जब आप देखेंगे तो इसके बहुत सारे विधिशास्त्री हैं जो हमेशा यह कहते हैं कि विधि और नैतिकता का कोई संबंध नहीं है। तो अगर विश्लेषणात्मक विचारधारा से संबंधित कोई इस तरह का प्रश्न आता है और एग्जैक्ट आपको उत्तर नहीं पता है तो अगर नैतिकता के आधार पर इसे अलग कर सकते हैं। तो नैतिकता जो है यह विश्लेषणात्मक विचारधारा का आवश्यक तत्व या लक्षण नहीं है। बाकी विधि की प्रकृति जो है समादेशों की होती है, तो यह सही है क्योंकि ऑस्टिन का यह कहना है कि विधि जो है संप्रभु का समादेश है। दूसरी बात है कि विधि जो है एवं विधि जो होने चाहिए ये जो है बिल्कुल अलग होता है और इसे अलग किया जाना चाहिए। और विश्लेषणात्मक विचारधारा का मानना है कि विधि जो है वही है, होनी चाहिए नहीं है, क्योंकि होनी चाहिए यह नैतिकता का विषय है और यह जो है इसका लक्षण नहीं है। तो यहाँ पे ये है और होनी चाहिए, इसमें भी अंतर स्पष्ट करता है। और चौथा है विधि की अवधारणाओं का विश्लेषण आलोचनात्मक मूल्यांकन से भिन्न होता है। तो ये इस बात का समर्थन विश्लेषणात्मक जो विचारधारा है वह करता है। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि Vidhishashtra मानव स्थापित या निश्चयात्मक विधि का दर्शन है? तो जो ऐसा कथन है वह किसके द्वारा किया गया है? तो यह कथन भी ऑस्टिन का ही है। नेक्स्ट है, किसने Vidhishashtra को सामान्य और विशिष्ट किया था? तो Vidhishashtra को सामान्य और विशिष्ट में यह ऑस्टिन ने ही जो है इसके डिवाइड किया था। नेक्स्ट है, ऑस्टिन के अनुसार Vidhishashtra का विज्ञान किससे संबंधित है? तो यहाँ जो Vidhishashtra का विज्ञान है ऑस्टिन के अनुसार यह निश्चयात्मक विधि से संबंधित है, अर्थात विधि जो है वह निश्चित होनी चाहिए। और इसीलिए जो यह विचारधारा है विधि जो है इसका जो है अध्ययन करती है, न कि इस बात का अध्ययन करती है कि विधि कैसी होनी चाहिए। और यह जो दैवी विधि विचारधारा है और प्राकृतिक विचार विचारधारा ये जो है नेचुरल लॉ ऑफ स्कूल से संबंधित है। और नैतिकता जो है यह ऑस्टिन का जो सिद्धांत है इसके अनुसार नैतिकता को विधि से अलग किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से केवल तीसरा जो दूसरा विकल्प है निश्चयात्मक विधि, यही ऑस्टिन की विधि विचार विचारधारा का एक जो है उससे संबंधित है। नेक्स्ट है, उचित रूप से कही जाने वाली विधि एवं अनुचित रूप से कही जाने वाली विधि में किसने अंतर बताया था? तो अभी हमने इसको भी देखा है कि इसमें जो अंतर है जॉन ऑस्टिन ने बताया है, और ऑस्टिन का यह मानना है कि विधि कैसी है इस बात का अध्ययन किया जाना चाहिए, इस बात का अध्ययन नहीं किया जाना चाहिए कि विधि कैसी होनी चाहिए। तो इसीलिए यह जो है विधि और नैतिकता को अलग अलग करते हैं। नेक्स्ट, विश्लेषणात्मक, ऐतिहासिक और नैतिक विधिशास्त्र, और यह जो है विधिशास्त्र के तीन भाग हैं। तो ऐसा जो कथन है वह किसका है? तो यह कथन है सामंड का। सामंड के अनुसार जो विधिशास्त्र है उसके तीन भाग हैं, जिसमें से विश्लेषणात्मक, ऐतिहासिक और नैतिक विधिशास्त्र है।
नेक्स्ट है, विधिशास्त्र के पद के सामान्य और विशिष्ट अर्थ में प्रयोग किए जाने में किसने अंतर किया था? अर्थात विधिशास्त्र को सामान्य अर्थ और विशिष्ट अर्थ में किसने अंतर किया था? तो ऐसा जो अंतर था वह ऑस्टिन के द्वारा किया गया था और ऑस्टिन ने ही विधिशास्त्र को सामान्य और विशिष्ट में विभाजित किया था। नेक्स्ट है, विधिशास्त्र में विधि के राष्ट्रीय चरित्र को किसने स्थापित किया था? तो विधिशास्त्र में विधि के राष्ट्रीय चरित्र को स्थापित करने का जो श्रेय है यह सैविनी को जाता है और सैविनी जो है यह ऐतिहासिक विचारधारा के। नेक्स्ट, किसने अधिकार की अवधारणा को अनैतिक और समाज के हित के विरुद्ध के रूप में अस्वीकार किया है? तो इसमें से जो ड्यूगिट हैं इनका यह कहना है कि अधिकार जो है कोई चीज़ है ही नहीं है, अर्थात अधिकार का कोई अस्तित्व ही नहीं है और जो व्यक्ति का अधिकार है, जो कर्तव्य है, केवल ये कर्तव्य की बात करते हैं और इनका यह कहना है कि अधिकार नाम की कोई चीज़ है ही नहीं है और अधिकार की अवधारणा को इसीलिए इन्होंने अनैतिक माना है और समाज के हित के विरुद्ध माना है। तो यह ऐसा जो कथन है वह ड्यूगिट का है कि जो अधिकार की अवधारणा है वह अनैतिक है और समाज के हित के विरुद्ध है, इसीलिए इन्होंने इस अवधारणा को ही अस्वीकार कर दिया है, अधिकार को। नेक्स्ट है, ऑस्टिन के अनुसार अधिरचनावादी विधि का क्या अर्थ है? तो अधिरचनावादी विधि का अर्थ है कि विधि जो है जैसी है। तो हमने अभी पहले कई बार देखा है कि इनका जो कहना है कि विधि जैसी है हम उसका अध्ययन करेंगे, न कि विधि कैसी होनी चाहिए। तो इसका जो है अध्ययन ये नहीं करते हैं और ये इनके अनुसार जो अधिरचनावादी विधि है इसका अर्थ है कि विधि कैसी है। Next, province of the jurisprudence determined. तो अभी हमने बताया कि इस पुस्तक के जो लेखक हैं, अगर आप लास्ट वाला अर्थ पकड़ेंगे तो डिटरमाइंड जहाँ पे लिखा है तो उस पुस्तक के लेखक हैं जॉन ऑस्टिन। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय ने ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य के केस में यह विनिश्चय किया है कि संविधान के अनुच्छेद इक्कीस में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया अभिव्यक्ति से अभिप्रेत है, तो ऐसी प्रक्रिया जो विधि द्वारा विहित है, चाहे वह युक्तियुक्त हो या न हो। तो यह निर्णय जो है यह किस शाखा के अंतर्गत आता है? तो यह जो निर्णय है यह ऑस्टिन की अधिरचनावादी दृष्टिकोण या के या इस विचारधारा के अनुरूप है और इसके अनुसार यह कहा जाता है कि जो विधि कैसी है इस बात का अध्ययन किया जाना चाहिए, न कि विधि कैसी है होनी चाहिए। तो अर्थात यह जो विचारधारा है अधिरचनावादी, तो यह जो है विधि को नैतिकता से पृथक करती है और इसी दृष्टिकोण पर आधारित है यह निर्णय। नेक्स्ट है, ऑस्टिन के अनुसार संप्रभुता की विशेषता है। तो संप्रभुता की विशेषता क्या है और इसमें क्या आते हैं? तो इसमें जो है सकारात्मक और नकारात्मक दोनों बातें आती हैं संप्रभुता के अंतर्गत।
और इनका यह कहना है कि यह जो सकारात्मक और नकारात्मक ये लक्षण है ये दोनों ही विधि में विद्यमान होने चाहिए। सकारात्मक पहलू यह है कि उस संप्रभु के आदेश का पालन समाज का जो बहुसंख्यक वर्ग है वह आदतन करता है, लेकिन नकारात्मक जो पहलू है, नकारात्मक पहलू यह कहता है कि स्वयं जो संप्रभु है वह किसी के आदेश का पालन नहीं करता है। इसके जो संप्रभु है, ये संप्रभु है तो यह किसी के आदेश का पालन नहीं करता है, लेकिन इसके आदेशों का सभी लोग पालन करते हैं। जो पूरा जो देश वहाँ की जनसंख्या है वह इसके आदेश का पालन करता है। तो इसलिए जो संप्रभुता का जो विशेषता है वह सकारात्मक और नकारात्मक दोनों अर्थों में है। नेक्स्ट है, विधि संप्रभु का समादेश है जो कर्तव्य अधिरोपित करता है और जिसको सस्ती से बल मिलता है। तो ऐसा जो कथन है वह किसके द्वारा किया गया है? तो विधि जो है संप्रभु का समादेश है, यह इतना भी कई बार पूछा गया है कि विधि संप्रभु का समादेश है, यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है यह आस्टिन का है। इनके अनुसार, आस्टिन के अनुसार विधि संप्रभु का समादेश है और कर्तव्य अधिरोपित करता है और जिसको सस्ती से बल मिलता है। तो जो इस समादेश का फॉलो नहीं करता है या इसका पालन नहीं करता है तो उसको सस्ती दी जाती है। या जो संप्रभु का समादेश है वह समादेश बलशाली इसलिए है क्योंकि इसके पीछे सस्ती या दंड का बल है। नेक्स्ट है, विधि संप्रभु का समादेश है, ये किसका है? तो यह कथन आस्टिन का है। नेक्स्ट है, आस्टिन के अनुसार विधि के निम्नलिखित कौन कौन से गुण हैं? तो आस्टिन के अनुसार विधि के जो गुण हैं उसमें है आदेश या समादेश जिसे कहते हैं, संप्रभु है और अनुशस्ति है। अर्थात एक संप्रभु व्यक्ति है, वह समादेश देता है या आदेश देता है, अगर और इस आदेश के पीछे अनुशस्ति का या दंड का बल है, तो अगर इस आदेश को पालन नहीं किया जाता है तो वहाँ पे दंड का प्रावधान किया जाएगा, उसे दंड दिया जाएगा। नेक्स्ट, आस्टिन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन विधि का अनिवार्य तत्व नहीं है? तो विधि का जो अनिवार्य तत्व है इनके अनुसार संप्रभु होना चाहिए, संप्रभु का एक आदेश होना चाहिए और आदेश का पालन न होने पर अनुशस्ति होनी चाहिए। तो इसमें जो पूछा है कि कौन सा अनिवार्य अंग नहीं है, तो इसमें से जो आदर्श है यह उसका अनिवार्य अंग नहीं है। निम्नलिखित में से कौन विधि को नैतिकता से अलग रखता है और कहता है कि Vidhishashtra के विज्ञान का संबंध विधि की उपयोगिता के उद्देश्य से नहीं है? तो यहाँ पर जो है नैतिकता से विधि को अलग करने का जो काम था यह आस्टिन का ही है।
ऑस्टिन के ऊपर बहुत सारे प्रश्न बनाए जाते हैं और ऑस्टिन जो है बहुत महत्वपूर्ण विचारक थे, तो इनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इनसे अधिक से अधिक प्रश्न पूछे भी जाते हैं, कभी इनके संबंधों को, किताबों को लेके, कभी इनका किस उससे संबंध है विचारधारा से, तो कभी इनकी विचारधारा क्या रही है, इनके स्टेटमेंट्स कभी कभी पूछे जाते हैं। तो इस तरह के तमाम क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, तो इसको पढ़ना ज़रूरी है। खैर, हम इस वीडियो को दो तीन पार्ट में कवर करेंगे, तो जिसमें पूरा Jurisprudence आ जाएगा और बहुत जल्दी हम इसको कंप्लीट इसे पूरा करेंगे। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय विधि एक नैतिकता है, तो यह कथन किसका है? तो इसमें जो है अंतर्राष्ट्रीय विधि एक सकारात्मक नैतिकता के रूप में इसे ऑस्टिन ने कहा है और उनका यह कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय विधि कोई विधि नहीं है, क्योंकि इसका जो निर्माण है किसी संप्रभु के द्वारा नहीं होता है, अर्थात किसी एक जो सर्वोच्च शक्ति है उसके द्वारा यह इसका निर्माण नहीं किया जाता है, न ही इसका पालन कराया जाता है। इसलिए यह कोई जो है अंतर्राष्ट्रीय विधि कोई विधि नहीं है। यह क्या है? एक सकारात्मक नैतिकता है, ऐसा कथन है ऑस्टिन का। नेक्स्ट है, विधि का नैतिक आधारों से कोई संबंध नहीं है। तो हमेशा अभी हमने बहुत बहुत बार इसको जो है चर्चा किया है कि विधि जो है नैतिक से नैतिकता से बिल्कुल अलग है और इसका नैतिकता से कोई लेना देना नहीं है, ऐसा जो कथन है वह ऑस्टिन का है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय विधि नियमों का ऐसा समूह है जो संप्रभु राज्यों और ऐसी अन्य हस्तियों के मध्य लागू होते हैं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति के रूप में मान्यता प्राप्त है। और अंतर्राष्ट्रीय विधि की यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? तो अंतर्राष्ट्रीय विधि की यह जो परिभाषा है यह दी गई है स्वार्जन बर्गर बर्जर के द्वारा। इसमें यह कहा इन्होंने यह कहा है कि अंतर्राष्ट्रीय विधि नियमों का एक ऐसा समूह है जो संप्रभु राज्यों और ऐसी अन्य हस्तियों के मध्य लागू होते हैं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति के रूप में मान्यता प्राप्त है। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि ऑस्टिन विधिशास्त्र में ताड़ का वृक्ष है? तो आ, आ, जो है ऑस्टिन अंतर्राष्ट्रीय विधि में ताड़ का वृक्ष है, ऐसा जो कथन है यह है सी के एलन का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा इस सिद्धांत का प्रतिपादक है? तो कौन सा सिद्धांत है? यह कि दोनों समरूप हैं, राज्य जो है मानव व्यवहार की एक प्रणाली है, सामाजिक दबाव की एक व्यवस्था के अतिरिक्त और कुछ नहीं है। यह दबाव की व्यवस्था के अतिरिक्त और कुछ नहीं है। यह दबाव की व्यवस्था विधिक व्यवस्था से भिन्न इसलिए नहीं है क्योंकि एक समाज के भीतर दो नहीं वरन मात्र एक ही दबाव की व्यवस्था एक समय पर वैध हो सकती है। तो यह जो सिद्धांत है यह दिया गया है केल्सन के द्वारा, और केल्सन जो है यह विशुद्ध विधि के सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। और केल्सन का मानना है कि राज्य तथा विधि में कोई अंतर नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात इनकी यह है कि ये राज्य को और विधि को एक ही बात मानते हैं कि जो राज्य कह रहा है वही विधि है, और राज्य जो है मानव व्यवहार और सामाजिक दबाव की एक व्यवस्था है, और इसीलिए कोई भी जो विधि है वह एक मानक द्वारा समर्थित होनी चाहिए, उसका एक मानक होना चाहिए। तो यह है, कौन कहता है कि विधिशास्त्र विध्यात्मक विधि का प्रारूपिक विज्ञान है? तो यह जो कथन है वह किसका है? तो ऐसा जो कथन है यह हॉलैंड का है। और हॉलैंड के अनुसार विधिशास्त्र जो है वास्तविक विधि का औपचारिक विज्ञान है। और विधि के प्रति इनका जो कथन है तो वह दृष्टिकोण इनका है कि विधिशास्त्र को प्रचलित निगमों, विचारों तथा सुधारों से संबंधित शास्त्र होता है। और जो विधिशास्त्र है वो भौतिक नियमों के बजाय विधि के नियमों द्वारा शासित होने वाला मानवीय व्यवहारों से संबंध रखता है। और विधि जो है तीन प्रकार की होती हैं, व्यक्तिगत विधि, लोक विधि और अंतर्राष्ट्रीय विधि। तो हमेशा जो है ये पूछा जा सकता है कि कौन है जो विधि को तीन भागों में विभाजित करते हैं। उसमें पहली है व्यक्तिगत विधि अर्थात पर्सनल लॉ, दूसरी है लोक विधि जिसे पब्लिक लॉ कहा जाता है, और तीसरी है इनके अनुसार अंतर्राष्ट्रीय विधि। तो ये जो है ये हॉलैंड ने विधि को तीन भागों में विभाजित किया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने यह कहा था कि विधिशास्त्र जो है यह रचनात्मक विधि का रीतिबद्ध ज्ञान है? तो ऐसा जो कथन है यह हॉलैंड के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट, किसका मत है कि समस्त विधि संग्रह को अधिनियमित विधि के रूप में बदलने की प्रक्रिया को संहिताकरण कहते हैं? तो जो ऐसा जो कथन है वह सामंड का है। और सामंड के अनुसार जो पूरी विधियां हैं, समस्त विधि संग्रह जो है उसको अगर अधिनियमित कर दिया जाता है, उसे विधि के रूप में जो बदला जाता है, तो उसी प्रक्रिया को संहिताकरण या कोडिफिकेशन कहा जाता है। हालांकि ये जो सामंड है ये संहिताकरण के समर्थक नहीं है, लेकिन इन्होंने संहिताकरण की जो परिभाषा है वो यही बताई है कि समस्त विधि संग्रहों को अधिनियमित रूप में बदलने की प्रक्रिया ही संहिताकरण कहलाती है। नेक्स्ट, किसने विधिशास्त्र के निम्नलिखित तीन वर्गीकरण किए हैं? तो विधिशास्त्र का तीन वर्गीकरण किया है, विश्लेषणात्मक विधिशास्त्र, ऐतिहासिक विधिशास्त्र और नैतिक विधिशास्त्र। तो ऐसा जो वर्गीकरण है यह सामंड के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है, किसने विधि को प्रमुख एवं गौण नियमों का योग कहा है? तो प्रमुख और गौण नियमों का योग जो है यह कहा है एच एल ए हार्ट के द्वारा। और ये जो है आंग्ल विधिशास्त्री हैं, अर्थात इंग्लैंड के विधिशास्त्री हैं। और इनकी एक जो पुस्तक है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछी जाती है, कॉन्सेप्ट ऑफ लॉ। यह जो पुस्तक है यह एच एल हार्ट की है और इसमें जो है इस पुस्तक में इन्होंने कहा कि विधि जो है प्रमुख और गौण नियमों का एक योग है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह भी है कि ऑस्टिन इन्होंने जो है हार्ट ने ऑस्टिन की जो विधि के संबंधी धारणा है उसको अमान्य कर दिया और विधि और नैतिकता में इन्होंने संबंध बनाया है, बताया है कि जो विधि है प्लस नैतिकता है ये घनिष्ठ रूप से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। वहीं अगर ऑस्टिन को देखेंगे तो ठीक जो है एकदम सिरे से नकारते हैं कि विधि और नैतिकता का कोई दूर दूर तक संबंध नहीं है, ये दोनों बिल्कुल अलग चीज़ें हैं और विधि में कभी भी नैतिकता को शामिल नहीं करना चाहिए। जबकि हार्ट जो है उसका अपवाद बताते हैं और इनका ये कहना है कि विधि और नैतिकता जो है ये आपस में बहुत घनिष्ठ रूप से संबंधित है। नेक्स्ट, हार्ट का विधि विश्लेषण प्रभेद या भेद करता है तो किनके बीच में? तो हार्ट का जो विधि का विश्लेषण है वह भेद करता है आभारी, बाध्य होना तथा आभार रखना के बीच। तो इनका अनुसार इन तीनों चीज़ों के बीच में अंतर है और ये जो है विश्लेषण विचारधारा से संबंधित हैं। इन्होंने अपने जो विधि संबंधी विचारों हैं उनको उसमें मान्यता को महत्वपूर्ण स्थान दिया है और इनको इनके अनुसार विधि में बाध्यता, प्रपीड़न तथा धमकी को जो है होना आवश्यक है, तभी विधि का पालन किया जाएगा, अन्यथा विधि को जो है पालन नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है the concept of law नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो अभी हमने बताया कि कंसेप्ट ऑफ लॉ नामक पुस्तक के लेखक एच एल ए हार्ट हैं और यह बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि इस पुस्तक का नाम और लेखक कौन है। नेक्स्ट नेक्स्ट निम्नलिखित में से किस विधिशास्त्री का कथन है कि विधि जो है मानव आचरण को नियमों के शासन के अधीन बनाने का एक उपक्रम है? तो ऐसा जो कथन है वह फुलर महोदय का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित विधिशास्त्रियों में से कौन विश्लेषणात्मक प्रत्यक्षवाद शाखा से संबंधित नहीं है? तो विश्लेषणात्मक प्रत्यक्षवाद जो शाखा से संबंधित इसमें नहीं है वो है रोनाल्ड डॉर्किन। बाकी जो केल्सन है ये भी विश्लेषणात्मक से हैं, ऑस्टिन तो उसके प्रतिपादक ही हैं और हार्ट भी जो है यह विश्लेषणात्मक विचारधारा से, एनालिटिक विचारधारा से संबंधित हैं, लेकिन डॉर्किन जो है यह इससे संबंधित नहीं है। नेक्स्ट, विधिशास्त्र के दो स्कूल जिनमें एक सामान्य लक्षण है, अर्थात दो विचारधाराएं ऐसी हैं जिनमें एक समान लक्षण है लेकिन अन्य सभी बातों में वे एक दूसरे से भिन्न हैं, तो वे कौन सी विचारधाराएं हैं? तो इसमें से है विश्लेषणात्मक विचारधारा और दूसरी है ऐतिहासिक विचारधारा। तो इनकी जो समानता है, समानता इस बात को लेकर है कि इन दोनों विचारधाराओं ने जो है प्राकृतिक विधि का विरोध किया है।
प्राकृतिक विधि का इन दोनों ही विचारधाराओं ने विरोध किया है और दोनों का यह मानना है कि विधि जो है वह मानव के द्वारा बनाई जाती है, जबकि प्राकृतिक विधि का विचार यह था कि विधि जो है ईश्वर के द्वारा बनाया जाता है। तो और इन दोनों ने इस बात को नकार दिया है कि विधि किसी ईश्वर के द्वारा बनाया जाता है और इनका मानना है कि विधि जो है मनुष्य के द्वारा बनाई जाती है। अब उसके बाद अब विश्लेषणवादी विचारधारा और ऐतिहासिक विचारधारा इन बात को तो स्वीकार करते हैं कि विधि मनुष्य के द्वारा बनाई जाती है, लेकिन इनका फिर ये कहना है कि विधि जो है मनुष्य के साथ जो बनाई जाती है तो मनुष्य के साथ वो डेवलप होती है, उसके अंत के साथ ख़त्म हो जाती है। लेकिन यहाँ पे यह मानना है कि विधि जो है वह नैतिकता से बिल्कुल अलग है और उसका नैतिकता से कोई लेना देना नहीं है। और इसी में जो बेंथम है इसी विचारधारा में, तो उनका कहना है कि विधि उतनी अच्छी तभी मानी जाएगी जबकि उससे अधिकतम लोगों को जो है लाभ प्राप्त हो सके, अधिकतम लोगों का हित हो सके। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विधि दार्शनिकों में से कौन विधि शास्त्र की ऐतिहासिक शाखा का प्रवर्तक माना जाता है? तो ऐतिहासिक शाखा का जो प्रवर्तक हैं वो है सैविनी। सैविनी को हिस्टोरिकल जो स्कूल ऑफ लॉ है इसका प्रवर्तक माना जाता है, इसका फादर माना जाता है। और इन्हीं का कथन है जिस अभी हमने बताया कि विधि जो है राष्ट्र के साथ पैदा होती है, उसी के साथ डेवलप होती है, बढ़ती है, और जब राज्य का विघटन हो जाता है तो विधि भी समाप्त हो जाती है। तो यही जो ये कथन है यह सैविनी का ही है और ये हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ के जो है फादर या प्रतिपादक माने जाते हैं। नेक्स्ट है, विधि दार्शनिक जिसे सामान्यतया विधि शास्त्र के इतिहासवादी विचारधारा का प्रवर्तक माना जाता है। तो वही बताया हमने, सैविनी है। हालांकि मेन भी ऐतिहासिक विचारधारा से ही संबंधित हैं, लेकिन जो इसके प्रवर्तक हैं वो सैविनी ही हैं, सैविनी को माना जाता है। नेक्स्ट, ऑस्टिन की विश्लेषणात्मक विचारधारा को कौन आदेश आदेशात्मक विचारधारा कहना पसंद करता है? तो ऑस्टिन की जो विश्लेषणवादी विचारधारा है उसको जो है एलन के द्वारा जो है आदेशात्मक विचारधारा कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस विधिशास्त्री को डार्विन के पूर्व डार्विनवादी और समाजशास्त्रियों से पूर्व समाजशास्त्री कहा जाता है? तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कथन है तो कथन जो है इंपॉर्टेंट होते हैं और कई बार याद नहीं रहते, तो इसको याद रखना जरूरी है। और डार्विन के पूर्व डार्विनवादी, अर्थात डार्विन क्या है ये कि अगर ऐसे व्यवहार में समझें तो डार्विन एक वैज्ञानिक थे जो कि मनुष्य का जो डेवलपमेंट है उसमें परिवर्तन है उस सिद्धांत के जो है प्रतिपादक थे। तो ये कुल मिला के इतिहास से संबंधित हैं। और समाजशास्त्रियों से पहले समाजशास्त्री तो यह सैविनी को माना जाता है। और सैविनी जो है वह हिस्टोरिकल जो स्कूल ऑफ लॉ है उसके प्रवर्तक थे।
सैविनी को समाजशास्त्री भी कहा जाता था क्योंकि ये विधि को समाज की आवश्यकता के साथ साथ वो पैदा हुई तथा विकसित हुआ मानते थे और इनका यह मानना था कि जो विधि है वह समाज या राज्य के साथ ही विकसित होती है, उसी के साथ फलती फूलती है और जब समाज खत्म हो जाता है तो विधि भी खत्म हो जाती है। तो इसलिए यह जो है समाज के साथ विधि को कोरिलेट भी करते हैं। नेक्स्ट है, दार्शनिक विचारधारा के प्रमुख विधिशास्त्री कौन थे? तो दार्शनिक विधिशास्त्र के जो विधिशास्त्री हैं वो हैं हीगल। नेक्स्ट, प्रकृति ने मानव को सुख और दुख के साम्राज्य के अधीन कर रखा है, तो यह जो है कथन किसका है, यह यह कथन किसके द्वारा किया गया? तो जहां सुख और दुख की बात आए तुरंत आप बेंथम को लगाएं, क्योंकि बेंथम जो है विश्लेषणवादी विचारधारा के दार्शनिक थे या विधिशास्त्री थे और इन्होंने उपयोगितावाद का सिद्धांत प्रतिपादित किया था, उपयोगितावाद, और इसे ही सुखवाद कहा जाता है। जब आप फिलासफी पढ़ेंगे तो ये मिलता है उसमें सुखवाद। तो उपयोगितावाद या सुखवाद का जो प्रतिपादन था वह बेंथम के द्वारा किया गया था और इसका तात्पर्य ही है कि जिस विधि से या जिस कार्य से मनुष्य को अधिक से अधिक सुख मिले वह कार्य या वो विधि अधिक बहुत अच्छी है, और अगर उसको दुख मिलता है तो वह विधि अच्छी नहीं है, जो है वह मनुष्य के उपयोग के लिए ठीक नहीं है। तो इसीलिए इन्होंने सुख और दुख के मानक के आधार पर विधि का अच्छी है खराब है उसका निर्धारण किया है। तो उपयोगितावाद, सुखवाद, इन सब का जो या सुख दुख का सिद्धांत यह बेंथम के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। नेक्स्ट, ऐतिहासिक स्कूल का डार्विन कौन कहलाता है? तो ऐतिहासिक विचारधारा का डार्विन कहा जाता है सैविनी को। और सैविनी की एक पुस्तक है the vocation of our age for legislation and jurisprudence. तो उन्होंने जो है इस विचारधारा का प्रतिपादन किया था और इसीलिए इन्हें ऐतिहासिक स्कूल का डार्विन भी कहा जाता है। नेक्स्ट, विधिशास्त्र के ऐतिहासिक स्कूल के तथ्य प्रतिक्रिया थी, तो अर्थात ऐतिहासिक स्कूल किसकी प्रतिक्रिया स्वरूप जन अस्तित्व में आया है? तो यह जो प्रतिक्रिया थी वह कल्पना के विरुद्ध थी और विधिशास्त्री की ऐतिहासिक शाखा के अंतर्गत विधि को जो है समय की देन माना जाता है। इसके अनुसार जो विधि है वह समय के साथ पैदा होती है, उसके साथ फलती फूलती है और समय के साथ वह समाज के साथ समाप्त हो जाती है, जैसे राज्य का अस्तित्व खत्म होता है। और यह जो शाखा है प्राकृतिक विधि विचारधारा की जो कल्पना पे आधारित था तो उसी विचारधारा के प्रतिक्रिया के स्वरूप आई है। और हमने पहले भी देखा कि विश्लेषणवादी और ऐतिहासिक ये दोनों विचारधाराएं प्राकृतिक जो विचारधारा थी, प्राकृतिक विचारधारा, इसी के प्रतिक्रिया स्वरूप ये जो है दोनों विचारधाराएं आई हैं, ऐतिहासिक और विश्लेषणात्मक।
नेक्स्ट है, सैविनी का सिद्धांत किस विधि पर आधारित है? तो सैविनी का जो सिद्धांत है यह जो है रोमन विधि पर आधारित है। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि विधि और कुछ नहीं है बल्कि जनसाधारण की अंतः चेतना है? तो यह जो कथन है वह सैविनी का ही है। और ये जो है लोक चेतना का सिद्धांत, ये पूछा जाता है कि लोक चेतना का सिद्धांत या थ्योरी ऑफ वाल्कजिस्ट यह किसकी किसका सिद्धांत है? तो यह सिद्धांत सैविनी का है। अर्थात जो है सैविनी के अनुसार विधि और कुछ नहीं है बल्कि जनसाधारण की अंतः चेतना है। और इसके और इस सिद्धांत के अनुसार जो विधि की उत्पत्ति है वह राष्ट्रीय चेतना अर्थात नागरिकों की चेतना या उनके बुद्धि के द्वारा हुई है। विधि जो है स्वयं नहीं पैदा हुई है, यह नागरिकों की चेतना है। जिससे जिससे नागरिक जागरूक होता गया है उसके अधिकार और विस्तृत होते गए हैं और विधि का निर्माण होता गया है। तो यही जो विचारधारा है या यह सोच है, यह विचार है, यह सैविनी का है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन लोक चेतना के सिद्धांत का प्रतिपादक है? तो लोक चेतना के सिद्धांत का प्रतिपादक सैविनी है। और अभी जो ऐतिहासिक विचारधारा में सैविनी और हेनरी मेन ये दोनों आते हैं, लेकिन इसमें से सबसे ज़्यादा जो लोक चेतना का सिद्धांत है इन्होंने दिया। इनका अगर ऐसे कोरिलेट करेंगे आपकी ऐतिहासिक विचारधारा के प्रतिपादक रहे ये, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अगर आप देखेंगे तो ये डार्विन से पूर्व डार्विनवादी और समाजशास्त्रियों से पूर्व समाजशास्त्री माने जाते हैं। तीसरी बात यह है कि इनका ये कहना है कि चूँकि विधि के ये ऐतिहासिक विधि विचारधारा के प्रवर्तक हैं, तो ऐतिहासिक विधि विचारधारा प्रवर्त कैसे अस्तित्व में आई, विधि कैसे अस्तित्व में आई, तो इनके अनुसार विधि अस्तित्व में ऐसे आई कि जब लोग जो है जागरूक होने लगे, अपने अधिकार समझने लगे, तो उस इसी तरह से उनके अधिकारों में वृद्धि होती गई और उनकी वृद्धि के साथ साथ विधियाँ बनती गईं। तो और इसलिए जो विधियों का मूल आधार है वह लोक चेतना है। तो लोक चेतना का सिद्धांत ये पूछा जाता है कि किसका है, तो वह सैविनी का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस पुस्तक को सैविनी ने लिखा था? तो यहाँ पे सैविनी की जो पुस्तक है the system of modern Roman law, यह पुस्तक जो है सैविनी की है। और ये दो किताबें और हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं, अभी हमने आप इससे चर्चा भी की थी इसकी, कि the province of jurisprudence, province of jurisprudence, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, डिटरमाइंड, तो इस पुस्तक के जो लेखक हैं वह ऑस्टिन हैं। इसको ध्यान में रखना है कि इस पुस्तक के लेखक हैं ऑस्टिन। और the limits of jurisprudence, यहाँ भी मिसप्रिंट हुआ है, Jurisprudence डिफाइंड, तो डिफाइंड के जो लेखक हैं वो हैं बेंथम। तो ये भी ध्यान में रखना जरूरी है क्योंकि ये जो डिटरमाइंड और डिफाइंड ये दोनों आधार पे आप इसको याद रख सकते हैं कि बेंथम के द्वारा डिफाइन किया गया है और ऑस्टिन के द्वारा विनिश्चित किया गया है, डिटरमाइन किया गया है। और the system of modern Roman law, तो मॉडर्न है, यह जो है सैविनी की पुस्तक है।
Next, das Recht is Weisheit, यह किसका कार्य है? Das Recht des Weisheits. Next, das Recht dash है ये मिसप्रिंट, डैश वैसिट्स, यह किसका कार्य है? तो यह जो कार्य है वह सैविनी का है। यह एक पुस्तक है, कार्य का तात्पर्य है यह पुस्तक है, यह सैविनी के द्वारा लिखी गई है और इसका अर्थ है the law of possession. और इस नाम से भी पूछा जाता है कि the law of possession किसकी पुस्तक है, तो the law of possession जो है यह सैविनी की पुस्तक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस विधिशास्त्री ने संहिताकरण का विरोध किया जो विधिक विकास को एक लौह पिंजरे में बंदी बना सकता था तथा व्यक्तियों के विचारों की बाढ़ के उस निर्बाध प्रवाह को सुनिश्चित करने का प्रयास किया जो जल की शानदार असंयमता के प्रवाह में है। तो यह जो है सैविनी थे। सैविनी का कहना यह था कि जो विधियां हैं उनका संहिताकरण नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि अगर हम संहिताकरण कर देते हैं तो उसको एक नियम में बांध देते हैं और इससे बाहर इसका विस्तार नहीं हो पाता है। इसीलिए किसी भी विधि का संहिताकरण नहीं होना चाहिए। यह एक ऐसे लोहे के पिंजरे में विधि को बंद कर देता है जहां पर वो उसका विकास नहीं हो सकता है, वह फल फूल नहीं सकती है, वह एक पिंजरे में बंद रहेगी केवल। लेकिन जो है और जब इसका संहिताकरण नहीं किया जाता है तो समय समय पर इसका निरंतर जो है इसका विकास होता रहता है। तो इसीलिए जो है सैविनी ने संहिताकरण का विरोध किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विचारधाराओं में से कौन सी एक इस विचार से जुड़ी है कि विधि पाई जाती है, बनाई नहीं जाती है? यह भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, यह बहुत बार पूछा गया है और यह ऐतिहासिक विचारधारा का ये मानना था कि विधि जो है बनाई नहीं जाती है लोगों के द्वारा, इसीलिए अगर देखेंगे तो यह संहिताकरण का भी विरोध करते हैं। इनका यह मानना है कि विधि जो है जगह जगह पे हैं, तमाम लोग हैं, तमाम उनके अधिकार हैं और उन सबको कलेक्ट करके एक जगह किया जाता है और लोग जो है उसका फॉलो करते हैं और इसीलिए विधि बनाई नहीं जा सकती किसी व्यक्ति के द्वारा, यह पाई जाती है। यह ऐतिहासिक विचारधारा का यह मानना है। नेक्स्ट है, विधि का राष्ट्र के साथ जन्म होता है, उसी के साथ बढ़ती है और उसके विघटन पर समाप्त हो जाती है। तो देखिए हमने ये प्रश्न जो है अब चर्चा किया था, तो यह किस विचारधारा किसका है? तो यह ऐतिहासिक विचारधारा का सिद्धांत है कि विधि का निर्माण नहीं किया जाता, यह पाई जाती है और राष्ट्र के साथ जो है यह लोक चेतना का के तहत यह पाई जाती है और राष्ट्र के साथ इसका जन्म होता है, अर्थात नागरिकों के साथ इसका जन्म होता है, उन्हीं के साथ पलती बढ़ती है और उन्हीं के साथ समाप्त हो जाती है।
जबकि विश्लेषणवादी विचारधारा का इसके ठीक उल्टा विचार है। उनका यह मानना है कि विधि जो है पाई नहीं जाती है, उसको बनाया जाता है। नेक्स्ट है, विधि लोक विकास के साथ विकसित होती है, लोगों की शक्ति के साथ संपन्न होती है और अंत में जब राष्ट्र अपनी राष्ट्रीयता खो देता है तो वह मर जाती है। तो यह जो कथन है यह किस विचारधारा का है? तो यह जो है ऐतिहासिक विचारधारा का है और ऐतिहासिक विचारधारा के जो प्रतिपादक हैं वह सैविनी हैं। नेक्स्ट है, विधि व्यक्तियों के विकास के साथ विकसित होती है, उनकी शक्तियों के साथ संपन्न होती है और जैसे ही राष्ट्र अपनी राष्ट्रीयता खो देता है तो वही बात फिर से हमने बताया कि ऐतिहासिक विधि विचारधारा से संबंधित है और इसके प्रतिपादक या इसका जो कथन है वह सैविनी ने किया है, ये ऐसा कथन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शाखा के साथ विधि का जातीयतावादी सिद्धांत जुड़ा हुआ है? तो विधि का जातीयतावादी जो सिद्धांत है वह ऐतिहासिक विचारधारा से जुड़ा हुआ है। और यह जो जातीयतावादी सिद्धांत है इससे समझते हैं तो इस जातीयतावादी सिद्धांत जो है यह ऐतिहासिक विधि विचारधारा का एक सिद्धांत है। और जर्मनी में जो नाजीवादी थे, वहाँ के जो नाजी विचारधारा को मानने वाले थे, उन्होंने जातीयतावादी सिद्धांत का प्रयोग करके किया था। किस लिए? सत्ता पाने के लिए। सत्ता पाने के लिए इस जातीयतावादी सिद्धांत का प्रयोग कहाँ किया गया था? जर्मनी में। और किसने? नेक्स्ट है, निम्नलिखित विधिशास्त्रियों में से कौन विधिशास्त्र की ऐतिहासिक विचारधारा से संबंधित हैं? तो यहाँ पे हेनरी मेन है, यही ऐतिहासिक विचारधारा से संबंधित हैं, बाकी राष्ट्र। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन विधिशास्त्र की ऐतिहासिक शाखा से संबंधित है? तो यहाँ पे हेनरी मैन है, ये जो है ऐतिहासिक विचारधारा से संबंधित हैं। तो दोस्तों इस तो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, निम्न में से कौन विधिशास्त्री ऐतिहासिक विचारधारा से संबंधित नहीं है? तो इसमें जो है ये पूछा है कि कौन हिस्टोरिकल जो स्कूल है उससे संबंधित नहीं है। तो इसमें हेनरी मेन जो है और सैविनी ये दोनों जो है इससे संबंधित हैं। पुश्ता भी इसी से संबंधित है ऐतिहासिक विचारधारा से। लेकिन जो ऑगस्ट काम्टे हैं यह ऐतिहासिक विचारधारा से संबंधित नहीं है, बल्कि यह समाजशास्त्री विचारधारा के विधिशास्त्री हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विधिशास्त्रियों में कौन ऐतिहासिक स्कूल से संबंधित नहीं था? तो इसमें फिर से वही पूछा है कि कौन इसमें नहीं था। तो इसमें से जो है हीगल हैं, सेविनी है और हेनरी मेन है, ये ऐतिहासिक विधिशास्त्र की जो शाखा है उससे संबंधित हैं। लेकिन जो इहरलिच हैं यह हिस्टोरिकल स्कूल से नहीं संबंधित हैं, बल्कि यह जो। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विचारकों में से कौन ऐतिहासिक शाखा का विचारक नहीं है? तो इसमें जो है बेंथम नहीं है, क्योंकि बेंथम जो है यह विश्लेषणवादी विचारधारा के विधिशास्त्री थे। बाकी सैविनी, हेनरी मेन और पुस्ता ये दोनों तीनों जो है ऐतिहासिक विचारधारा के हैं। तो दोस्तों इसमें बहुत सारे प्रश्न रिपीट होंगे, तो आप उसके लिए ये आपके लिए और भी इजी होगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन आपकी निगाह के सामने बार बार आता है तो आपको जो है उसको सॉल्व करने में आसानी होती है और चीज़ें आपको याद भी होती हैं। इसीलिए हम जानबूझ के इसमें बहुत सारे प्रश्नों को ऐसे शामिल किया है कि जो कि रिपीटेड होते हैं, चाहे वो सेम तरीके से या कुछ उसमें हेर फेर करके वो आपके समक्ष हम रिपीट करके भी इसीलिए ले आए हैं ताकि अगर वो बार बार आपकी निगाह के सामने से वो क्वेश्चन गुजरेंगे तो आपको जो है उसे हल करने में याद हो जाएगा और हल करने में आसानी होगी और इससे एक्यूरेसी भी आती है। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम विधि का तुलनात्मक अध्ययन किस विधिशास्त्री ने किया था? तो सबसे पहले इसमें विधि का जो तुलनात्मक अध्ययन है यह हेनरी मेन के द्वारा किया गया था। हेनरी मेन ने इंग्लिश विधि, रोमन विधि और हिंदू विधि हिंदू विधियों के गूढ़ अध्ययन के बाद जो है विधि के ऐतिहासिक अध्ययन में तुलनात्मक अध्ययन जो अध्ययन की पद्धति है उसको अपनाने पर बल दिया था। नेक्स्ट है, ए थ्योरी ऑफ जस्टिस यह पुस्तक किसकी है? तो ए थ्योरी ऑफ जस्टिस ये पुस्तक जो है यह जॉन रॉल्स की है। नेक्स्ट, किसके अनुसार प्रगतिशील समाज अब हैसियत से संविदा की ओर अर्थात प्रास्थिति से संविदा की ओर जो है गतिमान है? तो ऐसा जो विचार था वह हेनरी मेन का था और हेनरी मेन ने कहा कि विकासशील समाजों का अब जो संचालन है वह प्रास्थिति से संविदा की ओर हो रहा है। नेक्स्ट, विधि की प्रकृति सार्वभौमिक नहीं है और भाषा की भांति यह व्यक्तियों और काल के साथ परिवर्तित होती रहती है। तो यह जो कथन है वह किस सिद्धांत से संबंधित है? तो यह कथन जो है यह सामाजिक समेकता के सिद्धांत से संबंधित है और सामाजिक समेकता का जो सिद्धांत है इसके प्रतिपादक थे ड्यूगिट। ड्यूगिट जो है इस सिद्धांत के प्रतिपादक थे और इसे ही सोशल सॉलिडेरिटी का सिद्धांत कहा जाता है। और इस सिद्धांत का जो प्रतिपादन था ड्यूगिट के द्वारा Law in the Modern State नामक उसके किया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने कहा कि विकासशील समाजों का अब तक संचालन प्रास्थिति से संविदा की ओर हो रहा है? तो अभी हमने देखा इसे कि जो ऐसा कथन था यह इनका था हेनरी मेन का, कि जो समाज का जो संचालन है अब प्रास्थिति से संविदा की ओर हो रहा है। नेक्स्ट, Vidhishashtra को पृथक विद्या के रूप में किसने प्रतिपादित किया था? तो इसमें से जो रोमन जो विधिशास्त्री थे, तो रोमन विधिशास्त्रियों के द्वारा यह Vidhishashtra को एक अलग विद्या के रूप में प्रतिपादित किया गया था। The Province and Function of Law नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक को जो है जूलियस स्टोन के द्वारा लिखा गया था, The Province and Function of Law. Next है, केल्सन के विधि के सिद्धांत को विशुद्ध सिद्धांत कहते हैं क्योंकि केल्सन ने अब इसके सिद्धांत को, केल्सन के सिद्धांत को विशुद्ध विधि का सिद्धांत कहा जाता है। उसका कारण यह है कि इसने जो है विधि को धर्म, नीतिशास्त्र, समाजशास्त्र और इतिहास इन सब से अलग रखा है। उनका यह तात्पर्य था कि विधि जो है विशुद्ध विधि होनी चाहिए और इसमें किसी भी तरह का घालमेल नहीं होना चाहिए, अर्थात इसमें धर्म नहीं घुसना चाहिए, नीतिशास्त्र नहीं रहनी चाहिए, इतिहास, धर्मशास्त्र, समाजशास्त्र इन सब चीज़ से बिल्कुल अलग होना चाहिए और विधि को विशुद्ध रूप में इन्होंने स्वीकार किया है। इसीलिए जो है इनका जो सिद्धांत है वह विशुद्ध सिद्धांत कहा जाता है। और अलग से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि विशुद्ध विधि का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, तो यह जो सिद्धांत है वह केल्सन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। किसने विधि की मनोवैज्ञानिक तत्व से हीन समादेश के रूप में परिभाषित किया था? तो विधि की परिभाषा इन्होंने दिया है कि मनोवैज्ञानिक जो तत्व है उससे हीन एक समादेश है विधि। तो इस प्रकार की जो परिभाषा थी यह केल्सन के द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट है प्रगतिशील समाज का संचालन प्रास्थिति से संविदा की ओर। तो प्रास्थिति से संविदा की ओर जो जहाँ भी यह शब्द आए आपको तुरंत ध्यान में रखना है कि इसके जो संपादक थे इस सिद्धांत के वह थे हेनरी मेन। और हेनरी मेन जो है यह ऐतिहासिक विचारधारा के ऐतिहासिक विचारधारा के विधिशास्त्री थे, हेनरी मेन और सैविनी। नेक्स्ट है कि इसमें सुमेलित करने के लिए दिया गया था, तो इसे हमने वन लाइन में दिया है कि ये जो है सही सुमेलित है। तो ह्यूगो ग्रोसियस जो है यह डी जूरे बेली एक पेसिस इस नामक पुस्तक के जो है ये लेखक हैं। और जेंटिलिस जो है यह नैसर्गिक विधि के समर्थक हैं। ऑस्टिन ने प्रतिस्थापित नैतिकता का सिद्धांत प्रतिपादित किया है। और विक्टोरिया जो है यह अधिरचनावादी शाखा के पूर्ववर्ती माने जाते हैं। नेक्स्ट, समाजशास्त्री स्कूल की जो प्रतिक्रिया है, तो यह जो है किसकी प्रतिक्रिया स्वरूप यह समाजशास्त्री विचारधारा जो है अस्तित्व में आई है। तो यह विचारधारा प्रमाणवाद के विरुद्ध यह एक प्रतिक्रिया है और इसी के विरुद्ध यह जो है अस्तित्व में आई है। और इस विचारधारा का जो मानना है यह जो है मानती है कि विधि के व्यवहारिक या क्रियात्मक स्वरूप पर अधिक बल दिया गया है इस विचारधारा में। और समाजशास्त्री विचारधारा के विधिशास्त्री जो हैं वह रास्को पाउंड हैं, जिन्होंने सामाजिक अभियांत्रिकी अर्थात सोशल इंजीनियरिंग का जो है सिद्धांत प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट है सर्वाधिक व्यापक अर्थों में विधि जो है सामाजिक दशाओं का यौगिक स्वरूप है जिसे बाह्य व्यवस्था के माध्यम से राज्य की शक्ति के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। तो यह जो कथन है वह किस विचारधारा से संबंधित है? तो यह जो कथन है वह समाजशास्त्री विचारधारा से संबंधित है।
नेक्स्ट, विधियक विचारधाराओं की किस शाखा का यह मत है कि विधि पाई जाती है, बनाई नहीं जाती है? अर्थात जो विधियां हैं यह स्वयं विद्यमान होती हैं, इन्हें बनाया नहीं जाता है। तो यह जो विचारधारा है यह ऐतिहासिक जो शाखा है, ऐतिहासिक विधिशास्त्र की जो शाखा विचारधारा है, इसका यह मानना है कि विधि जो है यह पाई जाती है, बनाई नहीं जाती है। और इस विचारधारा के जो प्रणेता थे वह सैविनी थे और इनका यह मानना था कि विधि का जो अस्तित्व है मानव समुदाय में, यह उनका जो आचरणगत नियम होता है उसी में उपस्थित रहता है, इसलिए यह अलग से बनाई नहीं जाती है, बल्कि यह जन समुदाय में यह ऑलरेडी विद्यमान रहती है। और इन्हीं का यह कथन था कि राष्ट्र जो विधि है वह राष्ट्र के साथ जन्म लेती है, उसी के साथ बढ़ती है, और जब राष्ट्र का विघटन हो जाता है तो विधि भी समाप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से यह जो विचारधारा है ऐतिहासिक विधिशास्त्र से संबंधित है। नेक्स्ट है, विधि अंततः शांतिपूर्वक कार्यरत आंतरिक ताकतों की उपज है। तो यह जो कथन है वह किसका या किस विचारधारा से संबंधित है? तो यह जो कथन है यह ऐतिहासिक विचारधारा से संबंध रखती है और इस इसके अनुसार जो विधि है वह अंततः शांतिपूर्वक कार्यरत आंतरिक ताकतों की उपज है। नेक्स्ट, कथन ए, समाजशास्त्री विचारधारा की रास्को पाउंड के नाम से पहचान करना सरल है। तो यह कथन सही है क्योंकि जो रास्को पाउंड थे वह समाजशास्त्री विचारधारा से संबंधित थे और कारण है समाजशास्त्री विचारधारा का न तो पाउंड से प्रारंभ होता है और न ही उनसे अंत होता है। तो यह कथन भी सही है, लेकिन इसका जो कथन का यह सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो इस प्रकार से ए और आर दोनों सही हैं, परंतु जो आर है वह ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित चार प्रकार के विधिक सिद्धांतों पर विचार कीजिए। तो इनका क्रम बता लगाना है इन्हें कि किस क्रम में यह आते हैं। तो इसमें से जो विधि का आज्ञापक सिद्धांत है सबसे पहले यह आता है, तो अर्थात दो सबसे पहले आएगा। उसके बाद जो है यह जनचेतना आती है, तो दूसरे नंबर पे जनचेतना आती है। तीसरे नंबर पर सामाजिक संहति आता है और सबसे बाद में जो है यह सोशल इंजीनियरिंग आता है, अर्थात दो एक चार तीन, ये जो बी वाला ऑप्शन है दूसरा, यही सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सामाजिक समेकता का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? तो सामाजिक समेकता का जो सिद्धांत है यह ड्यूगिट के द्वारा प्रतिपादित किया गया था और ड्यूगिट ने इसे जो है अपनी पुस्तक law in the modern state में इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से विधिवेत्ता का नाम सामाजिक समेकता या सोशल सॉलिडेरिटी से संबंधित है? तो सामाजिक समेकता का सिद्धांत जो है ड्यूगिट ने प्रतिपादित किया था। इन्हें डिगी भी कहा जाता है शॉर्ट में। तो इस सिद्धांत के प्रतिपादक ड्यूगिट हैं।
नेक्स्ट है, किसने कहा है कि सामाजिक समएकता एक तथ्य है और यह सामाजिक जीवन के लिए आवश्यक है? तो जो यह कथन है यह आ, कहा गया था ड्यूगिट के द्वारा, और सामाजिक समएकता का जो सिद्धांत है वो भी ड्यूगिट ने ही प्रतिपादित किया है। नेक्स्ट, ड्यूगिट के अनुसार सामाजिक संशक्ति अर्थात सामाजिक समएकता के श्रम का जो विभाजन है वह सर्वाधिक महत्व का तथ्य है, और इस सिद्धांत का क्या नाम है? तो इस सिद्धांत का नाम है सामाजिक संहति या एकात्मकता का सिद्धांत। नेक्स्ट, सामाजिक कार्य का जो विचार है यह व्यक्तिपरक अधिकार की संकल्पना को निरस्त कर देता है। तो यह जो कथन है यह ड्यूगिट का है। नेक्स्ट है, दार्शनिक विचारधारा के प्रमुख विधिशास्त्री कौन थे? तो दार्शनिक विचारधारा के इसमें जो प्रमुख विधिशास्त्री थे तो इसमें से हीगल थे दार्शनिक विचारधारा के। नेक्स्ट है, सामाजिक नियंत्रण की धुरी राज्य संगठन में निहित न होकर राज्य के अंतर्गत पाए जाने वाले सामूहिक निकायों में निहित होता है। तो यह जो है किसका कथन है? तो यह कथन ड्यूगिट का है। नेक्स्ट, सामाजिक अभियंत्रण की संकल्पना किसके द्वारा दी गई थी? तो सामाजिक अभियंत्रण अर्थात सोशल इंजीनियरिंग की जो संकल्पना है यह रास्को पाउंड के द्वारा दी गई थी। इसका अर्थ है समाज में प्रतिस्पर्धी हितों को संतुलित किया जाना चाहिए, अर्थात समाज में जो है ऊंचे नीचे तमाम तरह के लोग हैं और इन सब के बीच में जो संतुलन बनाया जाना चाहिए और उस संतुलन के बाद जो विधि बनाई जाती है तो इसी संतुलन को ही सोशल इंजीनियरिंग कहा जाता है और इस सिद्धांत के प्रतिपादक रास्को पाउंड हैं। और इन्होंने सामाजिक हित को तीन भागों में विभाजित किया है, निजी हित, लोक हित और सामाजिक हित। तो इनका जो यह इम्पोर्टेंट है कि इनके जो द्वारा जो है हित को तीन भागों में विभाजित किया गया है, लोकहित, निजी हित और सामाजिक हित। और इनका यह मानना है कि ये ये जो सोशल इंजीनियरिंग जो कॉन्सेप्ट है तो इसके अनुसार अगर इसको फॉलो किया जाएगा तो समाज में जो है टकराव न्यूनतम होगा और लोगों के बीच में सौहार्द बढ़ेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस विधिवेत्ता का नाम इस सिद्धांत से जुड़ा है कि कानून जो है सामाजिक अभियांत्रिकी का एक साधन है? तो सोशल इंजीनियरिंग या सामाजिक अभियांत्रिकी जहां भी आए तो रास्को पाउंड इसके प्रतिपादक हैं। नेक्स्ट, रास्को पाउंड द्वारा प्रतिपादित सोशल इंजीनियरिंग के सिद्धांत का सही अर्थ क्या है? तो इसका जो सही अर्थ है हमने हमने देखा है कि सोशल इंजीनियरिंग का जो अर्थ ये है कि समाज में बहुत तरह के लोग रहते हैं और उन सारे लोगों को एक जगह समन्वित करना और ताकि उनके अंतर्गत जो उनके हैं प्रतिस्पर्धी हित हैं उसमें विरोध न पैदा होने पाए और उसमें संतुलन बना रहे। तो सोशल इंजीनियरिंग का जो सही सिद्धांत है उसका आशय यही है कि समाज में जो प्रतिस्पर्धी हित हैं उनका संतुलन बना रहे।
नेक्स्ट, किसने कहा है कि विधि का कार्य सामाजिक नियंत्रण है? तो यह कार्य भी रास्को पाउंड का है। तो हमने इसीलिए इसमें बहुत सारे प्रश्नों को एक ही तरह के रखा है ताकि आपको समझने में आसानी रहे और बार बार अगर वही प्रश्न आपकी निगाह के सामने से गुजरेगा तो आप यकीन मानिए कि वो गलत हो ही नहीं सकता परीक्षा हाल में। आप यहाँ उसे कई बार अगर आप सॉल्व करके जाते हैं तो। नेक्स्ट है, रास्को पाउंड ने सामाजिक इंजीनियरिंग के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इसका अर्थ है, इसका अर्थ वही है प्रतिस्पर्धी हितों का संतुलन, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है, हितों के संतुलन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो रास्को पाउंड ने प्रतिपादित किया था। इसका नाम क्या था? तो इसका नाम है सोशल इंजीनियरिंग या सामाजिक अभियंत्रण। विधि जो है समाज की आवश्यकताओं, दावों और मांगों की संतुष्टि है, तो एक सामाजिक संस्था है। तो यह जो है परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा जो है ये इनकी है रास्को पाउंड की। नेक्स्ट, विधि वह है जो न्यायाधीश घोषित करते हैं, अर्थात न्यायाधीश के द्वारा घोषित जो नियम है वही विधि है, ऐसा जो कथन है वह ग्रे का है। और इसका जो है बाद में आगे विरोध करते हैं बेंथम, और बेंथम जो है इसका विरोध करते हुए कहते हैं कि जो न्यायाधीश जो है घोषित विधि का महत्व तो उसी प्रकार से है जिस प्रकार से लोग अपने कुत्तों के लिए विधि बनाते हैं। तो इसीलिए जो है बेंथम का एक सिद्धांत है डॉग लॉ, और इसमें यह कहते हैं कि जो है न्यायाधीश के द्वारा घोषित विधि ठीक उसी प्रकार से है जिस प्रकार से लोग अपने डॉग के लिए लॉ बनाते हैं, विधि बनाते हैं। नेक्स्ट है, व्यक्तिगत जीवन में सामाजिक हित में शामिल नहीं है। तो व्यक्तिगत जीवन में सामाजिक हित में शामिल नहीं है, यह स्वयं का कथन जो है इसमें शामिल नहीं है। बाकी सामान्य स्वास्थ्य है, अवसर है, जीवन की दशाएं हैं, यह जो है सामाजिक हित में शामिल होती हैं। नेक्स्ट, जीवित विधि की अवधारणा किसकी then है? तो जीवित विधि की अर्थात लिविंग लॉ की अवधारणा यह इहरलिच की देन है। और इहरलिच का यह मानना था कि जो विधि होती है, विधि में अगर आप देखेंगे तो वहाँ किसी जिस स्थान की विधि है उस स्थान की उसमें प्रथाएं आती शामिल होती हैं, परंपराएं जो हैं वह उस विधि में दिखाई देती हैं। तो इसलिए एक जो विधि होती है किसी स्थान की, एक जीवित दस्तावेज होता है वहाँ का, वहाँ पे उसमें तमाम जो प्रचलित प्रथाएं हैं, परंपराएं हैं, वो सब चीज़ें उसमें दिखाई देंगी। और इनका यह कहना था कि जो समाज की विशेष जो वास्तविक विधि है वह वहाँ के पारस्परिक विधि स्रोतों, संविधियों और निर्णीत वादों, अर्थात जो वहाँ का जो हायर जुडिशरी है वह कोई केस डिसाइड करता है तो उस डिसाइड करते हुए अगर कोई कॉन्सेप्ट जो है वह प्रतिपादित करता है तो उन सारी चीज़ों को उसमें शामिल किया जाता है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए इन्होंने लिविंग लॉ की अवधारणा प्रस्तुत की है। नेक्स्ट है, विधि से अभिप्राय है। तो विधि से क्या अभिप्राय है? तो यहाँ विधि से अभिप्राय है जो राज्य का जो है संपूर्ण विधि विधान विधि कहलाता है। तो पहला विकल्प है कि जो राज्य का संपूर्ण विधि विधान होता है उसे ही विधि कहा जाता है।
नेक्स्ट, न्यायाधीश केवल विधि की खोज ही नहीं करते हैं बल्कि वो विधि का निर्माण भी करते हैं। तो यह जो कथन है वह किसका है? ऐसा जो कथन है वह ब्लैकस्टोन का है। और इनका यह मानना है कि न्यायाधीश केवल विधि की खोज ही नहीं करते हैं बल्कि अपने जजमेंट के माध्यम से वह विधि का निर्माण भी करते हैं। नेक्स्ट है, अंधकार युग में नैसर्गिक विधि को एक नया निर्वचन, यहाँ मिसप्रिंट हुआ है, यह निर्वचन है, इंटरप्रिटेशन जिसे कहते हैं, निर्वचन दिया गया है। तो किसके द्वारा अंधकार युग में नैसर्गिक विधि को अर्थात नेचुरल लॉ को एक निर्वचन दिया गया था? तो ऐसा जो निर्वचन था वह संत ऑगस्टाइन के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट है, विधिक विकास का गुरुत्वाकर्षण न तो विधायन में है और न ही न्यायिक निर्णय में है, बल्कि यह समाज में स्वयं है। तो यह जो कथन है वह किसके द्वारा किया गया था? तो ऐसा जो कथन है वह इहर इहरलिच के द्वारा किया गया था कि जो विधिक विकास का गुरुत्वाकर्षण है वह न तो विधायन में है और न ही न्यायिक निर्णय में है, बल्कि वह समाज में है। तो अभी हमने बताया था कि इसीलिए इनका यह मानना है कि किसी जो विधि होती है कि एक स्थान की जो विधि होती है उस विधि में वहाँ की प्रथाएँ होती हैं, वहाँ की परंपराएँ होती हैं, और वहाँ का अगर देखेंगे तो जो जुडी जुडिशरी है वहाँ का जो निर्णय करती है तो निर्णय की बातें उसमें शामिल होती हैं। तो इसी तरह के जो विधि निर्माण संस्था है जैसे संसद है, तो उनके द्वारा जो कार्य किया जाता है, तो ये सारी बातें जो है इस वहाँ किसी स्थान की लॉ में दिखाई देती है। तो इसीलिए इन्होंने कहा है कि विधि समाज का विधिक समाज का गुरुत्वाकर्षण न तो विधायन में है न न्यायिक निर्णय निर्णय में है, बल्कि वह समाज में स्वयं है। और इसीलिए इन्होंने लिविंग लॉ अर्थात जीवित विधि की अवधारणा प्रस्तुत किया था इहरलिच ने। और इहरलिच जो है यह इहरिंग के शिष्य थे, अर्थात इहरलिच के जो गुरु थे वह इहरिंग थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन समाजशास्त्री विचारधारा का विधिशास्त्री नहीं है? तो इसमें से आस्टिन ही नहीं है, क्योंकि आस्टिन जो है यह विश्लेषणवादी विचारधारा के प्रतिपादक थे, और बाकी इहरिंग, रास्को पाउंड और ड्यूगिट ये सब जो है समाजशास्त्री विचारधारा के फॉलोअर थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन विधिशास्त्र की समाजशास्त्री शाखा से संबंधित है? तो समाजशास्त्री शाखा से संबंधित इसमें रास्को पाउंड है, बाकी सैविनी, सावेंड, अरस्तु ये सब नहीं है। नेक्स्ट है, किस विधिशास्त्री को डार्विन से पूर्व डार्विनवादी और समाजशास्त्रियों से पूर्व समाजशास्त्री कहा जाता है? तो यह जो कहा जाता है सैविनी को, और सैविनी जो है यह ऐतिहासिक विचारधारा के ऐतिहासिक विचारधारा के ये प्रतिपादक थे।
नेक्स्ट, विधि में न्यूनतम नैतिकता होनी चाहिए, यह किसका मानना है? तो विधि में न्यूनतम नैतिकता होनी चाहिए ऐसा कहना है लॉर्ड डेवलिन का। इनके अनुसार जब विधि में कम से कम नैतिकता होगी तभी वो एक बेहतर विधि बन सकती है। अगर हम ऑस्टिन को देखते हैं, बेंथम को देखते हैं, तो वो सब कहते हैं कि विधि और नैतिकता में कोई संबंध नहीं है, इन्हें बहुत अलग अलग होना चाहिए, क्योंकि विधि और नैतिकता जब एक साथ रहेंगी तो एक अच्छी विधि नहीं बन सकती है और उससे लोगों को न्याय नहीं मिल सकता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन समाजशास्त्री विचारधारा का समर्थक नहीं है? तो इसमें से रास्को पाउंड हैं, ड्यूगिट हैं, इहरिंग हैं, लेकिन बेंथम जो है यह समाजशास्त्री विचारधारा के नहीं हैं, बल्कि बेंथम जो है यह विश्लेषणवादी विचारधारा के समर्थक हैं और इन्होंने उपयोगितावाद एक सिद्धांत प्रतिपादित किया है या सुखवाद का सिद्धांत इन्होंने प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट, प्रख्यात निबंध determining ratio decidendi of a case, इसके लेखक कौन हैं? तो इस जो निबंध है या यह जो लेख है इसके लेखक हैं गुडहार्ट। तो गुडहार्ट ने इसको लिखा है और इसमें जो है उन्होंने सामंड के विनिश्चय आधार अर्थात रेशियो डेसिडेंडी सिद्धांत की आलोचना की है और यह कहा है कि वस्तुतः न्यायालय के द्वारा प्रतिपादित हर सिद्धांत या निर्णय आधार जो है वह नहीं होता है, इसलिए निर्णय के किसी विशेष भाग को उद्धृत करके या उदाहरण दे के उसे विनिश्चय आधार कहना सही नहीं होगा। आगे ये यह भी कहते हैं कि न्यायाधीश द्वारा किसी वाद के तथ्यों के आधार पर निकाला गया निष्कर्ष जो है ही वह उस जो केस है उसका विनिश्चय आधार होता है। अर्थात हम किसी निर्णय आधार को या विनिश्चय आधार को पहले से ही मानकर के निर्णय नहीं दे सकते हैं और न्यायाधीश जो है किसी तथ्य के आधार पर अगर निर्णय देता है तो वही उसके निर्णय का आधार होता है। तो नेक्स्ट, कौन सी विचारधारा यह अध्ययन करती है उन शक्तियों का, अर्थात एक विचारधारा है यह उन शक्तियों का जो है अध्ययन करती है जिनका जो है प्रयोग न्यायाधीशों द्वारा निर्णय लेने में किया जाता है। तो यह जो है यथार्थवादी विचारधारा है और यथार्थवादी विचारधारा उन शक्तियों का अध्ययन करती है जो न्यायाधीशों को निर्णय लेने में प्रभावित करते हैं। जबकि जब समाजशास्त्री विचारधारा है यह समाज पर प्रभाव क्या पड़ेगा विधि का, इसका अध्ययन करती है और यथार्थवादी विचारधारा को समाजशास्त्री विचारधारा का विपरीत माना जाता है, अर्थात ये जो है एक दूसरे के विपरीत हैं। और इस विचारधारा को का जो प्रतिपादक हैं वह जेरोम फ्रैंक जेरोम फ्रैंक्स हैं। यथार्थवादी विचारधारा के प्रतिपादक जेरोम फ्रैंक हैं। अर्थात इसमें पूछा जाता है कि इसके प्रतिपादक कौन हैं और एक प्रश्न और पूछा जाता है कि यथार्थवाद जो है इसके आध्यात्मिक गुरु कौन हैं? तो आध्यात्मिक गुरु जो है होम्स हैं। होम से घर होता है अर्थात और यथार्थवादी जो है इनका जो मूल है यहीं से निकल के आया है, होम से ही, और प्रतिपादन किया है, निकाला है इसे जेरोम फ्रैंक ने। तो आप कुछ न कुछ इस तरह से अपना तर्क लगाए रखेंगे तो याद रहेंगी ये सब चीज़ें।
नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय विधि का विकास राज्यों की रीतियों के द्वारा भी होता है और इसे क्या कहा जाता है? अर्थात ऐसे जो विधियां अंतर्राष्ट्रीय विधियां हैं जिनका विकास रीतियों के द्वारा होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो है अंतर्राष्ट्रीय रूढ़ विधि कहा जाता है। नेक्स्ट, न्याय कभी दिया नहीं जा सकता है, यह एक कठिन कार्य होता है और इसे प्राप्त करना होता है। तो यह जो है किसने कहा है या यह किसने धारित किया है? तो ऐसा मानना जो है फ्रेडरिक का है। और फ्रेडरिक ने कहा है कि न्याय की प्रकृति और न्याय की जो व्याख्या करते हुए इन्होंने कहा था कि न्याय जो है कभी दिया नहीं जाता, क्योंकि न्याय देना एक बहुत कठिन कार्य होता है, इसलिए न्याय को दिया नहीं जाता बल्कि इसे पाना होता है। नेक्स्ट, रोमन विधि से राज्य उत्तराधिकार के नियम को प्रथम बार किसके द्वारा समाविष्ट किया गया था? तो यह जो है सबसे पहले ग्रोसियस के द्वारा या ह्यूगो ग्रोसस के द्वारा समाविष्ट किया गया था। और ह्यूगो ग्रोसस जो है यह अंतर्राष्ट्रीय विधि के जनक भी माने जाते हैं। और इनका यह मानना था कि यह जो राज्य है, राज्य जो है स्वतंत्र लोगों का एक पूर्ण संघ है जो अपने अधिकारों और सामान्य हितों के लिए एक साथ जुड़े होते हैं। अर्थात ऐसे जो राज्य हैं, ऐसे जो लोग हैं जो एक साथ जुड़े हुए हैं, उनका एक संघ ही राज्य कहलाता है। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि लोकनीति एक अनियंत्रित घोड़ा है? तो यह कथन बहुत बार पूछा गया है कि लोकनीति एक अनियंत्रित घोड़ा है, यह कथन किसका है? तो यह कथन न्यायाधीश बोरो का है। नेक्स्ट, सही सुमेलित करने के लिए यहाँ दिया गया है और ये इसमें सही सुमेलित हैं सब। पहला है हेनरी मैन। तो हेनरी मैन जो है यह ऐतिहासिक विचारधारा के विधिशास्त्री थे। ह्यूगो ग्रोसस यह नैतिक विचारधारा से संबंध रखते थे। और बेंथम जो है यह विश्लेषणवादी विचारधारा से थे। और होम्स जो है यह यथार्थवादी विचारधारा से थे। अभी हमने बताया भी कि होम्स को यथार्थवादी विचारधारा का आध्यात्मिक जो है पिता माना जाता है, जबकि जेरोम फ्रैंक जो है ये इसके प्रतिपादक थे इस विचारधारा के। नेक्स्ट, सही सुमेलित करने के लिए फिर से वही है, सुमेलित करने के लिए भी बहुत बार प्रश्न दिया जाता है, तो इसलिए आप चीज़ों का अगर ध्यान रहेगा तो सुमेलित अपने आप कर लेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। तो लोक चेतना का जो सिद्धांत है यह सैविनी के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। दूसरा है, न तो लोक और न राज्य अकेले विधि का स्रोत हैं, तो यह जो कथन है वह पुचता का है। नेक्स्ट है, प्रगतिशील समाज हैसियत से संविदा की ओर, अर्थात पारिस्थिति से संविदा की ओर जो सिद्धांत था वह हेनरी मैन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। और चौथा है, राज्य के कृत्यों के अल्पीकरण का जो सिद्धांत है यह ड्यूगिट के द्वारा दिया गया था।
नेक्स्ट है सुमेलित करने के लिए, तो इसमें सामाजिक समेकता का सिद्धांत जो प्रतिपादित किया था वह ड्यूगिट के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। दूसरा है वैज्ञानिक प्रमाणवाद, तो इसके जो प्रतिपादक थे वह ऑगस्ट काम्टे हैं। और लोक चेतना का सिद्धांत के प्रतिपादक सेविनी हैं। और a plea of for the constitution ये और इसके जो प्रतिपादक हैं वह ऑस्टिन हैं। तो थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है इसमें, ठीक से टाइप नहीं हुआ है, तो आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं, कहीं नोट कर लीजिएगा इसे तो आसान रहेगा। नेक्स्ट है सामाजिक संविदा एक ऐतिहासिक तथ्य नहीं है बल्कि यह युक्ति की एक काल्पनिक बात है। यह जो कथन है यह किसका है? तो यह कथन लॉक का है। इन्होंने कहा कि सामाजिक संविदा एक ऐतिहासिक तथ्य नहीं है बल्कि यह युक्ति की एक काल्पनिक बात है। है सामाजिक अभियांत्रिकी अर्थात सोशल इंजीनियरिंग के प्रतिपादक रास्को पाउंड हैं। सामाजिक समेकता, तो सामाजिक समेकता के जो प्रतिपादक हैं वह ड्यूगिट हैं। सामाजिक उपयोगितावाद, इसके प्रतिपादक जो है इहरलिच हैं। और वैज्ञानिक प्रत्यक्षवाद के प्रतिपादक हैं ऑगस्ट काम्टे। नेक्स्ट है फिर से सुमेलित करने के लिए, इसमें है उपयोगितावादी व्यक्तिवाद, तो उपयोगितावादी व्यक्तिवाद जो सिद्धांत है इसके प्रतिपादक ड्यूगिट हैं, वो बेंथम हैं। और सामाजिक अभियांत्रिकी सोशल इंजीनियरिंग रास्को पाउंड हो गए, सामाजिक समेकता ड्यूगिट हैं और सामाजिक उपयोगितावाद इहरिंग है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसे आंग्ल विधि का जनक कहा जाता है या आंग्ल विधिशास्त्र या अंग्रेजी विधिशास्त्र का जनक ऑस्टिन को कहा जाता है। और ऑस्टिन ने जो है विश्लेषणवादी विचारधारा का प्रतिपादन किया था। नेक्स्ट है सुमेलित करने के लिए, तो इसमें है प्राकृतिक विधि का पुनरुज्जीवन से संबंधित है स्टेमलर, उपयोगितावादी व्यक्तिवाद से संबंधित हैं बेंथम, समाजशास्त्री विचारधारा से संबंधित है हर्बर्ट स्पेंसर और ऐतिहासिक विचारधारा से संबंधित हैं हीगल। नेक्स्ट फिर से है वही सुमेल करने के लिए है, तो ऐतिहासिक विचारधारा से पुश्ता संबंधित हैं, समाजशास्त्री से ऑगस्ट काम्टे हैं, प्राकृतिक विधि से एक्विनास हैं और विश्लेषणवादी विचारधारा से बेंथम हैं। नेक्स्ट है सुमेलित करने के लिए, तो लोक चेतना का सिद्धांत सैविनी के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। मूल मानक यह जो है केल्सन से संबंधित है। और जीती जागती विधि अर्थात लिविंग लॉ यह जो है इहरलिच का सिद्धांत है, यह इहरलिच के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। और सामाजिक अभियांत्रिकी का सिद्धांत रास्को पाउंड के द्वारा प्रतिपादित किया गया था।
नेक्स्ट है सही सुमेलित करने के लिए, तो सुख दुख का सिद्धांत यह बेंथम से संबंधित है। सामाजिक अभियंत्रण, सामाजिक नियंत्रण यह जो है इहरिंग का सिद्धांत है, जबकि सामाजिक अभियंत्रण अगर होता, इंजीनियरिंग होता तो वह का। और समादेश अर्थात संप्रभु का समादेश ही विधि है, ये ऐसा मानना था ऑस्टिन का। और इनका ये कहना था कि संप्रभु, समादेश और सस्ती यह किसी विधि के तीन अंग होते हैं। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे देखेंगे अभी हम इनका। और सामाजिक सम्यकता का सिद्धांत संबंधित ड्यूगिट हैं। नेक्स्ट फिर से सुमेलित करना है। मांडेस्क्यू जो है यह फ्रांस के रहने वाले थे, इहरिंग जर्मनी के रहने वाले थे, और इहरलिच जो है यह ऑस्ट्रिया के थे, हंगरी के, और रास्को पाउंड जो है यह अमेरिका के रहने वाले थे। नेक्स्ट है ऑस्टिन की एक पुस्तक है the province of jurisprudence determined. तो यह जो पुस्तक है यह क्या है? तो यह जो एक पुस्तक है उसने लंदन विश्वविद्यालय में अपना एक व्याख्यान दिया था और उसी व्याख्यान को जो लेखबद्ध किया था और एक पुस्तक का रूप दिया गया था। तो यह जो पुस्तक है वही जो लंदन विश्वविद्यालय में उसका व्याख्यान है, वही जो व्याख्यान है उसका संकलन the province of jurisprudence determined नाम से यह पुस्तक बनाई गई है। नेक्स्ट है कानून पाया जाता है बनाया नहीं जाता है। तो यह किस विचारधारा से संबंधित है, यह अवधारणा किससे संबंधित है? तो यह ऐतिहासिक विचारधारा से संबंधित है कि कानून जो है यह पाया जाता है लोगों के बीच, यह बनाया नहीं जाता है। नेक्स्ट, विधिशास्त्र विधि के आवश्यक सिद्धांतों का वैज्ञानिक संश्लेषण है, यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है कि विधिशास्त्र विधि के आवश्यक सिद्धांतों का वैज्ञानिक संश्लेषण है, यह है सी के एलन का। नेक्स्ट, विधिशास्त्र विधि के ज्ञान का दार्शनिक पक्ष है, तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है वह सिसरो का है कि विधिशास्त्र जो है विधि के ज्ञान का एक दार्शनिक पक्ष है। नेक्स्ट है विधिशास्त्र मानवीय और दैवीय वस्तुओं का ज्ञान है, न्याय व अन्याय का विज्ञान है। तो यह जो कथन है यह किसका है? तो यह कथन अल्पियन का है। अल्पियन ने कहा था कि विधिशास्त्र मानवीय और दैवी वस्तुओं का ज्ञान है तथा न्याय और अन्याय का विज्ञान है। नेक्स्ट है विधि राष्ट्र के साथ पैदा होती है, उसी के साथ बढ़ती है और उसके विघटन के साथ समाप्त हो जाती है, और यह इसकी विशेषता है। तो यह किसका कथन है? तो यह कथन जो है सैविनी का है, और सैविनी जो है ऐतिहासिक विचारधारा के प्रतिपादक थे। और ऐतिहासिक विचारधारा के दो प्रमुख विधिशास्त्री हैं, एक सैविनी है और एक हेनरी मेन है।
नेक्स्ट है, कुछ समाजों में का लक्षण है कि वे विधि का विकास परिकल्पना, साम्य तथा विधायन के माध्यम से करते हैं। तो यह कथन किससे संबंधित है? तो यह जो कथन है वह प्रगतिशील समाज से है, क्योंकि प्रगतिशील समाज में क्या होता है कि जो उसका विधि का विकास होता है वहाँ पे परिकल्पना, साम्य, विधायन और रूढ़ियाँ तमाम इस तरह की बातें उसमें शामिल होती हैं और वह समय के साथ अपनी विधियों को बनाते हैं और उसमें परिवर्तन करते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक वैध प्रथा का आवश्यक तत्व नहीं है? तो किसी प्रथा का एक आवश्यक तत्व है कि वह प्राचीन होना चाहिए और निरंतर काल से उसका शांतिपूर्वक उपयोग होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये तीनों बातें जो है एक वैध प्रथा का आवश्यक तत्व हैं, लेकिन अनिश्चितता जो है ये उसकी आवश्यक तत्व नहीं है। नेक्स्ट है, निर्वचन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा न्यायालय कानून का अर्थ उस अधिकृत प्रारूप के माध्यम से निश्चित करने का प्रयास करते हैं जिसमें वह व्यक्त किया गया है। तो यह जो कथन है यह किसका है? तो यह कथन है सामंड का। और सामंड ने जो है निर्वचन के संबंध में ऐसा कथन यह कहा था कि निर्वचन ऐसी एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा न्यायालय जो है कानून का अर्थ स्पष्ट करते हैं और उस अधिकृत प्रारूप के माध्यम से निश्चित करने का उसका अर्थ जो है निश्चित करने का प्रयास करते हैं जिसमें वह व्यक्त किया गया है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस विधिशास्त्री ने इस बात पर जोर दिया है कि हम किसी वस्तु को तब तक नहीं समझ सकते जब तक हम यह न जान लें कि वह क्या करती है? तो जो कथन है यह रास्को पाउंड का है और रास्को पाउंड जो है यह समाजशास्त्री विचारधारा के विधिशास्त्री हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने विधि स्रोतों का विभाजन औपचारिक स्रोत और तात्विक स्रोत के रूप में किया है? यह जो है सामंड के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है, सामंड के अनुसार विधि के जो विधिक स्रोत हैं इसमें है विधि के द्वारा मान्यता प्राप्त होते हैं, तो यह सही है। दूसरा है, विधि द्वारा कोई प्रारूपिक मान्यता नहीं होती है, तो यह कथन सही नहीं है। तीसरा है, विधि का प्रवर्तन मध्यवर्ती होता है, तो यह भी सही नहीं है। और चौथा है, एकमात्र द्वार है जिससे होकर नए सिद्धांत को विधि में प्रवेश मिल सकता है। तो इस प्रकार से यह जो है पहला और यह चौथा, ये जो दोनों कथन हैं एक और चार, यही सही हैं। अर्थात जो विधि के जो स्रोत हैं वह विधि द्वारा मान्यता प्राप्त होते हैं और दूसरी बात यह है कि जो विधि के स्रोत हैं वह एकमात्र द्वार हैं जिससे होकर नए सिद्धांतों को विधि में प्रवेश मिल सकता है। तो एक और चार सही है। नेक्स्ट है, विधि के स्रोत का निम्नलिखित वर्गीकरण किसने किया है? तो यह वर्गीकरण है बंधनकारी स्रोत और अनुनयी स्रोत। तो इन दो रूपों में जो इसका वर्गीकरण है यह कीटन के द्वारा किया गया है।
नेक्स्ट है विधिज्ञों की राय, अर्थात जो विधि विशेषज्ञ हैं या विधिशास्त्री हैं तो उनकी जो राय है वह किस प्रकृति की होती है? तो यह जो राय है यह विधि का स्रोत नहीं होता है, अर्थात ये चौथा विकल्प जो विधिज्ञों की जो राय है वह विधि का कोई स्रोत नहीं है। बाकी नेक्स्ट, विधि के स्रोतों का विवेचन करते हुए निम्नलिखित में से किसने कहा है कि न्यायालय जो है संविधि के मृत शब्दों में जान फूंकने का कार्य करते हैं? तो यह जो कथन है वह ग्रे का है और ग्रे ने यह जो स्टेटमेंट है अपनी पुस्तक nature and sources of law में कहा है कि न्यायालय संविधि के मृत शब्दों में जीवन फूंकने का कार्य करते हैं। नेक्स्ट, रूढ़ि का समाज के साथ वही संबंध है जो कि विधि का राज्य के साथ है। तो यह जो कथन है यह किसका है? तो यह कथन सामंड का है। नेक्स्ट है, कोई स्थानीय रूढ़ि है वह विधि के स्रोत में स्रोत में विधिमान्य हो सकती है और पवित्र है, तो इसके लिए प्राचीनता तो एक आवश्यक तत्व ही है। इसके अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन सी अपेक्षाएं पूरी होनी चाहिए? तो किसी रूढ़ि को एक विधि के रूप में मान्यता प्राप्त होने के लिए वह एक प्राचीन होनी चाहिए, अर्थात लंबे बहुत पुराने समय से उसको मान मान्यता होनी चाहिए, वो फॉलो हो रही है। दूसरी बात है कि वह युक्तियुक्त हो और तीसरी बात है कि वह जो संविधान है वहाँ का मूल विधि है उससे अनुरूप होनी चाहिए, उसके विरोध में नहीं होनी चाहिए। तो इस प्रकार की ये तीन जो शर्तें हैं वह पूरी होनी चाहिए, अर्थात जो एक और दो है ये शर्तें उसमें पूरी होनी चाहिए। नेक्स्ट है, रूढ़ि विधायन से पूर्वगामी होती है अतः उससे श्रेष्ठ होती है तथा विधायन को रूढ़ि के सिद्धांतों के अनुरूप होना चाहिए। तो यह सिद्धांत किसका मूल लक्षण है? तो यह जो है ऐतिहासिक विचारधारा का मूल लक्षण है, क्योंकि ऐतिहासिक जो विचारधारा है इसका यह मानना है कि जो प्राचीन काल से विधियां चली आ रही हैं वही जो है विधि है, रूढ़ियों को ही यह विधि मानने पर बल देता है। और इसका यह भी मानना है कि विधि बनाई नहीं जाती है बल्कि यह पाई जाती है और यह समाज में व्याप्त होती है, इसे बनाने की ज़रूरत नहीं होती है। और यही विचारधारा है कि संहिताकरण का विरोध करता है कि जो विधियां हैं उनका जो संहिताकरण नहीं किया जाना चाहिए, उनको अधिनियमित नहीं किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है, रूढ़ि वास्तविक विधि का एक लक्षण है और उसकी उत्पत्ति का आधार नहीं है, यह किसने कहा था? यह जो है कहा गया है कि जो रूढ़ि है वह वास्तविक विधि का ही एक लक्षण है, बल्कि उसकी उत्पत्ति का कोई आधार नहीं है। तो यह कथन जो है सैविनी ने कहा था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा रूढ़ि का आवश्यक तत्व नहीं है? तो पहला है कि रूढ़ि जो है निश्चित होनी चाहिए, यह सही है। दूसरा है स्मरण स्मरणातीत काल से उसका उपयोग किया जा रहा हो, तो यह भी सही है। दूसरा है कि वह युक्तियुक्त होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये तीनों कथन सही हैं, मौलिकता के बारे में उसके कोई प्रावधान नहीं है।
नेक्स्ट, विधिमान्य रूढ़ि के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? तो पहला है वह पुरातन हो, तो यह सही है, अर्थात वह प्राचीन होनी चाहिए। दूसरा है उसका जो प्रयोग है शांतिपूर्वक किया जा रहा हो लंबे समय से, यह भी सही है। और वह एक निश्चित हो तथा एक रूप हो, तो ये भी सही है। वह न्यायिक रूप से मान्यता प्राप्त हो, यह कथन सही नहीं है, बल्कि वह संविधि के अनुरूप होनी चाहिए, न्यायिक रूप से मान्यता का कोई उसका अर्थ नहीं है। नेक्स्ट है सैविनी ने संप्रेक्षित किया है कि, अर्थात यहाँ सैविनी का यह मानना है कि जो विधायन के पूर्व रूढ़ि का स्थान होता है, अर्थात जो रूढ़ियाँ होती हैं वह विधायन से ऊपर होती हैं। दूसरी बात इन्होंने कहा कि रूढ़िगत व्यवहार के अनुकूल विधायन होना चाहिए, जबकि सामान्य यह नियम है कि विधायन के अनुरूप रूढ़ियाँ होनी चाहिए, लेकिन सैविनी का मानना इससे उल्टा है। उनका यह मानना है कि विधायन के अनुरूप रूढ़ि के अनुरूप विधायन होना चाहिए। और तीसरी बात है कि रूढ़ि जो है विधायन से महत्वपूर्ण नहीं हो सकती, तो यह तो उनका हो ही नहीं सकता क्योंकि वो रूढ़ि के बहुत प्रबल समर्थक हैं। तो उनका यह कहना है कि जो रूढ़ि है वह विधायन से ऊपर है, तो यह यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो विधायन है वह रूढ़ि से महत्वपूर्ण है, तो यह कथन सही नहीं है। और चौथा है कि रूढ़ि जो है वह विधायन से वरिष्ठ होती है। तो इस प्रकार से एक, दो और चार ये विकल्प सही होगा, एक, दो और चार, जबकि तीसरा विकल्प सही नहीं होगा जिसमें रूढ़ि को के ऊपर जो है विधायन को मान्यता दी जाती है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन रूढ़ि का आवश्यक तत्व नहीं है? तो इसमें से रूढ़ि का आवश्यक तत्व है प्राचीनता होनी चाहिए, निश्चितता होनी चाहिए और शांतिपूर्वक उसका उपयोग किया जा रहा हो। तो यह जो है तीन आवश्यक तत्व हैं, लेकिन असंगत असंगतता जो है उसका आवश्यक तत्व नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक विधिक रूढ़ि का आवश्यक तत्व नहीं है? अर्थात एक वैध रूढ़ि का जो आवश्यक तत्व है वह इसमें से क्या नहीं है? तो इसमें पहला है निरंतरता होनी चाहिए, यह कथन सही है। निश्चितता होनी चाहिए और सुसंगत होना चाहिए, लेकिन यह मौलिकता जो है उसका आवश्यक तत्व नहीं है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन रूढ़ि का आवश्यक तत्व नहीं है? फिर से वही क्वेश्चन है, निश्चितता है, युक्तियुक्तता है और निरंतरता है। तो सरकार का जो अनुमोदन है यह इसका आवश्यक तत्व नहीं है। नेक्स्ट है एक रूढ़ि है जिसकी प्राधिकारिता जो है उसकी स्वीकृति तथा बाध्य होने वाले पक्षकारों के मध्य करारों में शामिल किए जाने पर सशर्त आधारित होती है। तो एक सामान्य रूढ़ि नहीं है, यह विधिक रूढ़ि भी नहीं है और स्थानीय रूढ़ि भी नहीं है। अर्थात दो पक्षकार हैं, वह किसी रूढ़ि के द्वारा स्वयं को बाध्य करते हैं उसका पालन कर, फॉलो करने के लिए या उसके अनुरूप कार्य करने के लिए। तो यह जो है एक अभी या अभिसमयात्मक या कन्वेंशनल जो है रूढ़ि है। नेक्स्ट है एक पूर्व निर्णय के अंतर्गत कही गई या की गई वह प्रत्येक बात शामिल है जो पश्चातवर्ती आचरण के लिए एक नियम प्रस्तुत करती है। तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है वह सामंड का है।
नेक्स्ट है, विधि के स्रोतों की विवेचना करते हुए निम्नलिखित में से कौन कहता है कि न्यायालय संविधि के मृत शब्दों में जीवन फूंकने का काम करते हैं? तो यह जो कथन है वह ग्रे का है कि न्याय। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन देश निर्णीतानुसरण के सिद्धांत का पालन करता है? अर्थात जो न्यायालय के निर्णय है उसी के सिद्धांत का पालन करता है और वहाँ पे कोई लिखित विधि नहीं है, तो ऐसा जो देश है वह इंग्लैंड है। नेक्स्ट है, न्यायालय केवल विधि की खोज ही नहीं करते हैं बल्कि वे विधि का निर्माण भी करते हैं। तो यह जो कथन है किसका है? यह कथन ग्रे का है। ग्रे, इन्हीं का यह भी कथन है कि जो न्यायालय है वह संविधि के मृत शब्दों में जीवन फूंकते हैं, और इन्हीं का यह कथन है कि न्यायाधीश विधि की खोज ही नहीं करते हैं बल्कि वे विधि का निर्माण भी करते हैं। तो यह जो है यथार्थवादी विचारधारा के हैं। नेक्स्ट, विधि वह है जो न्यायाधीश घोषित करते हैं। तो फिर से वही क्वेश्चन है, तो इसके जो विचारक का यह मत है वह ग्रे हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन इस बात का समर्थक नहीं है कि जो न्यायाधीश हैं वह विधि का सृजन करते हैं? तो इसमें से होम्स हैं, ग्रे हैं और हार्ट हैं। यह यह मानते हैं कि जो न्यायाधीश हैं वही विधि का जो है सृजन करते हैं, लेकिन ड्वार्किन का मानना यह नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन न्यायिक पूर्व निर्णय के घोषणात्मक सिद्धांत का समर्थक नहीं है? तो अर्थात न्यायिक पूर्व निर्णय के घोषणात्मक जो सिद्धांत है उसका समर्थक जो है ग्रे नहीं करता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन न्यायिक पूर्व निर्णय के घोषणात्मक सिद्धांत के समर्थक नहीं है? तो वही क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया है, तो इसमें से ग्रे जो है इसके समर्थक नहीं है। तो दोस्तों इस प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन, तो पहला है, मेरे विचार में पूर्व निर्णय का पालन एक नियम होना चाहिए न कि एक अपवाद होना चाहिए। तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है यह कार्डोजो का है, और इनका यह मानना है कि जो न्यायालय का पूर्व निर्णय होता है वह एक नियम के रूप में उसका पालन किया जाना चाहिए, किसी अपवाद के रूप में उसका पालन नहीं किया जाना चाहिए। पूर्व निर्णय के आबद्धकारी बल को नष्ट या कमज़ोर किया जाता है। तो अगर कोई पूर्व निर्णय है न्यायालय का तो उसका जो प्रभाव होता है वो बाध्यकर होता है। बाद के न्यायालय या जूनियर जो अधीनस्थ न्यायालय हैं उनके द्वारा उसका पालन किया जाना बाध्यकारी होता है, लेकिन इस बाध्यकारी बल को नष्ट कर दिया जाता है या कमज़ोर कर दिया जाता है तो उसके कुछ नियम हैं, किन नियमों के द्वारा उसे नष्ट या कमज़ोर किया जाता है। तो इसे जो है निराकृत निर्णय के द्वारा, अर्थात एक निर्णय किसी न्यायालय के द्वारा एक बार किया दिया गया है और इसे अपील में चुनौती दी गई है हायर कोर्ट के यहाँ, तो जब इस निर्णय को हायर कोर्ट के द्वारा इसे निराकृत कर दिया जाता है तो यह जो निर्णय का बल है वह कमज़ोर हो जाता है या नष्ट हो जाता है। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका यह है कि पूर्व निर्णय से भिन्न आधार पर अगर उसको पुष्ट कर दिया जाता है, अर्थात इस न्यायालय के इस निर्णय को किसी इस हायर जुडिशरी के द्वारा इसे पुष्ट कर दिया जाए या इसको परिवर्तित कर दिया जाता है या इससे भिन्न कोई निर्णय पारित कर दिया जाता है, तब भी इसका प्रभाव ख़त्म हो जाता है या कमज़ोर हो जाता है। तीसरा है संविधि से अनभिज्ञता दिखाकर, और उसके बाद है पूर्व निर्णय को बार बार हायर जुडिशरी हायर कोर्ट में चुनौती देकर, और उच्चतम न्यायालय के पूर्व निर्णय से अगर यह असंगत है तब भी यह कमज़ोर हो जाता है या निराकृत या नष्ट हो जाता है। तो इस प्रकार से जो है यह दूसरा विकल्प इसमें सही होगा। नेक्स्ट है, क्या आप जानते हैं कि न्यायाधीश किस प्रकार विधि का निर्माण करते हैं? ठीक वैसे ही करते हैं जैसे एक व्यक्ति अपने कुत्ते के लिए विधि का निर्माण करता है। तो न्यायाधीश निर्मित विधि के विषय में यह कथन किस विद्वान का है? तो यह जो है कथन जेरमी बेंथम का है, और जेरमी बेंथम ने कहा है कि न्यायाधीश के द्वारा जो विधि निर्मित की जाती है, बता दें कि न्यायाधीश के द्वारा निर्मित विधि की जो मान्यता है उसे यथार्थवादी विचारधारा के यथार्थवादी विचारधारा के जो विधिशास्त्री हैं उनका यह समर्थन यह बात कर रहता है कि जो न्यायाधीश हैं वही विधि निर्माता हैं और विधानमंडल के सदस्यों को वो विधि निर्माता नहीं मानते हैं। तो उस उसके विरोध में जेरमी बेंथम हैं कि जैसे एक व्यक्ति अपने कुत्ते के लिए विधि का निर्माण करता है उसी प्रकार से न्यायाधीश जो है वो विधि का निर्माण करते हैं। इसलिए ये जो है इस सिद्धांत के, इस मान्यता के आलोचक हैं जेरमी बेंथम। नेक्स्ट है कथन ए, विनिश्चय आधार बाध्यकारी होता है। तो यह जो कथन है यह सही है, क्योंकि जो एक न्यायालय का जो विनिश्चय होता है या उसका पूर्व निर्णय होता है उसमें बाध्यकारी बल होता है, उसका अवहेलना नहीं की जा सकती और उसके जो लोअर कोर्ट हैं उसको उसे मानना आवश्यक है। और कारण आर है कि इतिरोक्ति बाध्यकारी नहीं होती है। तो यह कथन भी सही है कि जो इतिरोक्ति है वह बाध्यकारी नहीं होती है। तो इसको हम देखते हैं कि ये जो दोनों कथन सही हैं, लेकिन जो आर है वह ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो इस प्रकार से जो बी, बी वाला विकल्प है यही सही होगा। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित विधि भारत राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर आबद्धकर है, लेकिन उच्चतम न्यायालय अपने निर्णयों से खुद आबद्ध नहीं है। यह निर्णय उच्चतम न्यायालय ने किस केस में दिया था? तो Bengal immunity immunity company limited बनाम बिहार राज्य का एक केस आया था। इस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि जो सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय है वह सभी न्यायालयों पर आबद्धकर होगा, उनके ऊपर बाध्यकारी होगा, लेकिन जो सर्वोच्च न्यायालय है वह अपने निर्णय से बाध्य नहीं है, वह अपने निर्णय में परिवर्तन कर सकता है या उसके विपरीत जाके कोई फैसला सुना सकता है। नेक्स्ट, पूर्व निर्णय के रूप में निम्नलिखित में से क्या बाध्यकारी है? तो यहाँ पे पूर्व निर्णय के रूप में जो बाध्यकारी होता है वह निर्णयाधार बाध्यकारी होता है, ये इतिरोक्त जो है यह बाध्यकारी नहीं होता है। नेक्स्ट, कथन ए है पूर्व निर्णय एक खान में सोने की तरह होता है, कारण यह विधि रिपोर्टों में तलाशा जाता है। तो यहाँ पे जो कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन जो कारण है वह कथन की सही स्पष्टीकरण नहीं है। क्या अर्थ है?
तो इसका अर्थ यह है कि जब किसी न्यायिक निर्णय के द्वारा विधि के किसी सिद्धांत की जो है व्याख्या की जाती है या उसको प्रतिपादित किया जाता है, तब वह एक पूर्व निर्णय के रूप में न्यायालयों का मार्गदर्शन करता है। अर्थात जो पूर्व निर्णय होता है वह किसी निर्णय देते समय जो जो बाद के न्यायालय हैं उनका मार्गदर्शन करता है और जो निर्णय होते हैं उनको जो है उनका अनुसरण किया जाता है। और उच्च पीठ का या उच्च जो वरिष्ठ न्यायालय हैं उनके जो निर्णय हैं वह बाध्यकारी प्रकृति के होते हैं और ऐसे निर्णयों को विधि रिपोर्टों में जो है प्रकाशित किया जाता है और इसलिए इनका जो है मार्गदर्शन के लिए इनको विधि रिपोर्टों में भी तलाश इनकी की जाती है। तो इस प्रकार से ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन जो ए है वो आर जो है वो ए की सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट, सर्वोत्तम उत्तर बताइए। तो यहाँ पे सर्वोत्तम उत्तर पूछा है कि कौन सा है। तो पहला है इतिरोक्त में बाध्यकारी बल नहीं होता है, तो यह कथन सही है। दूसरा है किसी मामले के विनिश्चयाधार में बाध्यकारी बल होता है, तो यह भी सही है। तीसरा है न तो विनिश्चयाधार न ही इतरोक्त में बाध्यकारी बल होता है, तो यह कथन गलत है। और विनिश्चयाधार तथा इतरोक्ति दोनों में बाध्यकारी बल होता है, तो यह भी गलत है क्योंकि केवल विनिश्चयाधार में बाध्यकारी बल होता है, इतरोक्त में नहीं होता है। तो इस प्रकार से जो पहला है और दूसरा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन विनिश्चय आधार का गलत अर्थ है? तो पहला है विनिश्चय का कारण, यह कारण है तो यह जो है विनिश्चय में शामिल होता है, तो यह सही है। विनिश्चय में प्रतिपादित विधि के सभी सिद्धांत, तो यह जो है विनिश्चय आधार का गलत अर्थ है, तो यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर है। तीसरा है न्यायाधीश के द्वारा चुना हुआ विधि का नियम जिस पर विनिश्चय आधारित है, तो यह भी इसका गलत अर्थ नहीं है, अर्थात यह जो है विनिश्चय आधार का सही अर्थ है। और चौथा है विधि का नियम जिसे दूसरे बाध्यकारी मानते हैं, तो यह भी सही है, एक विनिश्चय को बाध्यकारी हो माना जाता है। अब आगे देखते हैं कि डायस के अनुसार विनिश्चय आधार और के तीन अर्थ लगाए जाते हैं। तो इसके अनुसार विनिश्चय का एक कारण होता है, न्यायाधीश द्वारा चुना हुआ विधि का एक नियम होता है जिस पर जो है विनिश्चय या निर्णय आधारित होता है। तो पहला कारण हो गया जिस पर जिसके कारण जो है विनिश्चय दिया गया है या निर्णय दिया गया है। दूसरा है न्यायाधीश के द्वारा चुना हुआ विधि का एक नियम है जिस पर कोई जो निर्णय है वह आधारित है, तो यह दूसरे नंबर पे हो गया। और तीसरा है विधि का नियम जिसे दूसरे जो है बाध्यकारी मानते हैं, तो यह जो है किसी भी पूर्व निर्णय का तीन आवश्यक तत्व हैं, ये बी इसमें नहीं आता है।
नेक्स्ट है सही उत्तर बताइए। तो इसमें पूछा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर बताइए। तो पहला है जो पूर्व निर्णय है इनका सृजन न्यायाधीशों के द्वारा किया जाता है। तो यह कथन सही है क्योंकि जो पूर्व निर्णय है वह न्यायालय के द्वारा दिया जाता है, न्यायाधीशों के द्वारा दिया जाता है, तो यह सही है। और दूसरा है यदि कोई पूर्व निर्णय किसी अधिनियम से असंगत है तो वह आबद्धकर या आबद्धकारी नहीं होता है, तो यह भी कथन सही है। तीसरा है कभी कभी विधायन द्वारा भी पूर्व निर्णय का सृजन किया जाता है, तो ये तीसरा कथन सही नहीं है। यहाँ पे एक और दो यही केवल सही हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला है एक सिविल जज का निर्णय उसी न्यायालय के अन्य सिविल जज पर बाध्यकारी है, तो ये पहला ही विकल्प सही नहीं है। और दूसरा है उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित विधि भारत के सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होती है, तो यह कथन सही है। और निर्णीता अनुसरण के सिद्धांत का अर्थ अर्थात जो पूर्व निर्णय है इसका अर्थ है किसी न्यायिक निर्णय में बाध्यकारी बल होता है, तो यह कथन भी सही है। और चौथा है हाउस ऑफ लॉर्ड्स स्वयं अपने निर्णयों से बाध्य नहीं था, तो यह कथन भी सही है। नेक्स्ट है अनवधानता के कारण जो दिया गया निर्णय है वह किस प्रकार का होता है? तो अनवधानता के कारण जो निर्णय दिया जाता है वह बाध्यकारी नहीं होता है। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें पहला है जो पूर्व निर्णय होते हैं वह विधि के क्रमिक विकास में सहायता करते हैं, तो यह कथन सही है। दूसरा है प्रतिलिप्याधिकार अर्थात कॉपीराइट जो है एक मूर्त अधिकार है, तो यह कथन गलत है क्योंकि जो कॉपीराइट है यह एक अमूर्त अधिकार होता है न कि मूर्त अधिकार। और तीसरा है निर्वचन की प्रक्रिया में अर्थात जो निर्वचन किया जाता है, इंटरप्रिटेशन किया जाता है किसी विधि का किसी न्यायाधीश के द्वारा, तो इस प्रक्रिया के दौरान विधि का निर्माण किया जाता है न्यायाधीश के द्वारा, तो यह कथन भी सही है। तो इस प्रकार से एक और तीन ये दोनों कथन सही हैं। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा वाद पूर्व निर्णय के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो इसमें से जो पूर्व निर्णय के सिद्धांत से संबंधित जो केस है सज्जन सिंह का है बनाम राजस्थान राज्य, प्रकाश चंद पाठक बनाम उत्तर प्रदेश राज्य, लेकिन जो है यह लिविरसिज बनाम एंडरसन का जो केस है यह पूर्व निर्णय पर आधारित नहीं है। नेक्स्ट, स्वतंत्रता के पूर्व न्यायिक निर्णय पूर्व निर्णयन के सिद्धांत को the government of India act उन्नीस सौ पैंतीस की निम्नलिखित में से किस धारा के द्वारा आंशिक मान्यता मिली थी? तो इस अधिनियम के जो है धारा दो सौ बारह थी, दो सौ बारह में इसे मान्यता प्राप्त हुई है।
नेक्स्ट है, एक न्यायाधीश पूर्व निर्णय में तात्विक तथ्यों के आधार पर तथा अतात्विक तथ्यों को बहिष्कृत करने पर जिस निष्कर्ष पर पहुंचता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो है निर्णयाधार कहा जाता है। अर्थात जब किसी न्यायाधीश के द्वारा किसी निर्णय तक पहुंचने के लिए किसी तात्विक तथ्यों का सहारा लिया जाता है और अतात्विक अतात्विक तथ्यों को उसमें बाहर कर दिया जाता है और इसके बाद जब वो निष्कर्ष पर पहुंचता है तो उसे ही निर्णय कहते हैं या निर्णयाधार। वही जो तथ्य हैं तत्व हैं वो निर्णयाधार हैं। और यह जो परिभाषा है यह प्रोफेसर गुडहार्ट की है, गुडहार्ट की परिभाषा है ये। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने विधायन को समाज के विधायी अंगों के औपचारिक कथन के रूप में परिभाषित किया है? अर्थात इनका यह मानना है कि जो विधायन है वह समाज के विधायी अंग अंगों का जो है औपचारिक कथन है। तो ऐसा जो मानना है या जो परिभाषा है यह चिपमैन ग्रे की है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने कहा था कि विधान जो है वह समाज के विधायी अंगों की औपचारिक अभिव्यक्ति है या कथन है? तो यह जो कथन है वह ग्रे का है। ग्रे का यह कहना है कि जो विधान है वह समाज के विधायी अंगों की औपचारिक अभिव्यक्ति का कथन है। नेक्स्ट, सामंड के अनुसार उच्चतम विधायन से क्या तात्पर्य है? तो सामंड के अनुसार जो उच्चतम विधायन है उसका तात्पर्य है कि जो संसद के द्वारा बनाई गई विधियां हैं वह उच्चतम विधायन होती हैं या उच्चतम विधायन कहलाती हैं। और सामंड जो है यह विधायन के दो प्रकार बताते हैं, एक उच्चतम या सर्वोच्च विधायन सर्वोच्च विधायन और दूसरा बताते हैं ये अधीनस्थ विधायन, जिसमें से सर्वोच्च विधायन ऐसा विधायन होता है या ऐसी विधि होती है जिसका उद्भव जो है वह राज्य की जो प्रभुत्व संपन्न अर्थात जो राजा होता है उसके द्वारा बनाया जाता है। और अधि नेक्स्ट, जो विधायन किसी अन्य विधायी प्राधिकारी द्वारा निरसित, निराकृत अथवा नियंत्रित किए जाने के योग्य नहीं है तो वह क्या कहलाता है? तो ऐसा जो विधायन है जो कि निरसित या निराकृत अथवा नियंत्रित करने योग्य नहीं है तो ऐसा जो विधायन है वह सर्वोच्च विधायन कहलाता है। अर्थात इस विधायन को जो देश की सबसे बड़ी संस्था है संसद, उसके द्वारा इसका निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विधायन का लक्षण नहीं है? तो इसमें से विधायन का जो लक्षण है वह है राज्य के विधायी अंग संसद या विधायिका द्वारा यह निर्मित होता है, तो यह जो सही है।
यह एक विधायन का लक्षण है। दूसरा है यह विचारपूर्वक नियमित जो है नियमों का एक संग्रह है, तो यह कथन भी सही है। और तीसरी बात है कि इसमें आज्ञापक तत्व होता है, तो यह भी सही है। और चौथा है यह आगमनात्मक रीति से अभिकथित होता है, तो यही जो है ये किसी विधायन का लक्षण नहीं है। अब विधायन का अगर लक्षण देखेंगे तो यह जो है चार लक्षण है इसके। तो पहला इसमें है कि यह राज्य के विधायी अंग जैसे कि संसद या विधायी विधायिका के द्वारा निर्मित होता है। दूसरा है कि यह विचारपूर्वक जो है यह नियमों का निर्मित नियमों का एक संग्रह है। और तीसरी बात यह है कि इसमें आज्ञापक तत्व होता है, अर्थात इसको फॉलो करना मैंडेटरी होता है। और चौथा है कि उसका जो प्रारूपिक जो स्वरूप होता है वह लिखित होता है। तो इस प्रकार से ये तीन कथन सही हैं और चौथा कथन सही नहीं है। नेक्स्ट, अधिनियमों के प्रयोजनों के लिए प्रतिनिधि प्राधिकारी को विधायी शक्तियों का प्रत्यायोजन क्या कहलाता है? तो ऐसा जो प्रत्यायोजन होता है या अधिनियमित या विधि निर्माण करने के लिए जब संसद या विधानमंडल के द्वारा जो है अपनी शक्तियों का डेलीगेशन किया जाता है, किसी अन्य व्यक्ति को उसे प्रत्यायोजित किया जाता है, तो वह सशर्त विधायन कहलाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यायोजित विधायन पर नियंत्रण करने का एक तरीका नहीं है? तो इसमें से जो है आ, किसी विधान पर या किसी विधि पर नियंत्रण करने के जो तरीके हैं उसमें संसदीय नियंत्रण किया जाता है, न्यायिक नियंत्रण होता है, प्रत्यायोजित विधान का प्रकाशन इसके माध्यम से नियंत्रण किया जाता है, लेकिन प्रत्यायोजित विधान के पंजीकरण रजिस्ट्रेशन या रजिस्ट्रीकरण की अपेक्षा ये जो है इस पर नियंत्रण करने का कोई तरीका नहीं है। तो प्रत्यायोजित जो विधान बनाया जाता है अर्थात जो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन है वो जो बनाया जाता है, इस पर नियंत्रण करने के कुछ तरीके हैं, जैसे संसदीय नियंत्रण हो गया, संसद के द्वारा नियंत्रण, संसदीय निरीक्षण हो गया, निरीक्षण अर्थात इंस्पेक्शन के द्वारा, न्यायिक नियंत्रण हो गया, और विधान का जो प्रसारण और प्रकाशन है तो इसके माध्यम से भी इसका इस पर नियंत्रण किया जाता है। लेकिन यह जो प्रत्यायोजित विधान के जो पंजीकरण है या रजिस्ट्रेशन है, इसकी अपेक्षा करके इसका जो नियंत्रण नहीं होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यायोजित विधान पर नियंत्रण करने का एक तरीका नहीं है? तो अभी हमने बताया है, वही क्वेश्चन फिर से है। संसदीय नियंत्रण है, न्यायिक नियंत्रण है, प्रत्यायोजित विधान का प्रकाशन करके इसमें नियंत्रण लगाया जाता है, लेकिन इस पर जन नियंत्रण यह जो है नियंत्रण करने का एक तरीका नहीं है।
नेक्स्ट, आगमनात्मक और निगमनात्मक पद्धतियां किससे संबंधित हैं? तो आगमन और निगमन की जो पद्धतियां हैं यह विधायन से संबंधित हैं। नेक्स्ट, कोई ऐसी धारणा जो यह तथ्य छिपाती है या छिपाने का प्रयास प्रभाव रखती है कि एक जो विधि का नियम परिवर्तित हो गया है जबकि विधि का शब्द जो है वह अपरिवर्तित है, अर्थात जो विधि का नियम है वह चेंज हो गया है लेकिन जो उसका शब्द है वह चेंज नहीं हुआ है और उसका जो प्रवर्तन है वह रूपांतरित हो गया है, तो इसे किस माध्यम से अभिव्यक्त किया जाता है? तो इसे जो है साम्य के माध्यम से अभिव्यक्त किया जाता है। अर्थात ऐसी कोई धारणा जो यह तथ्य छिपाती हो या छिपाने का प्रभाव रखती हो कि एक विधि का नियम चेंज हो गया है, परिवर्तित हो गया है, जबकि उसके शब्द जो हैं वह अपरिवर्तित हैं और उसका जो प्रवर्तन है रूपांतरित हो गया हो, तो उसे जो है संज्ञापित करने वाली जो अभिव्यक्ति है उसे साम्य कहा कहा जाता है। नेक्स्ट है कथन ए, उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्णीत किसी वाद का विनिश्चयाधार सभी उच्च न्यायालयों पर बाध्यकारी है। तो यह जो कथन है ये बिल्कुल सही है, क्योंकि जो सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय होता है वो हाई कोर्ट और उसके साथ साथ अन्य जो लोअर कोर्ट होते हैं उस पर बाध्यकर होता है उसको मानना। और कारण है इसका, उच्चतम न्यायालय द्वारा अभिनिर्धारित या प्रतिपादित जो विधि के विधि है वह भारत के भूभाग के सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी है। तो यह कथन भी सही है, लेकिन ये जो कारण है वह कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो अर्थात ये जो बी वाला ऑप्शन है ये सही है कि कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन जो कारण है वह कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट, विधिक अधिकार के दो मुख्य सिद्धांत कौन से हैं? तो विधिक अधिकार के जो दो मुख्य सिद्धांत होते हैं, अर्थात विधि के जो अधिकार हैं तो अधिकार के दो नहीं बल्कि तीन सिद्धांत होते हैं। तो विधिक अधिकार के तीन सिद्धांत कौन कौन से हैं? एक तो होता है हित सिद्धांत, दूसरा है इच्छा सिद्धांत और तीसरा है संरक्षित सिद्धांत। हित, इच्छा और संरक्षित, तो यह जो है विधिक अधिकार के ये जो है तीन सिद्धांत होते हैं। तो इसमें से पूछा है कि विधिक अधिकार के दो मुख्य सिद्धांत कौन से हैं? तो इसमें से जो है इच्छा सिद्धांत और हित सिद्धांत, अर्थात जो पहला विकल्प है ये सही है। बाकी ये कल्पितार्थ सिद्धांत, रियायत का सिद्धांत, यथार्थवादी सिद्धांत, ये सारे सिद्धांत जो है यह विधिक व्यक्ति से संबंधित हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत विधिक अधिकार से संबंधित है? तो विधिक अधिकार से संबंधित जो सिद्धांत अभी हमने बताए हैं कि इसमें से कौन कौन से हैं, इच्छा सिद्धांत है और हित सिद्धांत है। तो हित सिद्धांत बी ऑप्शन है, तो यही सही है। बाकी के ये जो तीनों हैं यह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित हैं।
विधित व्यक्तित्व से संबंधित कई सारे अधिकार हैं, वह उस गलत उत्तर बताइए। तो एक विधिक अधिकार की निम्नलिखित विशेषता है। तो किसी अधिकार की जो विशेषता है उसमें से कौन सा कथन गलत है? तो एक अधिकार की विशेषता यह होती है कि वह किसी कार्य या उसको प्रवृत्त से अधिकार का संबंध रखता है, तो यह कथन सही है। दूसरा है व्यक्ति उससे आबद्ध होता है, अर्थात विधिक व्यक्ति जो अधिकार होता है उससे व्यक्ति बंधा हुआ होता है, तो यह भी सही है। तीसरा है विधिक अधिकार का विषय सदैव जीवित व्यक्ति होना चाहिए, तो ऐसा जो कथन है यह सही नहीं है। अर्थात जो इसका तात्पर्य है कि एक सदैव जीवित व्यक्ति ही नहीं होते हैं विधिक अधिकारों के अंतर्गत, बल्कि एक ऐसे व्यक्ति भी होते हैं जैसे जिसे विधिक व्यक्ति कहा जाता है। जैसे कोई संस्था हो गई, निगम हो गया, फर्म हो गया, वो भी कानून में एक व्यक्ति माने जाते हैं, तो ऐसे भी व्यक्तियों का अधिकार होता है। तो इसलिए जो सी वाला ऑप्शन है वही गलत है। नेक्स्ट है विधिक अधिकार से संबंधित निम्न में से कौन सा सिद्धांत ईहरिंग द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो जैसा हमने बताया कि विधिक अधिकार के तीन सिद्धांत हैं, हित सिद्धांत, इच्छा सिद्धांत और संरक्षित सिद्धांत। तो इसमें से एक सिद्धांत जो है ईहरिंग के द्वारा यह हित सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि इसमें भी है आ रहा है और इसमें भी है आ रहा है। तो हित सिद्धांत जो है ईहरिंग के द्वारा प्रतिपादित किया गया है और इच्छा सिद्धांत जो है, इच्छा सिद्धांत के प्रतिपादक कई लोग हैं, जिसमें से हीगल हैं, कांट हैं, ह्यूम हैं, ऑस्टिन हैं, हॉलैंड हैं। तो इस तरह से कई सारे लोगों ने इस सिद्धांत को प्रतिपादित करने में सहायता की है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा विधिक अधिकार के लक्षण नहीं है? तो विधिक अधिकार के लक्षण इसमें से कौन से नहीं है? तो इसमें जो है ये अधिकार का जो नवीनन है यह विधिक अधिकार का लक्षण नहीं है। इसके अलावा जो लक्षण हैं वो कौन कौन से हैं? तो अधिकार का एक धारणकर्ता होना चाहिए, ये कथन सही है। दूसरा है अधिकार से आबद्ध एक व्यक्ति है, ये भी सही है। तीसरा है अधिकार की एक अंतर्वस्तु होनी चाहिए, अर्थात विषय वस्तु होनी चाहिए, तो ये भी अधिकार का एक लक्षण है। और चौथा है अधिकार की एक विषय वस्तु होनी चाहिए और अंतर विषय वस्तु हो गया, अंतर्वस्तु होनी चाहिए। और नेक्स्ट है अधिकार का जो स्वत्व है अर्थात हक है। तो यह जो है किसी अधिकार के पांच लक्षण हैं। इनको हमने देखा कि अधिकार जो है एक धारणकर्ता होना चाहिए, अधिकार से आबद्ध एक व्यक्ति होना चाहिए, अधिकार की विषय वस्तु होनी चाहिए, अधिकार की अंतर्वस्तु होनी चाहिए और अधिकार को धारण करने वाला एक व्यक्ति होना चाहिए। तो इस प्रकार से जो है यह अधिकार का नवीनन जो है यह अधिकार का एक लक्षण नहीं है। नेक्स्ट है सही उत्तर बताइए। तो इसमें है एक जो एक व्यक्तिबंधी अधिकार है, यहाँ पे यह टाइप नहीं है।
व्यक्तिबंधी अधिकार, तो व्यक्तिबंधी अधिकार के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो इसमें से जो है पहला है, यह अधिक जो व्यक्तिबंधी अधिकार है यह एक ऐसा हित है जो केवल निश्चित व्यक्तियों के विरुद्ध उपलब्ध होता है। तो यही कथन सही है, क्योंकि व्यक्तिबंधी अधिकार जो होता है वह किसी निश्चित व्यक्तियों के विरुद्ध उपलब्ध होता है, जबकि एक लोकलक्षी अधिकार जो होता है वह सभी लोगों के या पूरे समाज के प्रति जो है वह उपलब्ध होता है। तो दूसरा कथन है एक व्यक्ति का ऐसा हित है जो किसी निश्चित या अनिश्चित व्यक्ति के विरुद्ध उपलब्ध है। तो ये सारे ऑप्शन गलत हैं। इसमें से जो पहला विकल्प है यही व्यक्तिबंधी अधिकार का सही जो है उत्तर है। नेक्स्ट, संपूर्ण विश्व के विरुद्ध एक सुरक्षित हित को क्या कहा जाता है? तो अभी हमने बताया कि संपूर्ण विश्व के विरुद्ध जो अधिकार उपलब्ध होते हैं तो उसे लोकलक्षी अधिकार कहा जाता है, और जब किसी व्यक्ति विशेष के जो है विरुद्ध कोई अधिकार है तो उसे जो है व्यक्ति लक्षी या व्यक्तिबंधी अधिकार कहा जाता है। नेक्स्ट है, एक अधिकार जो बिना किसी अपवाद के वैध है तो उसे क्या कहा जाएगा? तो एक अधिकार जो किसी अपवाद के वैध है वह कहलाता है आत्यंतिक अधिकार। आत्यंतिक अधिकार अर्थात ऐसा जो अधिकार है उस पर किसी प्रकार का निर्बंधन नहीं है। नेक्स्ट, सही उत्तर को इंगित कीजिए। तो इसमें है एक सर्वबंधी अधिकार स्वामीहीन संपत्ति में एक हित है, तो यह कथन गलत है क्योंकि सर्वबंधी अधिकार किसी भी स्वामीहीन संपत्ति में जो है उसका दावा नहीं किया जा सकता है। दूसरा है एक सर्वबंधी अधिकार जो है संपूर्ण विश्व के विरुद्ध संरक्षित एक हित है, तो यह कथन सही है। नेक्स्ट, अ पर ब का पाँच सौ रुपये मियाद वर्जित अर्थात टाइम बार्ड डेब्ट जिसे कहा जाता है, काल बाधित ऋण है, कर्ज है, वह जो है ब का पाँच सौ रुपये का दावा यह किस प्रकार के अधिकार के रूप में है? तो ऐसा जो दावा है वह अपूर्ण विधिक अधिकार के रूप में होगा, अर्थात इसे जो है एक पूर्ण विधिक अधिकार के रूप में यह दावा नहीं किया जा सकता है। और जो सामंड हैं, सामंड ने अपूर्ण अधिकारों को कुछ प्रकार बताए हैं कि अपूर्ण अधिकार कौन कौन से होते हैं। तो इसमें से एक आता है काल बाधित ऋण जिसे कहते हैं, दूसरा है अप्रवर्तनीय दावे हैं जिसका प्रवर्तन नहीं कराया जा सकता है, और तीसरा है जो विदेशी ऋण है या उस पर जो देय ब्याज है तो वह भी जो है अपूर्ण विधिक अधिकार है। तो ये तीन प्रकार उन्होंने सामान्य ने बताए हैं।
नेक्स्ट है, सही उत्तर दीजिए और निम्नलिखित मतों में से कौन सा सांपत्तिक अधिकार का एक उदाहरण है। तो यहाँ पर सांपत्तिक अधिकार का कौन सा एक सही उदाहरण है? तो इसमें जो है किसी अन्य की भूमि पर रास्ते का अधिकार, तो यह कोई अधिकार नहीं है। दूसरा है, जब तक किराए की अदायगी की जा रही है तब तक शांतिपूर्वक रहने का किराएदार का अधिकार, तो यह भी जो है सांपत्तिक अधिकार का उदाहरण नहीं है। तीसरा है ख्याति का अधिकार, तो यह भी सांपत्तिक अधिकार नहीं है। और किराया पाने का अधिकार जो है यह एक सांपत्तिक जो है हित का या सांपत्तिक अधिकार का एक उदाहरण है। सांपत्तिक अधिकार के दो प्रकार होते हैं। एक तो होता है स्वसंपत्तिक, अर्थात जो अपनी ही संपत्ति पर जो अधिकार प्राप्त होता है उसे स्वसांपत्तिक अधिकार कहा जाता है। और दूसरा है पर सांपत्तिक, अर्थात जो किसी अन्य व्यक्ति की संपत्ति पर अगर आपको कोई अधिकार होता है तो उसे पर सांपत्तिक अधिकार कहा जाता है। अर्थात नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने कहा कि मेरे अधिकार जो हैं वह विधि के एक संतान हैं। एक प्राकृतिक अधिकार एक ऐसा पुत्र है जिसका कभी कोई पिता नहीं रहा। तो यह जो कथन है यह जो है बेंथम का है। बेंथम ने कहा कि मेरे साथ जो मेरे अधिकार हैं वह विधि की एक संतान है और एक प्राकृतिक अधिकार एक ऐसा पुत्र है जिसका कभी कोई पिता नहीं रहा। तो जर्मी बेंथम जो है इसके कथन को कहने वाले व्यक्ति हैं। और जर्मी बेंथम जो है यह उपयोगितावादी विचारधारा के हैं, जो कि विश्लेषणवादी विचारधारा के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट, किसने कहा कि अधिकार विधि के द्वारा मान्यता प्राप्त और संरक्षित हित है? तो यह जो कथन है यह कथन मूल रूप से तो कहा है सामंड ने, लेकिन अगर विकल्प में सामंड नहीं रहता है तो वहाँ पे हम इसका उत्तर इहरिंग को मानेंगे, क्योंकि इहरिंग ने जो है संरक्षित हित का जो सिद्धांत है वह इहरिंग के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। जो इहरिंग है उनका भी यही कथन है कि जो अधिकार हैं वह विधि द्वारा संरक्षित एक हित है। लेकिन जब यह कथन है कि अधिकार विधि द्वारा मान्यता प्राप्त और संरक्षित हित है, तो यह जो कथन है यह सामंड का है। अगर विकल्प में नहीं है और सामंड और इहरिंग अगर दोनों हैं विकल्प में तो वहाँ पे आपको सामंड ही लगाना है, लेकिन अगर केवल इहरिंग है सामंड नहीं है तो इहरिंग को लगाना होगा। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि एकमात्र अधिकार जो कोई व्यक्ति धारित कर सकता है वह है कर्तव्य करने का अधिकार। तो यह जो कथन है यह किसका है? तो यह कथन जो है यह ड्यूगिट का कथन है। और ड्यूगिट का यह मानना है कि कोई मनुष्य जो है केवल एकमात्र अधिकार जो धारण करता है वह सदैव कर्तव्य करने का अधिकार है। और इनका यह मानना था ड्यूगिट का कि मनुष्य के पास अधिकार होते ही नहीं हैं, बल्कि उनके पास केवल कर्तव्य होता है, अधिकार नाम की कोई चीज़ उनके पास नहीं होती है। और ड्यूगिट ने एक सामाजिक समेकता का सिद्धांत जो है प्रतिपादित किया था, सामाजिक समेकता का सिद्धांत।
इसे नेक्स्ट है, अधिकार युक्तता के नियम के द्वारा मान्यता प्राप्त और संरक्षित एक हित है। तो यह जो ऐसा हित है जिसका सम्मान करना कर्तव्य है और जिसकी अवहेलना एक दोष है। यह जो कथन है यह किसका है? तो यह कथन जो है सामंड का है। सामंड ने कहा था कि अधिकार जो है युक्तता के नियम के द्वारा मान्य और एक संरक्षित हित हित है। लेकिन अगर खाली संरक्षित हित पूछता है तो यहाँ पे इसका जो है ईहरिंग होंगे। नेक्स्ट, गेविर्थ के अनुसार मानव वधोन्माद योजना का अभीष्ट शिकार न बनाए जाने का अधिकार एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो यह एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानवाधिकार है। और नेक्स्ट, व्यक्ति तथ्वार्थ है जिसके अधिकार और कर्तव्य जो हैं यह लक्षण है। यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है यह कहा है सामंड ने। और सामंड के अनुसार विधिक अधिकारों के पांच तत्व होते हैं, जैसे अधिकार का धारणकर्ता होना चाहिए, धारणकर्ता होना चाहिए अधिकार का। दूसरा है जो है अधिकार से एक आबद्ध व्यक्ति होना चाहिए, अर्थात जब कोई अधिकार घोषित किए जाते हैं तो उसे जो है व्यक्तियों के द्वारा पालन करना उस जो है बाध्यकर होता है। और तीसरा है अधिकार की अंतर्वस्तु होनी चाहिए। और नेक्स्ट है उसकी विषय वस्तु होनी चाहिए। और अंतिम है अधिकार का एक स्वत्व होना चाहिए। तो इस प्रकार से जो अधिकार हैं इसके पांच लक्षण जो है कौन माना है? सामंड ने माना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विधिक अधिकार का तत्व नहीं है? तो यहाँ पे विधिक अधिकार का इसमें से जो तत्व नहीं है वह विधिक उपचार है, अर्थात अधि, अधिकार का भोक्ता अर्थात वह व्यक्ति जिसमें अधिकार निहित है, विषय और विषय या संबंधित वस्तु होनी चाहिए, कार्य या प्रवृत्ति होनी चाहिए, लेकिन इसमें विधिक उपचार जो है यह अधिकार का आवश्यक तत्व नहीं है। नेक्स्ट, अवधि बाधित ऋण यह किस प्रकार का अधिकार है? तो अभी हमने देखा कि यह एक अपूर्ण अधिकार है, अवधि बाधित ऋण। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने अधिकार को तुरूप का पत्ता माना है? तो अधिकार को तुरूप का पत्ता जो है यह ड्वार्किन के द्वारा माना गया है। नेक्स्ट, किसने कहा कि एकमात्र अधिकार जो एक व्यक्ति के पास रहता है वह है सदैव कर्तव्य का निर्वाह करने का अधिकार। तो ड्यूगिट जो है का यह मानना है कि एक व्यक्ति के पास सदैव केवल कर्तव्य करने का अधिकार होता है, उसके पास और कोई अधिकार होता ही नहीं है। अधिकार वह क्षमता या शक्ति होती है जो दूसरे या दूसरों के कृत्यों या कुछ करने से विरत रहने की यथावत अपेक्षा करती है। तो निम्नलिखित में से किसने जो है अधिकार की यह व्याख्या किया था? तो यह जो व्याख्या है यह किया है ऑस्टिन ने।
नेक्स्ट, हाहफेल्ड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्रता का सहवर्ती है? तो यहाँ पर हम देखेंगे कि सहवर्ती अगर पूछता है तो आ, बहुत बार ये जो है पूछा जाता है कि अधिकार का सहवर्ती कौन सा है, कर्तव्य का सहवर्ती कौन सा है। तो इसमें से जो आ, स्वतंत्रता का सहवर्ती पूछा है तो स्वतंत्रता का सहवर्ती है अधिकारहीनता। नेक्स्ट, अधिकार अपने विभिन्न रूपों में और उसके सहवर्ती हैं। तो ये नीचे दिए गए इसमें से कौन सा सही जो है सुमेलित नहीं है? तो इसमें है अधिकार, इसका सहवर्ती कर्तव्य होता है, स्वतंत्रता का अधिकार जो सहवर्ती है अधिकारहीनता होता है, शक्ति का दायित्व होता है और उन्मुक्ति उन्मुक्ति का जो है यह विशेषाधिकार नहीं होता है बल्कि यह निर्योग्यता होती है। उन्मुक्ति का जो सहवर्ती है वह निर्योग्यता होती है। तो ये डी वाला जो विकल्प है यही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट फिर से है अधिकारों को विभिन्न रूपों में अपने सहवर्तियों के साथ दिया गया है, तो इसमें से कौन सुमेलित नहीं है? तो अधिकार का कर्तव्य है, स्वतंत्रता का अधिकारहीनता है, उन्मुक्ति का लाभ नहीं होगा बल्कि यह होगा निर्योग्यता, और शक्ति का दायित्व है। नेक्स्ट फिर से वही सहसंबंध के बारे में पूछा गया है, तो इसमें जो है पूछा है कि इसमें कौन सा सही सुमेलित है। तो सही सुमेलित इसमें से जो उन्मुक्ति का होता है निर्योग्यता, तो यही सुमेलित है। बाकी का जो स्वतंत्रता होता है तो स्वतंत्रता का जो सहवर्ती है वह अधिकार शून्यता या अधिकारहीनता होता है, और शक्ति का शक्ति का होता है अधीनता। इस उसके बाद अगर निर्योग्यता देखते हैं तो इसकी होती है उन्मुक्ति, उन्मुक्ति और निर्योग्यता जो है एक सहवर्ती हैं, और कर्तव्य का सहवर्ती अधिकार है। तो इस प्रकार से ये जो है आपस में सहवर्ती हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित विधिशास्त्रियों में से किसने अधिकारों और कर्तव्यों का प्रसिद्ध विश्लेषण किया था? तो अधिकारों और कर्तव्यों का विश्लेषण जो है हाहफेल्ड के द्वारा किया गया था, हाहफेल्ड। नेक्स्ट, किसने कहा है कि जो कर्तव्य है वह आचरण का एक आदेशात्मक प्रतिमान है? तो यह जो कथन है वह डाइसी का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विधिक कर्तव्य का लक्षण नहीं है? तो विधिक कर्तव्य का लक्षण इसमें से आ, कर्तव्य का विषय है, अधिकार का विषय है, और कर्तव्य की जो अंतर्वस्तु है यह भी है, लेकिन कर्तव्य की जो विषय वस्तु है यह जो है कर्तव्य का लक्षण नहीं माना जाता है। ऑस्टिन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक निरपेक्ष कर्तव्य नहीं है? तो इसमें से जो है निरपेक्ष कर्तव्य एक व्यक्ति के जो प्रति कर्तव्य होता है वह निरपेक्ष कर्तव्य नहीं होता है। बाकी स्वयं के प्रति, ईश्वर के प्रति, संप्रभु के प्रति, ये सारे जो कर्तव्य हैं वह निरपेक्ष कर्तव्य के अंतर्गत आते हैं।
नेक्स्ट, यह विचार कि कतिपय कर्तव्य निरपेक्ष हैं, अर्थात जो कुछ कर्तव्य हैं वह निरपेक्ष हैं, यह किसका विचार है? तो यह जो है ऑस्टिन का विचार है। नेक्स्ट, किस विधिशास्त्री के अनुसार चार प्रकार के निरपेक्ष कर्तव्य होते हैं, जिसमें जैसे स्वयं के प्रति, अनिश्चित व्यक्तियों के प्रति, संप्रभु के प्रति और उसके भी प्रति जो जो है मानव प्राणी नहीं है। तो ऐसे जो चार प्रकार के लोगों हैं इन सब के प्रति व्यक्ति का कर्तव्य होता है। तो ऐसा जो मानना है वह जॉन ऑस्टिन का मानना है। नेक्स्ट, जब समता भंग की गई हो तब उसका पुनः स्थापन करने में न्याय का वर्णन अरस्तु ने किस प्रकार किया था? तो उन्होंने इसे सुधारात्मक न्याय के रूप में इसका वर्णन किया है। नेक्स्ट, किसके अनुसार चार प्रकार के कर्तव्य होते हैं? आत्यंतिक कर्तव्य जो है चार प्रकार के होते हैं, तो कौन कौन से हैं? अपने प्रति, अनिश्चित व्यक्तियों के प्रति, संप्रभु के प्रति और ऐसे लोगों के प्रति जो कि मनुष्य नहीं है। तो ये यह जो मानना है ऑस्टिन का है। ऑस्टिन ने निम्नलिखित कर्तव्यों में से किस श्रेणी को आत्यंतिक कर्तव्य में शामिल किया है? तो यहाँ पे आत्यंतिक कर्तव्य के अंतर्गत शामिल किया गया है। ये पूछा है कि कौन कौन से इसमें शामिल हैं, तो इसमें से अनिश्चित व्यक्तियों के प्रति, अपने प्रति, संप्रभु के प्रति, तो अर्थात एक, दो और तीन इन्हें जो है आत्यंतिक कर्तव्य के अंतर्गत शामिल किया जाता है, जबकि माता पिता के प्रति जो कर्तव्य है यह आत्यंतिक कर्तव्य में नहीं आते हैं। तो इस प्रकार से जो तीसरा विकल्प इसका है एक, दो और तीन, यही सही है। नेक्स्ट है सुमेलित करने के लिए पूर्ण और अपूर्ण अधिकार, तो इसका संबंध है लागू होने पर बल देना। सकारात्मक तथा नकारात्मक अधिकार, तो इसका संबंध है अन्य पर प्रभाव अन्य पर प्रभाव पर बल देना। और तीसरा है सांपत्तिक तथा वैयक्तिक अधिकार, तो इसका संबंध है आर्थिक मूल्य पर बल देना से। सर्वबंधी अधिकार और व्यक्तिबंधी अधिकार, तो इसका जो संबंध है वह प्रवर्तन के क्षेत्र पर बल देने से है। नेक्स्ट है अधिकारों का चार विधिक सहवर्ती के रूप में किसने विश्लेषण किया था? तो अधिकारों का जो चार सहवर्ती के रूप में विश्लेषण जो किया था वह हाफेल्ड के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस एक वाद में न्यायालय ने निगमित व्यक्तित्व का पर्दा हटाया? तो निगमन का जो पर्दा है वह डेमलर कंपनी बनाम कॉन्टिनेंटल टायर कंपनी के केस में न्यायालय के द्वारा हटाया गया है। और इस नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक विधिक व्यक्ति है? तो यहाँ पे विधिक व्यक्ति इसमें से कौन है? तो इसमें जो है एक मूर्ति जो होती है यह विधिक व्यक्ति है। और इसमें जो है प्रेमनाथ बनाम प्रद्युम्न कुमार मलिक का जो केस है इसमें जो है यह कहा गया कि एक मूर्ति विधिक व्यक्ति होती है और उसे जो है एक अवयस्क के रूप में माना जाना चाहिए, अर्थात वह अगर कोई चीज़ धारण करती है तो वह एक अवयस्क मानी जाएगी और उसकी तरफ से कोई अन्य व्यक्ति जो है कोई चीज़ धारण कर सकता है, कोई संपत्ति धारण कर सकता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला है, एक हिंदू देव प्रतिमा जो है अर्थात एक हिंदू जो मूर्ति है भगवान की, वह न्यायिक व्यक्तित्व है, तो यह कथन सही है। दूसरा है, देव प्रतिमा के लिए स्थापित धर्मदाय के संबंध में शाश्वतता के विरुद्ध नियम लागू नहीं होता है, तो यह कथन भी सही है। और तीसरा है, एक हिंदू देव प्रतिमा का धर्मदाय में लाभकारी हित होता है, तो यह जो कथन है यह सही नहीं है। और देवकी नंदन बनाम मुरली धरन का केस आया था उन्नीस सौ छप्पन में, इसमें जो है न्यायालय ने निर्णय दिया कि एक हिंदू देव प्रतिमा जो है उसका प्रतिमा का धर्मदाय में लाभकारी हित नहीं होता है और वास्तविक जो हितधारी होता है वह उसका पुजारी होता है। तो इस प्रकार से जो सी वाला ऑप्शन है यही सही नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन विधिक व्यक्ति नहीं है? तो यहाँ पे विधिक व्यक्ति इसमें से मूर्ति है, कंपनी भी होती है और गुरु ग्रंथ ग्रंथ साहिब भी जो है विधिक व्यक्ति है, लेकिन जो मस्जिद है यह जो है विधिक व्यक्ति नहीं होता है। और गुरु ग्रंथ साहिब जो है यह विधिक व्यक्ति तब माना गया जबकि एक केस था शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी बनाम सोमनाथ दास का, तो इसी में यह माना गया था कि जो गुरु ग्रंथ साहिब है यह एक विधिक व्यक्ति है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक विधिक व्यक्ति है? तो विधिक व्यक्ति इसमें से पत्थर नहीं होगा, पशु भी नहीं होगा, मस्जिद भी नहीं है, एक मूर्ति जो है यह विधिक व्यक्ति के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट है, मंदिर में भगवान शिव की मूर्ति यह किस प्रकार की मूर्ति मानी जाएगी? तो मंदिर में जो एक मूर्ति होती है यह एक विधिक व्यक्ति है। नेक्स्ट, निम्नलिखित एक विधिक व्यक्ति है, तो विधिक व्यक्ति इसमें कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रपति है, यह एक विधिक व्यक्ति है, और भारत संघ, तो यह भी विधिक व्यक्ति है। तो इस प्रकार से एक और दो ये दोनों जो है विधिक व्यक्ति हैं। और नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला है, व्यक्तित्व न्यायपूर्ण इच्छा की आत्मनिष्ठ संभावना है, तो यह कथन सही है और इस यह जो कथन है यह हीगल का है। दूसरा है, विधिक व्यक्ति विधिक अधिकारों में कर्तव्यों के धारक होते हैं, तो यह भी सही है। विधिक अधिकारों एवं है ये विधिक अधिकार और कर्तव्य धारण करते हैं, तो यह कथन भी सही है। और यह जो कथन है यह विश्लेषणवादी विधिशास्त्रियों का मानना है ये। तीसरा है, विधिक व्यक्ति सदैव मिथकीय होता है, तो यह कथन सही नहीं है। और चौथा है, व्यक्ति सार है जिसके अधिकार और कर्तव्य उसके लक्षण हैं, तो यह भी सही है। तो इस प्रकार से जो सी वाला ऑप्शन है यही सही नहीं है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत निगमित व्यक्तित्व से संबंधित है? तो यहाँ पे निगमित व्यक्तित्व से संबंधित कौन सा सिद्धांत है? तो इन जो दिया गया है इसमें इसमें हित सिद्धांत जो है यह हित और इच्छा सिद्धांत जो होते हैं यह विधिक अधिकार से संबंधित हैं, अधिकार से संबंधित हैं हित और इच्छा। बाकी ये रियायत सिद्धांत, कल्पितार्थ सिद्धांत और यथार्थवादी सिद्धांत, ये सारे सिद्धांत जो है यह निगमित व्यक्तित्व से संबंधित है। तो अधिकार से संबंधित जो है तीन सिद्धांत हैं, हमने पहले भी बताया था, हित सिद्धांत, इच्छा सिद्धांत और तीसरा है संरक्षित सिद्धांत। ये तीन जो सिद्धांत हैं यह अधिकार से संबंधित हैं। और व्यक्तित्व से संबंधित जो सिद्धांत हैं उसमें है प्रयोजन सिद्धांत, प्रयोजन हो गया, उसके बाद कोष्ठक का सिद्धांत है, उसके बाद परिकल्पना सिद्धांत है, ये जो बी वाले में दिया है। इसके बाद हाहफील्ड का सिद्धांत है, हाहफील्ड, केल्सन का सिद्धांत है और रियायत का सिद्धांत है, यथार्थवाद का सिद्धांत है। तो ये सारे सिद्धांत जो है यह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित हैं, जबकि हित, इच्छा और संरक्षित ये तीन सिद्धांत अधिकार से संबंधित हैं। तो ये इसमें जो है बहुत बार पूछा जाता है, मिलान करने के लिए दिया जाएगा, इसी में इसी में पूछेगा कौन सुमेलित नहीं है, तो इस तरह से बहुत सारे प्रश्न देखता है, तो ये याद रहेगा तो इससे गलती नहीं होगी। नेक्स्ट, निगमित व्यक्तित्व के यथार्थवादी सिद्धांत का जो प्रतिपादन है वह किसने किया था? तो यहाँ पे जो निगमित व्यक्तित्व का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था तो यह जो है गियरके के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा निगमित व्यक्तित्व का सिद्धांत नहीं है? तो इसमें हमने बताया कि हित और इच्छा सिद्धांत जो है निगमित व्यक्ति से संबंधित नहीं है, बाकी ये तीनों व्यक्तित्व से संबंधित हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित सिद्धांतों में से कौन सा एक निगमित व्यक्तित्व से सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो व्यक्तित्व के सिद्धांत से न, यही हित सिद्धांत जो है यही नहीं संबंधित है। नेक्स्ट, वास्तविक व्यक्तित्व जो है केवल मानव प्राणियों से ही संबंधित हो सकते हैं, बाकी राज्य, निगम, संस्थाएं, व्यक्ति तथा अधिकारों के कर्ता नहीं हो सकते हैं, बल्कि ऐसे माने गए हैं जैसे कि वह व्यक्ति हों। अर्थात यह वास्तव में व्यक्ति नहीं है बल्कि यह व्यक्ति माने गए हैं। और न्यायिक व्यक्तित्व जो है ठोकर मारने के लिए कोई शरीर नहीं रखता है, न ही साबित करने के लिए कोई आत्मा रखता है। यह परिकल्पना जो है निम्नलिखित में से निगमित व्यक्ति के किस सिद्धांत से संबंधित है? तो यह परिकल्पना जो है हाहफेल्ड के सिद्धांत से संबंधित है। और यह मानते हैं कि जो निगमित व्यक्ति है या विधिक व्यक्ति है वह उस वह कोई व्यक्ति नहीं है, क्योंकि उसके पास न तो आत्मा है न ही शरीर है। और यह जो है विधिक व्यक्ति जो है एक मिथक है।
नेक्स्ट, ब्रैकेट सिद्धांत या कोष्ठक का सिद्धांत यह किससे संबंधित है? तो कोष्ठक सिद्धांत जो है यह व्यक्तित्व से या विधिक व्यक्तित्व से संबंधित है। नेक्स्ट, फिर से कोष्ठक का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो यह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन विधिक व्यक्ति है? तो यहाँ पे विधिक व्यक्ति कौन है इसमें? तो सहकारी आवास समिति के अध्यक्ष यह विधिक व्यक्ति नहीं है क्योंकि यह प्राकृतिक व्यक्ति हैं। विश्वविद्यालय के कुलपति भी प्राकृतिक व्यक्ति हैं। थर्मल पावर कॉरपोरेशन के प्रबंध निदेशक ये भी जो है विधिक व्यक्ति नहीं है। लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश यह एक विधिक व्यक्तित्व है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसको विधिक व्यक्ति नहीं कहा जा सकता है? तो इसमें जो है एक विधिक व्यक्ति एक कोष नहीं हो सकता है, बाकी एक मूर्ति है, मृत व्यक्ति है, निगम है, ये सारे जो है ये विधिक व्यक्ति के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट, निगम क्या है? तो निगम जो है यह किस प्रकार का व्यक्तित्व है? तो निगम जो है एक विधिक व्यक्ति के अंतर्गत आता है। और विधिक व्यक्ति एक ऐसा कृत्रिम या काल्पनिक व्यक्ति होता है जो विधि की दृष्टि से तो कोई व्यक्ति है लेकिन वह वास्तव में कोई विधि नहीं होता है, अर्थात काल्पनिक विधि जो है व्यक्ति जो है उसे ही विधिक व्यक्ति कहा जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने विधिक व्यक्ति को परिभाषित किया है कि यह एक अस्तित्व है जिस पर अधिकार और कर्तव्य जो है अधिरोपित किए जा सकते हैं? तो यह जो परिभाषा थी यह ग्रे के द्वारा दी गई है। और नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत विधिक व्यक्तित्व से संबंधित है? तो इसमें से विधिक व्यक्तित्व से संबंधित जो सिद्धांत है वह है कल्पनार्थ सिद्धांत और कोष्टक सिद्धांत। बाकी इसमें हित लगा हुआ है तो यह विधिक व्यक्तित्व नहीं होगा क्योंकि हित जो है अधिकार से संबंधित है, और इसमें भी हित है, इसमें भी इच्छा है, तो इच्छा का जो सिद्धांत है वो भी अधिकार से संबंधित है। तो ये जो है कल्पनार्थ सिद्धांत और कोष्टक सिद्धांत जो बी वाला ऑप्शन है यही जो है विधिक व्यक्तित्व से संबंधित है। नेक्स्ट, Vidhishashtra वकीलों का बहिर्मुखता का स्वर्ग है, तो यह जो कथन है वह किसके द्वारा किया गया था? तो यह कथन जूलियस स्टोन का है। नेक्स्ट है, Vidhishashtra में कोष्ठक या ब्रैकेट की जो थियरी है वह किस विषय से संबंधित है? तो ब्रैकेट थियरी जो है यह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित है। नेक्स्ट, कल्पना का सिद्धांत निम्नलिखित संकल्पनाओं में से किस एक से संबंधित है? तो कल्पना जो सिद्धांत है यह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित है।
नेक्स्ट, किसने कहा है कि अजन्मे शिशु का विधिक अस्तित्व नहीं होता है? अर्थात जो अजन्मा व्यक्ति है उसका कोई अस्तित्व नहीं होता है क्योंकि उसके पास कोई अधिकार नहीं होते हैं। तो ऐसा जो कथन है वह पैटन का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस केस में भारत के उच्चतम न्यायालय ने निर्णित किया कि गुरु ग्रंथ साहिब जो है वह एक विधिक व्यक्ति है? तो ऐसा जो निर्णय है यह दिया गया था शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी बनाम सोमनाथ दास। तो इस केस में जो है सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि जो गुरु ग्रंथ साहिब है वह एक लीगल पर्सनालिटी है या विधिक व्यक्ति है। नेक्स्ट, प्रीवी काउंसिल ने किस मामले में यह निर्धारित किया है कि मस्जिद जो है न तो वाद दायर कर सकती है न ही इसको विरुद्ध वाद दायर किया जा सकता है, क्योंकि विधि की दृष्टि से जो है वह एक कृत्रिम व्यक्ति नहीं है। तो ऐसा जो निर्णय है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा मस्जिद शाहगंज बनाम शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी या प्रबंध समिति के केस में दिया गया था और इसीलिए यह माना जाता है कि जो मस्जिद है वह लीगल पर्सनालिटी नहीं है, वह विधिक व्यक्तित्व नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित मामलों में से कौन सा जो केस है वह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित नहीं है? तो इसमें से जो है यह इन री कोहेन का जो केस है यह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित नहीं है, बल्कि यह क्या है, यह कब्जे से संबंधित है, इन री कोहेन। बाकी डैमलर कंपनी का जो केस है, सोलोमन बनाम सोलोमन का केस है, कैंपबेल बनाम पेडिंगटन का जो केस है, ये सारे केस जो है विधिक व्यक्ति से संबंधित हैं, लेकिन इन री कोहेन का जो केस है वह कब्जे से संबंधित है। नेक्स्ट, थ्योरी ऑफ लेजिस्लेशन इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो थ्योरी ऑफ लेजिस्लेशन जो पुस्तक है इसके लेखक जेरेमी बेंथम हैं। और एक आता है थियरी ऑफ जस्टिस, तो थियरी ऑफ जस्टिस के जो लेखक हैं वह राल्स हैं। थियरी ऑफ यह लेजिस्लेशन है और यहाँ जस्टिस है, theory of justice John Rawls. Next, एकल निगम की अवधारणा के संबंध में किसने कहा है कि जीवित व्यक्ति आता है जाता है, परंतु विधि की यह जो कृति है अर्थात एकल व्यक्ति है यह सदैव ही रहती है? तो यह जो कथन है यह सामंड का है। और सामंड जो है एकल निगम के संबंध में कहते हैं कि एक जीवित व्यक्ति अर्थात जो नेचुरल व्यक्ति है, प्राकृतिक व्यक्ति है, वह आता है और जाता है, अर्थात वह पैदा होता है और मर जाता है, लेकिन जो एक एकल निगम है वह हमेशा जीवित रहता है। तो एकल निगम के अंतर्गत क्या आएगा, एक पद है राष्ट्रपति का पद, तो राष्ट्रपति का जो पद है वह एकल निगम है, क्योंकि यह सदैव ही रहता है और इस पर कोई व्यक्ति इस कुर्सी पर बैठता है राष्ट्रपति के रूप में, फिर वो रिटायर होता है, तुरंत दूसरा आता है। तो एक जो राष्ट्रपति है देश का वो हमेशा रहता है, वो व्यक्ति भले मर जाए लेकिन वह पद हमेशा रहता है। वह पद रहता है तो उस कुर्सी पर बैठने वाला हमेशा व्यक्ति वो राष्ट्रपति कहलाता है। तो इसलिए भारत का जो राष्ट्रपति है हमेशा रहता है। वो अलग बात है कि कौन है, तो इसीलिए इसे एकल निगम कहा जाता है। तो अर्थात एक व्यक्ति को मिलके जो एकल निगम बनता है। और एक होता है समष्टि निगम। तो समष्टि निगम के अंतर्गत जो है वो है बहुत सारे लोग आते हैं। जैसे एक संस्था हो गई, एक विश्वविद्यालय हो गया, निगम हो गया, बैंक हो गई, तो उस पूरे संस्था में जितने भी लोग काम करने वाले हैं, जितने भी एम्प्लाई हैं, वो सारे उस निगम के भाग माने जाएंगे। नेक्स्ट, एकल निगम का मुख्य प्रयोजन क्या है? तो एकल निगम का जो मुख्य प्रयोजन होता है या उसका मुख्य उद्देश्य होता है वह पद में निरंतरता को बनाए रखना होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक विधिक अधिकार का सिद्धांत है? तो यहाँ अधिकार का सिद्धांत है हित का सिद्धांत। यह हित सिद्धांत अधिकार का सिद्धांत है। बाकी रियायत, कल्पना और कोष्ठक यह व्यक्तित्व से संबंधित है, विधिक व्यक्तित्व से संबंधित। नेक्स्ट, एकल निगम के प्रत्यय के संबंध में यह कथन है कि जीवित व्यक्ति आता है और जाता है, परंतु विधि की यह कृति सदैव रहती है। तो यह कथन सामंड का है। नेक्स्ट, समष्टि निगम का गलत उदाहरण कौन सा है? तो समष्टि निगम जो होता है, अभी हमने बताया कि एक क्या होती है, एक जैसे बैंक हो गया, इसमें बहुत सारे कर्मचारी होते हैं, नगर निगम हो गया, विश्वविद्यालय हो गया, तो ये सारे समष्टि निगम के अंतर्गत आते हैं। लेकिन जो भारत का राष्ट्रपति है यह एकल निगम के अंतर्गत आता है, एकल निगम। तो इस प्रकार से यहाँ प्रश्न पूछा है कि समष्टि निगम का एक गलत उदाहरण कौन है? भारत का राष्ट्रपति। नेक्स्ट, इंग्लैंड में सम्राट की विधिक स्थिति क्या है? तो इंग्लैंड का जो सम्राट है वह एक एकल निगम माना जाता है। तो हमने बताया कि एकल निगम में वही आते हैं, किसी देश का जो मुखिया है, राष्ट्रपति है, राजा है, या एक कोई व्यक्ति है, किसी संस्थान का अध्यक्ष है, प्रेसिडेंट है, तो ये सारे जो है एकल निगम के अंतर्गत आते हैं। इस वीडियो निगमित व्यक्तित्व के संबंध में विभिन्न सिद्धांत और उनके प्रतिपादक हैं। तो निगमित व्यक्तियों के संबंध में जो अलग अलग सिद्धांत प्रतिपादित किए गए हैं, तो उस सिद्धांतों का प्रतिपादक कौन है? तो ये इसमें से प्रयोजन का सिद्धांत जो है यह ब्रिंज का है, कोष्ठक सिद्धांत इहरिंग का द्वारा है, और कल्पितार्थ सिद्धांत यह सामंड के द्वारा है, और यथार्थवादी सिद्धांत यह गियरके के द्वारा प्रतिपादित किया गया है।
नेक्स्ट है कथन ए, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के विरुद्ध न्यायालय में वाद दायर किया जा सकता है। तो कथन सही है। कारण इसका है कि एक विश्वविद्यालय एक विधिक व्यक्ति है, तो कारण भी सही है। तो इस प्रकार से जो कारण और कथन दोनों सही हैं और जो कारण आर है वह एक ही सही व्याख्या है, क्योंकि जो एक विश्वविद्यालय होता है यह एक विधिक व्यक्ति माना जाता है। और विधिक व्यक्ति अगर हम देखेंगे तो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है एकल निगम जिसे कहा जाता है, जिसमें राष्ट्रपति होते हैं, उपराष्ट्रपति होते हैं, विश्वविद्यालय का कुलपति होता है, अर्थात यह पद जो है सदैव रहता है और इस पर बैठने वाला व्यक्ति भले चेंज होता रहे लेकिन यह पद सदैव रहता है, तो इसे ही एकल निगम कहा जाता है। और एक होता है एक विश्वविद्यालय या कोई संस्था है तो वो भी विधिक व्यक्ति होती है और उसके द्वारा भी वाद दायर किया जा सकता है और उसके ऊपर वाद दायर किया जा सकता है। तो इस प्रकार से इसका जो पहला विकल्प है वही सही है। नेक्स्ट है, लोक निगम संपत्ति को अर्जित कर सकता है और उसे रख भी सकता है। तो ये कथन सही है, क्योंकि जो लोक निगम होता है वह एक विधिक व्यक्तित्व उसे प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से कथन और कारण दोनों सही हैं और जो कारण है वो कथन की सही स्पष्टीकरण है, क्योंकि जो लोक निगम है, जैसे कोई विश्वविद्यालय है, बैंक है या कोई अन्य संस्था है, तो यह एक लोक निगम होता है और इसे विधिक व्यक्तित्व प्राप्त होता है, अर्थात यह कानून की दृष्टि में एक व्यक्ति होता है और इसलिए यह कोई संपत्ति प्राप्त कर सकता है, संपत्ति को रख सकता है, इसके ऊपर मुकदमा दायर किया जा सकता है या यह जो है किसी के ऊपर मुकदमा दायर कर सकता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने यह कहा था कि स्वामित्व एक निश्चित वस्तु पर ऐसा अधिकार है जो उपयोग की दृष्टि से अनिश्चित है, व्ययन की दृष्टि से अनिर्बंधित है और अवधि की दृष्टि से असीमित है? तो जो ऐसा कथन है यह है ऑस्टिन का। और ऑस्टिन का यह कहना है कि जो स्वामित्व होता है किसी वस्तु पर एक इस प्रकार का अधिकार है, अर्थात वह किसी भी तरीके से अनिश्चित काल के लिए अपनी उस स्वामित्व जिस वस्तु पर है उसका उपयोग कर सकता है, उसको ट्रांसफ़र कर सकता है, अर्थात व्ययन कर सकता है उसका, और उसे अनिश्चित काल तक अवधि की दृष्टि से असीमित है तो असीमित अवधि तक उसका यूज कर सकता है। तो इस प्रकार से इसका जो कथन है वह ऑस्टिन का कथन है। नेक्स्ट है, अभिकर्ता या सेवक के माध्यम से कोई अगर कोई कब्जा किया जाता है तो यह किस प्रकार का कब्जा माना जाएगा? तो यह जो कब्जा है वह व्यवहित कब्जा माना जाता है, अर्थात इसमें जो है एक व्यक्ति है वह किसी वस्तु पर प्रत्यक्ष जो नियंत्रण तो नहीं रखता है, लेकिन वह जो अपने अभिकर्ता या अपने नौकर के माध्यम से किसी संपत्ति पर जो है कब्जा रखता है, तो इसे ही व्यवहित कब्जा कहा जाता है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से ऑस्टिन के द्वारा स्वामित्व की जो परिभाषा दी गई है उसमें शामिल है? तो ऑस्टिन ने जो स्वामित्व की परिभाषा दी है, तो जैसा अभी हमने देखा है, तो उसमें क्या होता है कि उसमें आ, किसी वस्तु पर पूर्ण नियंत्रण होना जरूरी है, तो ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि वह सीधे अपने आ, स्वयं नियंत्रण न रख के अपने नौकर के द्वारा या एजेंट के द्वारा उस पर नियंत्रण रख सकता है, तो यह सही नहीं। दूसरा है, उपभोग की दृष्टि से उसे अनिश्चित अधिकार होता है, अवधि की दृष्टि से असीमित काल तक उसे अधिकार रखता है और वस्तु का स्वामी के रूप में धारण करने का उसका आशय होता है। तो इस प्रकार से जो स्वामित्व के ये तीन तत्व होने चाहिए ऑस्टिन के अनुसार। तो इस प्रकार से जो दूसरा, तीसरा और चौथा विकल्प है, पॉइंट है, ये सही है। नेक्स्ट, किसने कहा है स्वामित्व जो है एक विषय वस्तु पर समग्र नियंत्रण है? तो यह जो कथन है यह हॉलैंड का है। नेक्स्ट है, सभी मामलों में स्वामित्व की विषय वस्तु एक अधिकार होता है। निम्नलिखित में से किस विधिशास्त्री का यह मत था? तो यह जो मत है कि सभी मामलों में स्वामित्व की विषय वस्तु एक अधिकार होता है, तो यह जो है सामंड का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा स्वामित्व का गलत वर्गीकरण है? तो स्वामित्व के जो है जो वर्गीकरण है वह छह प्रकार के स्वामित्व होते हैं, अर्थात जो स्वामित्व का वर्ग वर्गीकरण किया गया है वह छह प्रकार में किया गया है। तो इसमें से है मूर्त और अमूर्त, और दूसरा है न्यास स्वामित्व व हितकारी स्वामित्व, न्यास व हितकारी हो गया। तीसरा है निहित व समाश्रित, निहित व समाश्रित हो गया। उसके बाद होता है विधिक व सामयिक स्वामित्व, विधिक और सामयिक स्वामित्व हो गया। एकल और सह स्वामित्व हो गया, सह स्वामित्व और एकल स्वामित्व। और नेक्स्ट है पूर्ण और अंतिम स्वामित्व। तो इस प्रकार से इसमें जो है सीधा और मध्यस्थ स्वामित्व इसका कोई प्रकार नहीं है। बाकी मूर्त अमूर्त देख ही लिए, इसमें अंतर्गत आता है जो छह प्रकार हैं इसमें न्यास और लाभप्रद भी हैं, पूर्ण और असीम सीमित हैं, तो ये सारे हैं, लेकिन इसमें सीधा और मध्यस्थ स्वामित्व इसके अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कब्जा का सही वर्गीकरण नहीं है? तो कब्जा का जो वर्गीकरण है उसमें जो है प्रत्यक्ष कब्जा और अप्रत्यक्ष कब्जा, यही इसका सही वर्गीकरण नहीं है, क्योंकि जो कब्जे का वर्गीकरण है वह जो है होता है तथ्यतः कब्जा और विधितः कब्जा, और मूर्त कब्जा और अमूर्त कब्जा हो गया, तात्कालिक कब्जा तथा मध्यवर्ती कब्जा हो गया। इसके अलावा आणविक कब्जा तथा प्रतिकूल कब्जा, आन्वयिक और प्रतिकूल, यह जो है इसके प्रकार हैं। लेकिन इसके अंतर्गत जो है प्रत्यक्ष इसके अंतर्गत प्रत्यक्ष कब्जा और अप्रत्यक्ष कब्जा नहीं आता है।
नेक्स्ट, किसी खोई हुई वस्तु पर उसे पाने वाले का उस वस्तु के वास्तविक स्वामी को छोड़कर संपूर्ण विश्व के विरुद्ध अधिकार सर्वप्रथम निम्नलिखित वादों में से, अर्थात अगर कोई खोई हुई चीज़ कोई व्यक्ति पाता है तो उसका जो वास्तविक स्वामी है उसको छोड़ करके शेष व्यक्तियों के विरुद्ध वह जो है बेहतर अधिकार रखता है जिसने उस संपत्ति को पाया है। तो ऐसा जो निर्णय है वह ब्रिजेज बनाम हॉक्सवर्थ के केस में दिया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस केस में उच्चतम न्यायालय ने यह स्पष्ट किया कि स्वामित्व के साथ तीन आवश्यक अधिकार होते हैं? तो स्वामित्व के साथ तीन अधिकार कौन कौन से होते हैं? तो इसमें जो है कब्जे का अधिकार है, उसको उपभोग करने का अधिकार है और ट्रांसफ़र या व्ययन करने का अधिकार है। तो ऐसा तो ऐसा निर्णय जो है यह के नैयर बनाम कोसी अलेक्जेंडर के केस में यह निर्णय दिया गया था। तो बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने कब्जे के सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया था? तो इसमें से जो कब्जे का जो सैविनी ने किया है, सामान्य ने किया है, पोल और पोलाक ने किया है, लेकिन इसमें से जो फ्रीडमैन हैं इन्होंने कब्जे के सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया है। नेक्स्ट है, सही उत्तर को इंगित कीजिए। कब्जे का आवश्यक तत्व है। तो कब्जे का आवश्यक तत्व इसमें से जो है कब्जाधीन वस्तु और आधिपत्य का आशय, यह दोनों जो बातें हैं यह किसी कब्जे के आवश्यक तत्व हैं। इसके संबंध में सैविनी का सिद्धांत है और सैविनी का यह मानना है सैविनी का मानना है कि जो कब्जा है उसके दो आवश्यक तत्व होते हैं। तो पहला तो होता है कब्जाधीन वस्तु होनी चाहिए एक, और दूसरा है कि उसको जो है धारण करने का या उसके आधिपत्य का आशय होना चाहिए। तो इस प्रकार से सैविनी मानते हैं कि जो जो कब्जा है उसके दो आवश्यक तत्व वस्तु और आशय होने चाहिए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने कब्जे की दो संकल्पनाओं अर्थात अर्थात तथ्यतः कब्जा और विधितः कब्जा को अस्वीकार कर दिया और जो है सत्यतः कब्जा तथा तथ्यतः कब्जा की एक संकल्पना को स्वीकार किया। इन्होंने तथ्यतः और विधिक कब्जा का जो सिद्धांत है उसको अस्वीकार करके सत्यतः कब्जा और तथ्यतः कब्जा को स्वीकार किया है। तो ऐसे जो विधिशास्त्री थे वे थे सामंड। नेक्स्ट, सामंड के अनुसार विधिक कब्जा किस प्रकार का कब्जा है? तो सामंड के अनुसार जो विधिक कब्जा है वह एक जो है मिथकीय संकल्पना है और इनका यह मानना है कि जो कब्जा होता है वह केवल दो प्रकार का होता है, तथ्यतः और सत्यतः है। तो ये केवल दो प्रकार की जो कब्जे हैं उसको मानते हैं, जबकि विधिक कब्जा कब के बारे में इनका यह मानना है कि यह कब्जा एक मिथकीय संकल्पना है या केवल काल्पनिक है ये। नेक्स्ट, सामंड के अनुसार विधिक कब्जा के किस प्रकार का कब्जा होता है? तो सामंड का यह मानना है कि विधिक कब्जा जो है यह एक मिथकीय संकल्पना है, अर्थात यह एक काल्पनिक विचारधारा है, यह एक काल्पनिक कब्जा है, क्योंकि ये जो कब्जा है, कब्जे के केवल दो रूप मानते हैं, एक है सत्यतः कब्जा और दूसरा है तथ्यतः कब्जा। तो यह विधिक कब्जा को कोई कब्जा नहीं मानते, इसको एक कल्पना मात्र मानते हैं। नेक्स्ट, भारत में निम्नलिखित अधिनियमों में कौन सा अधिनियम कब्जे की रक्षा करता है? तो इसमें से कब्जे की रक्षा जो है सी आर पी सी अर्थात दंड प्रक्रिया संहिता करती है और विनिर्दिष्ट अनुतोष अधिनियम। तो ये जो दोनों हैं, यह दोनों ही अधिनियम भारत में कब्जे की रक्षा करते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वाद कब्जा से संबंधित नहीं है? तो इसमें जो है जो लंदन स्ट्रीट ट्रामवेज कंपनी का जो केस है यह कब्जे से संबंधित नहीं है, बल्कि यह जो है न्यायालय के पूर्व निर्णय से संबंधित है, पूर्व निर्णय से संबंधित है लंदन स्ट्रीट ट्रामवेज कंपनी बनाम एल सी वी। नेक्स्ट, कब्जा दो तत्वों से बना है, कब्जाधीन वस्तु और आधिपत्य का आशय। तो यह जो परिभाषा है वह किसकी है? तो यह परिभाषा जो है यह सैविनी की है। और सैविनी का मानना है कि जो है कब्जे के दो आवश्यक तत्व हैं, पहला आशय होना चाहिए कब्जे का और दूसरा जो है एक वस्तु होनी चाहिए जिस पर कब्जा किया जा रहा है। नेक्स्ट, जब हम एक व्यक्ति के संबंध में कहते हैं कि उसका कब्जा है तो हम प्रत्यक्षतः जो है इस बात की पुष्टि करते हैं कि उसके बारे में कतिपय वर्ग के समस्त तथ्य सत्य हैं और हम अप्रत्यक्षतः या विवक्षित रूप से यह बताते हैं कि विधि उसे स्थिति का लाभ प्रदान करेगी। तो कब्जे की यह जो परिभाषा है यह किसके द्वारा दी गई थी? तो यह जो परिभाषा है यह होम्स के द्वारा दी गई है। नेक्स्ट है, कब्जे की संकल्पना का एक महत्वपूर्ण तत्व है अभिरक्षा, जिसका अर्थ क्या है? तो इस जिसका अर्थ है कि कब्जा धारण करने वाले का अन्य व्यक्तियों द्वारा हस्तक्षेप का अपवर्जन करने का आशय है। अर्थात जिस व्यक्ति का कब्जा है वह किसी अन्य व्यक्ति को उसके कब्जे में हस्तक्षेप करने से रोकने का आशय रखता है। तो यही जो है अभिरक्षा का अर्थ होता है। और अभिरक्षा का जो तात्पर्य है उसका अर्थ है वह है भौतिक नियंत्रण। अर्थात अगर किसी व्यक्ति के भौतिक नियंत्रण में कोई चीज़ है तो यह माना जाएगा कि वह उसकी अभिरक्षा में है।
और अन्य व्यक्ति उसकी अभिरक्षा में हस्तक्षेप नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें से तथ्यतः कब्जा उसी स्थिति में संभव होता है जब किसी व्यक्ति का वस्तु पर तात्कालिक प्रत्यक्ष नियंत्रण होता है। तो यही जो कथन है कि तथ्यतः कब्जा उसी स्थिति में संभव होता है जब किसी व्यक्ति का वस्तु पर तात्कालिक प्रत्यक्ष नियंत्रण होता है, तो यही जो कथन है वह सही है। नेक्स्ट, जब मध्यवर्ती कब्जा अंतरित कर दिया गया हो तथा तात्कालिक कब्जा जो है अंतर्ती के पास ही रहे तो कब्जे के आणविक परिदान की यह रीति क्या कहलाती है? तो कब्जे की यह जो रीति है वह कॉन्स्टिट्यूटम पजेजोरियम कहलाती है। तो ये पहला विकल्प सही है। शब्दों को ध्यान रखना जरूरी है क्योंकि ये सीधा सीधा हिंदी ना देकर इस तरह के शब्द अगर दे दिए गए तो यहाँ पे केवल अगर रटा हुआ है तभी सही हो पाता है, अन्यथा वो गलत होने की संभावना ज़्यादा रहती है। अब इसमें देखते हैं कि क्या सिद्धांत किस प्रकार का है ये। तो जब मध्यवर्ती कब्जा जो है ट्रांसफ़र कर दिया जाता है और तात्कालिक कब्जा जो ट्रांसफ़र करने वाला व्यक्ति है उसी के पास रहता है, तो कब्जे के आणविक परिदान की यह जो रीति है उसे ही कॉन्स्टिट्यूटम पजेसोरियम कहा जाता है। नेक्स्ट, जब कब्जे का अर्जन आणविक परिदान द्वारा किया जाए तो यह निम्न प्रकार का हो सकता है। तो आणविक परिदान के द्वारा जब कोई कब्जे का ट्रांसफ़र किया जाता है तो यह किस प्रकार से किया जाएगा? तो इसे जो है ट्रेडिसियो ब्रोवी मानु कहा जाएगा। इस प्रकार से एटोर्नमेंट और कॉन्स्टिट्यूटम पजेजेरियन, तो यह जो है एक, तीन और चार, यही जो है इसका सही विकल्प है। खैर यह जो पी सी एस जे का प्रश्न नहीं है, ये एक बार पी सी एस में पूछा गया है जब सब्जेक्ट हुआ करता था तो उस समय यह पूछा गया है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कब्जा अर्जित करने का तरीका नहीं है? तो इसमें से जो है कब्जा अर्जित करने का जो तरीका है वह विधि के प्रवर्तन के द्वारा अर्जित किया जाता है, परिदान के द्वारा होता है और लेना ले करके जो है कब्जा अर्जित किया जाता है। लेकिन अर्जन जो है यह कब्जा अर्जित करने का कोई जो तरीका है वह नहीं है। नेक्स्ट है, तो ये कुछ बातें दी गई हैं और उसका सुमेल है, तो ये पहले से ही सुमेलित है। इसमें पहला है, मालिक अपना माल एक अभिकर्ता के पास जमा करता है। तो जब मालिक अपना माल एक अभिकर्ता अर्थात एजेंट के पास छोड़ा देता है या उसे जमा करता है तो उसे जो है व्यवहित कब्जा कहा जाता है। तो व्यवहित या इसे ही मध्यवर्ती कब्जा कहा जाता है। और दूसरा है, क्रेता जो है दुकानदार से पुस्तकें खरीदता है। तो जब क्रेता दुकानदार से कोई पुस्तकें खरीदता है तब जो है क्रेता का यह अव्यवहित या तात्कालिक कब्जा होता है।
और तीसरा है स्वामी द्वारा पहनी हुई घड़ी, तो पहनी हुई जो घड़ी है वह उसका मूर्त कब्जा है। और जो कॉपीराइट है तो कॉपीराइट एक अमूर्त कब्जा होता है। कॉपीराइट के बारे में ये पूछा जाता है कि किस प्रकार का अधिकार है, तो यहाँ भी ये अमूर्त अधिकार होता है। नेक्स्ट, ए द्वारा अपने स्वामित्व के माल को बी की अनुमति से बी के मकान के कमरों में रखा गया। उसके बाद कमरों पर ए के एजेंट द्वारा ताला बंद किया गया और जो चाबी है वह ए की अनुमति से ए के पति एच को दे दिया गया। तो अब जो है इस कमरे पर किसका नियंत्रण माना जाएगा? तो यहाँ पर जो चूंकि जो स्वामी है वह ए है और उसके एजेंट के द्वारा ताला बंद करके उसकी जो चाबी है वह उसके पति को दिया गया है। तो इसमें जो है अगर तात्कालिक कब्जा देखेंगे तो तात्कालिक कब्जा एच का माना जाएगा। तात्कालिक कब्जा जो है वह एच का होगा, लेकिन जो वास्तविक कब्जा होगा वह ए का ही माना जाएगा। नेक्स्ट है, किसी अन्य की संपत्ति पर जो कि राज्य की संपत्ति नहीं है एक प्रतिकूल कब्जा स्वत्व प्रदान करता है। तो यह कितने अवधि तक अगर यह कब्जा जारी रहता है तो उस पर जो है स्वत्व या स्वामित्व प्रदान कर देता है। तो अगर यह जो है लगातार बारह वर्षों तक शांतिपूर्वक प्रतिकूल कब्जा कोई जारी रहता है तो वहाँ पर जो जिस व्यक्ति ने कब्जा किया है उसे स्वत्व प्रदान हो जाएगा, उसे स्वामित्व प्रदान प्राप्त हो जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित वादों में से कौन सा कब्जे से संबंधित है? तो इसमें से जो केस दिया गया है इसमें कब्जे से संबंधित जो है मेरी बनाम ग्रीन का है और एनकोना बनाम रोजर्स का है और हिबर्ट बनाम मेक कियरन का है। तो इस प्रकार से ये जो सभी केस हैं यह कब्जे से संबंधित हैं। नेक्स्ट है, कौन कब्जा को मूर्त और अमूर्त कब्जा के रूप में विभाजित करता है? तो कब्जे को मूर्त और अमूर्त के रूप में जो विभाजन है वह सामंड के द्वारा किया जाता है। सामंड ने कब्जे को मूर्त कब्जा और अमूर्त कब्जा में विभाजित किया है और उनके अनुसार जो मूर्त कब्जा होता है वह अनन्य उपयोग के दावे का एक सतत प्रयोग है। नेक्स्ट है, सुमेलित करना है। तो कोष्टक सिद्धांत यह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित होता है। इच्छा सिद्धांत यह विधिक अधिकार से संबंधित होता है। पदार्थ का कब्जा और धारणाशय तो यह कब्जे से संबंधित होता है। और इतिरोक्त जो होती है यह पूर्व निर्णय का सिद्धांत से संबंधित है और इतिरोक्त में बाध्यकारी बल नहीं होता है। नेक्स्ट, स्वामित्व किसी वस्तु पर पूर्ण नियंत्रण है, यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है यह हॉलैंड का है।
नेक्स्ट है, किसने कहा है स्वामित्व एक व्यक्ति और एक चीज जो स्वामित्व की विषय वस्तु है के बीच के संबंध को प्रकट करता है? तो यह कथन किसका है? तो यहाँ पर यह जो कथन है वह सामंड का है। और सामंड कहते हैं कि किसी वस्तु का स्वामित्व व्यक्ति और उस वस्तु के बीच का एक परस्पर संबंध है। तो इस प्रकार से इसका जो दूसरा विकल्प है सामंड, यही सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जो है इसमें सही नहीं है? तो इसमें है स्वामित्व एक ऐसा संबंध है जो व्यक्ति तथा स्वामित्व के विषय वस्तु के मध्य होता है, तो यह कथन सही है। और यह जो कथन है या यह जो मानना है, ये सिद्धांत है, यह सामंड का है। सामंड कहते हैं कि स्वामित्व एक ऐसा संबंध है जो व्यक्ति तथा स्वामित्व के बीच की जो है संबंध प्रकट करता है। दूसरा है स्वामित्व एक व्यक्ति तथा उसमें निहित अधिकारों के मध्य संबंध जो है प्रकट करता है, तो यह कथन भी सही है। तीसरा है स्वामित्व अधिकारों का सम, समुच्चय है, तो यह भी सही है। चौथा है स्वामित्व वैयक्तिक विधि की संस्था है, तो यह जो चौथा कथन है यही सही नहीं है। नेक्स्ट, स्वामित्व विधि विभिन्न अधिकारों का उसी तरह समुच्चय है जिस तरह से बाल्टी में रखा पानी जो है अलग अलग बूंदों का संग्रह है, तो यह जो कथन है वह किसका है? है यह कथन हाफेल्ड का है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है स्वामित्व एक ऐसा संबंध है जो व्यक्ति और स्वामित्व की विषय वस्तु के बीच में होता है, तो कथन सही है। दूसरा है स्वामित्व व्यक्ति और उसमें निहित अधिकार के बीच का संबंध है, तो ये कथन भी सही है। तीसरा है स्वामित्व जो है अधिकारों का समुच्चय है, तो यह कथन भी सही है। और चौथा है स्वामित्व जो है लोक विधि की एक शाखा है, तो यह जो शाखा या संस्था है, तो यह कथन भी सही है। तो इस प्रकार से जो चार कथन दिए गए हैं ये सभी सही हैं, चारों कथन सही हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला है स्वामित्व में पदार्थ के भौतिक नियंत्रण की शक्ति होती है किंतु उपभोग की नहीं, तो यह कथन सही नहीं है, क्योंकि जो स्वामित्व होता है वह उपभोग की दृष्टि से असीमित होता है और उसका जो भौतिक नियंत्रण है वह भी असीमित होता है, तो पहला विकल्प तो सही नहीं होगा। दूसरा है स्वामित्व में पदार्थ के भौतिक नियंत्रण और उपभोग दोनों की शक्ति होती है, तो सही है। तीसरा है स्वामित्व में इच्छानुसार प्रबंधन की शक्ति होती है, तो यह भी सही है। और चौथा है स्वामित्व में दूसरों को विरत रखकर स्वयं कब्जा रखने की शक्ति होती है। तो इस प्रकार से ये तीनों कथन सही हैं, पहला वाला कथन ही सही नहीं है।
नेक्स्ट, यदि किसी आवश्यक तत्व के कारण विहितकारी तथ्य अभी अपूर्ण हैं परंतु भविष्य में पूर्ण होने के योग्य हैं, तो ऐसा जो स्वामित्व है वह किस प्रकार का स्वामित्व होगा? तो यह जो स्वामित्व है वह समाश्रित है, अर्थात वह भविष्य की घटनाओं पर आश्रित है, तो इसलिए जो है यह समाश्रित स्वामित्व कहा जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा स्वामित्व का गुण नहीं है? तो इसमें जो है यह पूछा है स्वामित्व का गुण कौन नहीं है। तो पहला है दान करने का अधिकार, जो है अपनी संपत्ति का दान कर सकता है। दूसरा है केवल अधिभोग का अधिकार, तो केवल लगा है तो यह जो है केवल अधिभोग का ही अधिकार उसे नहीं होता है, वह अधिभोग कर सकता है, दान कर सकता है, उसको यूज किसी भी तरीके से कर सकता है, तो यह उसका जो है स्वामित्व का गुण नहीं है। बाकी विक्रय का अधिकार उसे होता है, अवशिष्ट उपयोग का अधिकार होता है, तो ये सारे अधिकार होते हैं। दूसरा विकल्प इसमें सही, स्वामित्व का गुण नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन स्वामित्व की परिधि में नहीं आता है? तो इसमें जो है स्वामित्व की परिधि में कब्जे का अधिकार उसके होता है, ये सही है। कब्जे से हटने का अधिकार, तो यह जो है स्वामित्व के अंतर्गत नहीं आता है। बाकी उपभोग और उपयोग का अधिकार भी उसमें स्वामित्व में आता है, नष्ट करने का अधिकार आता है। नेक्स्ट है, ये सुमेलित हैं सब। इच्छा सिद्धांत यह विधिक अधिकार से संबंधित है, और यथार्थवादी जो सिद्धांत है वह विधिक व्यक्तित्व से संबंधित है। घोषणात्मक सिद्धांत पूर्व निर्णय से संबंधित है, और धारणा से जो है यह कब्जे से संबंधित है। फिर नेक्स्ट है, कुछ व्यक्ति हैं, ये व्यक्ति या लेखक हैं ये, और इनकी जो है ये पुस्तकें हैं। तो इसमें यह पूछा गया है कि कौन सी जो लेखक हैं और उनकी जो पुस्तकें हैं वो किस प्रकार से, ये सुमेलित करने के लिए दिया गया है। हालांकि इसमें सब सुमेलित हैं, तो इसे जो है अगर याद रखेंगे तो वहाँ सुमेलित करने में आसान रहेगा। और इसमें है ए एम होकार्ट, तो इनकी पुस्तक है किंग्स एंड काउंसलर्स, और डब्ल्यू टू स्टेट्स हैं तो इनकी पुस्तक है the philosophy of Hegel, और के आर पोपर हैं तो इनकी जो पुस्तक है the open societies and its enemies, ये इस पुस्तक है। और जे एम लाइटवुड की जो पुस्तक है the nature of positive law. Next, कौन सा सिद्धांत संपत्ति की संकल्पना से जुड़ा हुआ नहीं है? तो इसमें से जो है संपत्ति की संकल्पना से जुड़ा हुआ सिद्धांत जो है वह नैसर्गिक विधि सिद्धांत है, श्रम सिद्धांत है, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत भी है जो जो है संपत्ति की संकल्पना से जुड़ा है, लेकिन इसमें यथार्थवादी सिद्धांत जो है यह संपत्ति से संबंधित नहीं है, बल्कि यह विधिक व्यक्ति से संबंधित है, विधिक व्यक्तित्व से संबंधित है यथार्थवादी सिद्धांत। अब संपत्ति की संकल्पना के कुछ सिद्धांत जो हैं उसमें है प्राकृतिक या नैसर्गिक सिद्धांत, इसे ही प्राकृतिक कहते हैं, प्राकृतिक या नैसर्गिक सिद्धांत हो गया। उसके बाद श्रम सिद्धांत है, तत्व मीमांसीय सिद्धांत है, तत्व मीमांसा ये हो गया, और राज्य की शक्ति का सिद्धांत है, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है, उसके अलावा ऐतिहासिक सिद्धांत है और क्रियात्मक सिद्धांत है। तो यह जो है सारे सिद्धांत इससे संबंधित है, संकट संपत्ति की संकल्पना से। नेक्स्ट है, एकमात्र अधिकार जो मनुष्य का हो सकता है वह सदैव अपने कर्तव्य को करने का अधिकार है। तो यह जो कथन है वह किसका है? तो यह कथन जो है यह ड्यूगिट का है और ये बहुत बार पूछा भी गया है। नेक्स्ट है, Vidhishashtra मानवीय एवं दयनीय चीज़ों का ज्ञान है और न्याय व अन्याय का विज्ञान है। तो यह जो कथन है वह किसका है? तो यहाँ पे पूछा गया है कि यह किसका कथन है, तो यह जो कथन है वह अल्पियन का है। नेक्स्ट, सामाजिक समेकता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो सामाजिक समेकता का सिद्धांत जो है वह ड्यूगिट का है, जो कि ड्यूगिट जो मानते हैं कि व्यक्ति के पास अधिकार नाम की कोई चीज़ नहीं है और उसके पास केवल एक अधिकार है, वह है केवल कर्तव्य करने का अधिकार। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक रूढ़ि का आवश्यक तत्व नहीं है? तो रूढ़ि के जो आवश्यक तत्व हैं उसमें है कि वह निश्चित होनी चाहिए, युक्तियुक्त होना चाहिए और संविधि के अनुरूप होना चाहिए। तो यह तीन उसके आवश्यक तत्व हैं, लेकिन जो ये सी वाला ऑप्शन है कि रूढ़ि का निरंतर अनुपालन आवश्यक नहीं है, तो यही जो है उसका आवश्यक तत्व नहीं है, क्योंकि रूढ़ि का निरंतर अनुपालन भी होना चाहिए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक दंड का सिद्धांत नहीं है? तो इसमें से दंड का सिद्धांत जो है वह निरोधात्मक सिद्धांत होता है, प्रतिरोधात्मक होता है, प्रतिशोधात्मक होता है, लेकिन सामाजिक हित सिद्धांत यह जो है दंड का कोई सिद्धांत नहीं है। नेक्स्ट, स्वामित्व किसी पदार्थ पर पूर्ण नियंत्रण है, तो यह जो परिभाषा है किसकी है? तो यह परिभाषा हॉलैंड की है। नेक्स्ट, विधिक क्रम मानकों का स्तूप है, तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है वह केलसन का है। नेक्स्ट है, विधि में हार्ट फुलर विवाद किससे संबंधित है? तो विधि में हार्ट और फुलर का जो विवाद है वह जो है विधि और नैतिकता से संबंधित है। इसमें इस विवाद में जो हार्ट हैं वह कहते हैं कि विधि और नैतिकता के बीच में कोई संबंध नहीं है, लेकिन जो फुलर हैं इनका यह मानना है कि जो विधि है और नैतिकता है उसमें परस्पर संबंध हैं, परस्पर घनिष्ठ संबंध मानते हैं ये विधि और नैतिकता में। कौन? फुलर। लेकिन हार्ट का कहना है कि विधि और नैतिकता है उसमें कोई संबंध नहीं है।
नेक्स्ट, प्रगतिशील समाजों का संचालन अब पारिस्थितिकी से संविदा की ओर हुआ है, तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है हेनरी मेन का है और हेनरी मेन जो है यह ऐतिहासिक भी हैं। नेक्स्ट है, निगमित व्यक्तित्व का घूंघट हटाने का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था, तो यह किस केस में प्रतिपादित किया गया था? तो यह जो सिद्धांत है सोलोमन बनाम सोलोमन के केस में प्रतिपादित किया गया था। तो दोस्तों इस प्रकार से इस वीडियो में हमने महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल किया है जो कि Jurisprudence से संबंधित हैं और पूरे उम्मीद है कि यह वीडियो आपकी तैयारी के लिए बेहद महत्वपूर्ण साबित होगा और आप जो है इसको जो है कम से कम दो दो बार इस सारे प्रश्नों को हल कीजिएगा, आपके सारे कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे और एक्स्ट्रा और कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं महसूस होगी, हमें ऐसा लगता है, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन को हमने अटेंड कर लिया है और आपकी परीक्षा में लगभग पंद्रह प्रश्न पूछे जाएंगे और हमने ये सारे वीडियो में जो है साढ़े तीन सौ प्रश्नों को हल किया है। तो आपके लिए ये बेहद महत्वपूर्ण है और सहायक भी है। तो आप हमारे तो आप हमारे चैनल Vidhikari को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि और आपको और भी वीडियो समय समय पर मिलते रहें। धन्यवाद।